प्यारे बच्चो कैसे हैं आप सभी आप सभी ठीक होंगे आज हम एक important topic लेके आएंगे 11 के बड़े सारे basic basic concept हमने देखें कुछ boring भी था कुछ interesting था आज से सारे जितने भी topic स्टार्ट होंगे वो होंगे आपके interesting हमारे topic का नाम है आज cash book हर किसी के book में अलग-अलग हो सकता है chapter D.K.Goyle में कोई और chapter हो इसलिए मैं chapter का नाम नहीं लिखता है हम cash book बढ़ ही अच्छे से सीखेंगे आपके exam में six marks तक का यह आ सकता है और real life में काफी importance role play करेगा यह cash book तो हम जो real life की मैं बात कर रहा हूँ यानि जहां job करने जाओगे आप कहीं पे भी वहाँ cash book आपको बनाना ही बनाना पड़ेगा और cash book को analysis भी करना आना चाहिए तो हमारा chapter है और सबसे पहले जो YouTube पे live video है यह और मैं आप सभी को एक बात बोलना चाहूँगा क कि आप सभी जितने भी student है comment अगर अभी मुझे करेंगे भी ना तो मैं जवाब नहीं दे पाऊँगा क्योंकि मेरा main purpose होता है कि मैं अच्छे से पहले content आपको समझा पाऊं deliver कर पाऊं आपके अगर मैं phone ले लूँ और phone लेके मैं आपके पढ़ते रहूं हाँ दिनेश हाँ रहूल हाँ और वैसे good morning good afternoon तो उसमें वीडियो का time भी और उसका फाइदा क्या हुआ हम तो यहाँ पर पढ़ने के लिए इस platform पे आएं और पढ़ेंगे अच्छे से मन लगा के बस हमारा एक purpose है हाँ आप चैट करिए हमारे team बैठी हुई है चैट का आपको live chat का जबाब मि पढ़ने वाला कोई भी कुछ भी बोलता रहे मैं अपने पहले content के उपर focus करूँआ ठीक है जितने भी पूरे भारत के अंदर हमारे जितने भी dear student है जो की इतना like करते हैं के sir आप आपके कहने पर live आना पड़ा मुझे तो आप सभी को thank you so much और हम start करते हैं ज्यादा time को वे कि एक नाम है हमारा recipient payment भी बोलते हैं कि है ना एक recipient payment भी बोला जाता है inflow outflow भी बोल देंगे basically 11th में cashbook रहता है और वो 12th में recipient payment थोड़ा सा concept change है लेकिन मेबी कई बार पूछा जा सकता है इस बात का आपको ध्यान रखना है cashbook में क्या-क्या सीखने वाले हम हम cashbook के अंदर mainly अगर देखा जाए तो दो topic है इसके अंदर एक single column single column cashbook ठीक है आप अच्छे से note करिएगा एक है single column cashbook का concept एक है double column ठीक है ना dual column बोल लो two column बोल लो two columns column cashbook यह दो topic है including GST करेंगे ठीक है ना चिंता नहीं करना इसमें GST मैं इस बार incorporate करूँगा ठीक है कई बार कुछ बच्चों का complain भी रहता है कि voice अब especially मैं पूरा वीडियो को अच्छे से मैंने सारा सिस्टम सेट अप किया है तो voice की भी मेरे हिजाब से अब दिककत नहीं आएगी ठीक है तो single column cashbook की double column की हम चर्चा बिलकुल बाद में करेंगे जब बाद चर्चा ही नहीं करनी तो हम अभी क्या करें सबसे पहले तो हम theme समझते हैं कि भाई ये chapter बना क्यों हमारा cashbook जो chapter है ये बना क्यों देखो नाम से ही clear है cashbook यानि cash का lane देन जितना भी है यानि cash में जो भी plus होगा और cash में जो भी minus होगा उस चीजों को record करने के लिए उस चीजों से related इसमें transaction होगा जो भी minus होगा और जो भी plus होगा मैं कुछ transaction आपको बोलता हूँ आप मुझे जवाब दीजिएगा कि इसमें cashbook minus होगा या plus होगा suppose करो मैंने बोला मैंने rent paid किया अब ये cashbook business का है मैंने rent paid किया अब बताइए क्या होगा rent paid rent paid करोगे आप तो आपका minus होगा cash तो cashbook से related transaction है मैंने उधार माल खरीदा अब बताइए challenge है आपको उधार माल खरीदा cashbook पे क्या फरक पड़ेगा देखो कुछ बच्चे बोल रहे हैं पैसा जाएगा कुछ बच्चे बोल रहे हैं आएगा नहीं अगर मैंने उधार माल खरीदा है तो इसका मतलब मेरे पास cash का कोई transaction होगा है नहीं क्यूंकि मैंने कोई पैसा दिया नहीं कोई पैसा लिया नहीं तो अगर मैं credit पे समान खरीदूँ आँ credit goods खरीदता हूं अगर मैं तो फिर इसकी कोई transaction नहीं होगा अगर मैंने cash में sales किया हैं बताइए क्या entry करेंगे cash में sales किया है कोई entry करेंगे क्या बिल्कुल sir cash में sales करेंगे तो क्या होगा यह plus होगा तो cash book में ऐसे transactions related हम काम करेंगे जिसके अंदर हमारा cash आएगा या हमारे business से cash जाएगा उसकी entry को हम cash book में करते हैं और इसके अंदर हम यह पता लगाते हैं कि हमारे पास last में end of the month या end of the year कितना cash का balance है जो मेरे पास है हाथ में cash क्या वो इससे tally हो रहा है या नहीं हो रहा मेरे साथ कई बार ऐसी समस्या हुई है मेरे पास पैसे पढ़े हुए मैंने तो गया कभी पैसे पढ़े हुए मैंने खर्च करता गया करता गया खर्च करता गया करता गया और बाद में मैंने देखा भी पैसे खतम हो गए यार अब फिर मैं जोडने बैटता हूँ मिलाने बैटता हूँ कए भाई पैसे कहां गए कहां गए कहां गए पोचिस सिस्टम रहता है तो वो चीज यहां पे जो हम cash book प्रिपेर करेंगे तो वो दिक्कत नहीं आएगी आपको ठीक है तो मैं single column की बात करूँगा single column में और double column में फरक क्या है यहां पे सिर्फ cash नगद वाले transaction से related बात होगी और यहां पे नगद और check वाली दोनों bank वाली दोनों की बाते करेंगे ठीक है यही फरक है बस चलिए मैं इसको मिटा देता हूँ अभी और जब हम format लिखेंगे तो और बड़े अच्छे से समझेंगे फिर practical question भी करेंगे है ना तो मैं इसको पूरे को ही मिटा देता हूँ यह लिख लेना दो column है पहले यह cover करेंगे second पर यह जी इस्टी में दोनों में ही include करके चलूँगा ठीक है बच्चो चलिए format format क्या रहने वाला है cashbook का simple वही format रहेगा जो laser यह जो cashbook आपने laser में बनाया था ना वही तो है it means आपको आता है cashbook but करना क्या है मुझे बस बताना है आपको है ना बताना है कमेंट वगेरा मैं बिल्कुल watch नहीं करूँगा आपको अच्छे से समझ में आ जाए मेरे लिए वही सबसे बड़ी बात है और मैं YouTube पे टाइम शडियूल करने वाला हूं बहुत जल्दी 12th class के लिए भी एक मैं टाइम शडियूल करूँगा जो free of cost रहेगा आउट ओफ इंडिया जितने भी बच्चे हैं या फिर इंडिया में जितने भी बच्चे हैं सब के लिए रहेगा वह क्योंकि काफी सारे वीडियो जो है ने मेरे क्लास के मैंने अब्जर्ब किया है कि नेपाल से भी बच्चे देखते हैं तो अच्छी बात है कि मैं उनकी मदद कर पाऊं किसी कारण से पर्टिकुलर पर्टिकुलर डेट और यहां लिखेंगे सुन्दर सुन्दर राइटिंग में कैश भुक बिसिकली कैश अकाउंट होता है कैश भुक बोल देंगे ठीक है कैश अकाउंट भी भोल सकते हो अब यहां पर दो साइड है एक है हमारा डेबिट का साइड इस side debit होता है हमेशा और ये वाला जो side है हमारा ये है credit का side है न हमेशा याद रखना debit वाले side से अब मुझे आप बताईए जो cash है cash हमारे लिए क्या है asset और assets का side क्या होता है बताईए debit अब बताईए इसको plus किन से side से होगा debit side से और minus करेंगा तो side क्या हो जागा credit यानि इस side स माइस हमेसा क्या होगा ब्लस का मतलब पैसा रिसीव करना वो भी क्या है टी कि और साइड आए गा कैश पेड किसी को भी करें X Y Z चाहे fix assets खरीदें चाहे कोई भी assets खरीदें तो इस side cash paid आएगा ठीक है अब मैं starting में सबसे पहले दो तरीकी के business हो सकते हैं अब ध्यान से समझेगा मैं starting से बिल्कुल लेके चल रहा हूँ दो तरीकी के business हो सकते हैं एक हो सकता है new business और एक हो सकता है old business अगर कोई new business होगा तो क्या सुरू में उसके पास cash होगा सुरू में starting में कोई cash होगा के नहीं होगा इस बात का ध्यान दखना क्योंकि आज business से शुरू किया है तो मेरे पास कोई मेरे drawer में पहले से cash पढ़ा होगा मैंने कोई business बनाया है तो counter लगाया है new new counter है तो कहां से आएगा मेरे drawer में मेरे cash counter में मेरे गल्ले में कहां से पैसा आएगा यह सोचिए आप बात को नहीं होगा तो new business जब होता है हमारा तो new business में no cash at opening अब सर यह opening क्या है देखिए साल या month जो भी मानिये अगर मैं साल की बात करूँ तो एक चार एक एपरिल भी हो सकता है जैसे 2019 और end जो होगा 31,3,2020 अगर मैं मन्त की बात करूँ तो 1st gen और 31st gen यह रहेगा तो इस date पे जो मेरे पास balance है बचा हुआ जो इस date पे मेरे पास balance है स्टार्टिंग वाली date पे इसको हम बोलते हैं opening balance इसको बोला जाता है opening balance और कौन सा balance है opening वो भी बचा हुआ ठीक है आप ऐसे समझे एक example लेते हैं practical life का simple सा example है मान लिजिए मैं fruit seller हूँ आज जो भी date है मान लिजिए मैं fruit seller हूँ और मैंने 10 तारिक को 10th September को मैंने अपना काम start किया ठीक है वैसे 10th September है नहीं मैंने मान लिए 10th September को काम start किया मैंने 1000 kg apple खरीदे 1000 kg मैंने क्या खरीदे apple खरीदे आप मुझे बताईएगा ठीक है और 10 तारिक को 1000 kg जब मैंने apple खरीदे तो मैं इस apple को बेच नहीं पाया स्रिफ मैं बेच पाये कितने 500 kg और मेरे पास 10 तारिक को रात में कितना गया 500 kg apple मेरे पास बच गया तो जो यह मैंने खरीदा है इसको तो बोलेंगे purchase और जो मेरे पास बच गया ने इसको बोलूँगा closing क्योंकि रात में बचा है अब next day जब 11 तारिक को आएंगे 11 तारिक को मैं आया मैंने दुकान खोला तो मेरे दुकान में पहले से stock पड़ा होगा 11 तारिक को बताओ मेरे दुकान में कितने stock पड़े होगे बताईए 11 तारिक को कितने stock पड़े होगे जबाब है सर 11 तारिक को आपका जो 500 बच गया है न वो 11 तारिक को यूस करोगे तो 11 तारिक को यही 500 होगा तो now 11 तारिक को इसी closing balance को मैं नाम दूँगा opening balance इसी को नाम दूँगा opening balance समझ ये बात को आप ठीक है तो एक होता है opening balance एक होता है closing balance opening balance क्या होता है साल के जो starting में है उसको opening balance बोलते है closing balance क्या होता है जो साल के end में हो जाता है उसे closing balance बोलते है opening balance क्या possible था अगर मैं काम start करता 11 तारिक को अगर मैंने काम को ही स्टार्ट किया 11 तारिक को तो क्या opening balance possible है नहीं है क्योंकि शुरू में कोई पिछले वार का कोई माल ही नहीं बचा होगा क्योंकि यह देखो न यह कैसे आया पिछले date का माल बचा था तो अगले date पे मैं opening बोलूँगा और पिछले date पे जो होगा वो क्या होगा closing और अगले date पे opening तो same इस date पे अगर कोई माल है मेरे पास तो इसको बोलेंगे opening balance और इस date पे जो होगा वो होगा closing balance इस date के बाद भी एक date आएगा ना अगले साल का एक चार दो हजार बीस माल लेते हैं यहां 100 रुपे का balance था opening और यहां पे closing 200 आप बताईए मुझे इस date पे कितना opening balance होगा तो जबाब है सर जो यह closing balance है यही 200 रुपे इस date पे कौन सा balance होगा हमारा opening balance माना जाएगा इस बात को समझेए तो new business जब भी start होता है तो कभी भी opening balance नहीं होगा old business में हमेशा हो भी सकता है नहीं भी हो सकता opening balance opening balance मैं opening को OP लिख रहा हूँ ठीक है तो आप एक बात ध्यान रखना opening balance क्या होता है साल के सुरू का balance अगर new business है तो साल के सुरू में balance नहीं होगा और अगर old है तो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता मैंने तो यहाँ पर आपको fruit का example लिया आप cash की बात करते हैं मानलो आज मैंने दुकानदारी करी तो आपको पता होगा कि दुकानदारी के अंदर last last में हम कुछ खुले पैसे छोड़ के जाते हैं कल सुबह सुबह जब हम आएंगे तो कोई customer अगर 500 का note या 200 का note या 100 का note लेके आ जाता है तो उसको हम कैसे change देंगे है ना पहले ग्रहक को तो मैं यह बोल नहीं सकता कि भाई एक काम करो खुले नहीं जाओ पहले ग्रहक को हम एक तम से देखा होगा अपने पैसे आए और पैसे को हमने क्या करा गले में हर जगा दिखाया बोनी बोलते हैं उसे starting का बोनी हुई है सुबह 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 समझे बात को तो उसको खुले हमें रखके जाते हैं आज रात को जो मैंने वेपार किया आज रात तक जो मैंने बिजनस किया तो रात को जो मैंने पैसे खुले छोड़के गया हूँ है अपने गले में, अपने ड्रोर में, अपने कैस काउंटर में वो है closing balance और कल सुबह उसके अंदर पैसे मिलेंगे या नहीं तो सबसे पहले जो पहली तारिख को पहली पहली डेट सुभे सुभे में जैसे मैंने मानलो जन्वरी महिने का बना रहा हूं तो एक-एक को मैं यहां पर लिखूंगा ओपनिंग बैलेंस को लिखा जाता है बैलेंस बैलेंस बीडी के नाम से ध्यान रखिएगा बैलेंस बीडी के नाम से बैलेंस बीडी का मतलब क्या है ब्रेकेट में लिख देता हूं ओपनिंग बैलेंस ओपनिंग बैलेंस शुरू का बैलेंस साल के मन्त के दिन के शुरू का balance cross लगा दिया यहां पर लिख देंगे या चलिए मैं आपके लिए साथ के साथ ना example भी लेते जाता हूं ताकि आपको समस्या ना हो मैंने लिखा एक एक 2000 एक जनवरी लिख देता हूं 2020 की transaction कर रहा हूं मैं सारी और मैंने आपके लिखा एक एक cash in hand इसको किस से बोलेंगे cash in hand या फिर मैं बोल सकता हूं इसको opening balance opening balance 2000 रुपए क्या आपको 2000 विज्वल है ये एक पार चेक करिया जी ठीक है 2000 रुपए अब मैं इसकी entry क्या करूँगा two balance bd और यहां लिखूँगा 2000 ये लो पहली entry done अब मुझे पताईए इधर प्लस होगा मैं लिखूँ अगर दो तारिक को आप मुझे जवाब देना दो एक को मैं अगर दो एक को लिखूँ कि मैंने good sold किया good sold किया on cash 4000 तो जब हम समान को बेचेंगे तो बेचने के बाद हमें पैसे मिलेगा या हम पैसे देंगे या पैसे का कोई काम ही नहीं है सबसे पहले check करो ये नगद में समान बेचा गया है तो बेचेंगे तो मेरे पास पैसे receive होगा तो simple सा logic है जब जब पैसा receive होगा इस तरफ आएगा और जब जब payment होगा वो इस तरफ आएगा कुछ example मुझे जवाब देना सोचना जैसे मैंने बोला cash sold तो पैसा आएगा तो मैंने दो तारिक को एंट्री किया एक two sales two sales account account लगाना चाहते हो well and good नहीं लगाना चाहते हो कोई बात नहीं कोई जब दस्ती नहीं है अब मुझे बताइएगा तीन तारिक की एंट्री करने जा रहा हूँ furniture purchase रुपीज छे हजार छे हजार का मैंने furniture खरीदा है बताइए इसमें पैसा receive होगा या पैसा देंगे payment है हमारे पास से पैसे जाएगा या आएगा बड़ा ही simple sir अगर हम furniture खरीदेंगे तो पैसे देखे आएंगे पैसे देखे आएंगे तो मतलब पैसा क्या होगा हमारा जाएगा तो simple सा logic है तो किधर आना चीए पैसा जब जाएगा तो by side में आना चीए कितने तारिक की एंट्री है तीन एक की है और by side में लिखेंगे by furniture छे हजार रुपए ठीक है चार तारिक की एंट्री रेंट पेड पेड सो रुपए अब बताइए क्या होगा जल्दी जल्दी बताइए कमेंट में रेंट पेड क्या होगा सही जवाब रेंट पेड करेंगे तो पैसा हमारे पास से जाएगा और जब पैसे जाएगे तो हमारे लिए क्या होगा ये हमारे लिए benefit है पैसा जाएगा तो हमारे लिए क्या होगा credit होगा business के लिए क्योंकि पैसे जा रहा है हमारे पास से तो चार तारिक को चार एक को buy rent buy rent account लगाना चाहते हैं लगाईए नहीं तो मैंने बताया आपके इच्छा है अब बिलकुल ध्यान देना मैंने लिखा goods purchase from राजा ध्यान से जवाब देना मुझे एक हजार रुपए अब बताओ मैंने समान खरीदा है पैसा आएगा या पैसा जाएगा जल्दी जल्दी बताओ कुछ बच्चे कह रहे है जब समान खरीदेंगे तो पैसे जाएगा बहुत अच्छे बच्चे अब भूल गए कि यहाँ पे नाम आ गया सिर्फ और जब सिर्फ नाम आता है तो इसका मतलब क्या होता है कि आपने जो समान खरीदारी करी है चाहे बेचा है वो उधार में है क्या इसमें cash का transaction है नहीं है तो इसके लिए हमें पता ही क्या करना पड़ता है note दिना पड़ता है note note देंगे पांच एक के on dated 5-1 goods purchase on credit जो पांच एक का समान है वो मेना उधार खरीदा है that's why no need to entry in cash book यह आपको examiner को समझाना है कि क्यूं नहीं कर रहे हो नहीं कर रहे हो तो अच्छी बात है आपको समझा गए लेकिन क्यूं नहीं कर रहे हो यह word भी समझाना पड़ेगा आपके ठीक है पांच के बाद हम आजाते हैं 6 तारिक को 6 एक को अब बताईएगा furniture sold रुपीज 10 अजार मैंने 10 अजार रुपे का furniture sold कर दिया अब बताईए पैसे आएंगे या पैसे जाएंगे 10 अजार का furniture sold किया तो सबसे पहले देखो आपने cash में sold किया यह credit पे तो जवाब है sir इसको तो cash में बेचा है receive होगा तो इस situation में 6 तारिक की entry two sales जरूर किया लेकिन assets बेचा है इसलिए उसका assets का नाम आएगा furniture और furniture में आजाएगा हमारा 10 अजार ठीक है furniture में आजाएगा 10 अजार इसके साथ साथ अगली entry साथ तारिक की क्योंकि हम single column कर रहे हैं तो bank वाला transaction भी अगर कोई होगा तो उसे नहीं लिखेंगे छोड़ देंगे तो साथ एक को मैंने लिखा suppose करो goods purchase rupees 10 अजार buy check इसका मतलब हुआ है मैंने समान खरीदा है देखो पैसे तो दिये हैं लेकिन check में दिया है हम कर रहे हैं cash book का कौन सा column single column single column में सिर्फ नगद रोकड सिर्फ पैसे का हिसाब किताब रखा जाता है check का नहीं record होगा यहां पे तो इसकी भी entry क्या करेंगे इस वाले question के साब से नहीं किया जाएगा इसके लिए भी note दोगे note दोगे on dated 7-1 goods purchased by check that's why no need to entry in the cash book समझ मैं आए बार लिख देता हूँ note number 2 on dated कौन से तारिक को 7-1 goods purchase rupees 10,000 buy check and we prepare single column single column cash book that's why no need to record no need to record समझ मैं आया नहीं आया है बिलकुल सर्थ आर्ट तारिक की मैंने बोला cash receive cash receive from raja 3,000 raja से मुझे 3,000 मिले अब बताइए आठ तारिक को raja से मुझे 3,000 मिला है तो कहां लिखना चाहिए सोचिए debit में लिखना चाहिए पैसे मिला है या credit में तो जवाब होना चाहिए sir debit में debit में तो आठ एक को 2 raja raja से मिला है नहीं तो raja का ना और raja से कितने मिले 3,000 rupi ठीक है 9 तारिक की entry मैंने लिखा मैंने लिखा salary paid रुपीज रुपीज 100 rupi 100 के जगह पर हम 400 कर देते हैं 400 rupi का मैंने salary paid किया है अब बताइए कहां जाएगा सोचो घबराओ मत सोचो अगर हमने salary paid किया है तो salary paid किया है किया है किया है तो पैसे मैं दूँगा staff को क्योंकि मैं तो मालिक हूँ जब दूँगा तो मेरे पास से पैसे जाएंगे तो किदर लिखना पड़ेगा buy side यानि credit side 9 तारिक को buy salary salary चार सुर्पए अभी मैं without GST कर रहा हूँ फिर मैं GST वाला भी कर दूँगा GST वाला सबसे last में मैं घट्टे में करूँगा double column के अंदर कर दूँगा तो समझ में आ जाएगा ठीक है न 10 तारिक को 10 एक 10 एक को एंट्री लिखते हैं इंट्रस्ट ड्यू बट नौट पेड तीन हजार चैलेंज है आपको चैलेंज है आपको बताइए जल्दी जल्दी इंट्रस्ट ड्यू बट नौट पेड एंट्री करेंगे तो किधर करेंगे या नहीं करेंगे सोचिए इंट्रस्ट ड्यू बट नौट पेड इसका मतलब क्या होता है ब्याज बाकी तो है लेकिन अभी उसका पेमेंट नहीं किया गया है देना बाकी है तो पैसे तो मैंने दिये ही नहीं तो entry क्या होगा entry नहीं होगा जिन बच्चों ने comment में जवाब दिया उन सब के लिए तालिया उन सब का answer ठीक है उन सभी बच्चों के लिए तालिया ठीक है 11 तारिक सर अब थोड़ा थोड़ा समझ मारा सब आएगा समझ में मैंने बोला मैंने बोला drawing drawing या cash withdrawn cash withdrawn for personal use use rupees 600 रुपए 600 रुपए का मैंने cash withdrawn किया है तो withdrawn किया है तो आप मालिक के लिए ये accounting कर रहे हूँ third chapter में देखा था ना या फिर honor के लिए तो answer honor तो मालिक business से पैसे निकाल के जा रहा है तो यानि business का cash कम हो रहा है हमारे business का cash क्या हो रहा है कम हो रहा है तो हम 11 तारिक वाली entry buy side में करेंगे buy buy cash कितने रुपे 600 ठीक है बारा additional capital additional capital introduce rupees 10,000 10,000 का और वेपार में capital लगाया गया तो 10,000 का capital लगाएंगे बिजनस में तो business के point of view सोचो जब मैं पैसे लगाऊँगा तो पैसे इसमें आएगा तारिक कौन सी है ये 11 तारिक 11 क्या लिखती है मैंने यहाँ 2, 11, 1 ऐसे लिख देता हूँ 11, 1 तो 2 capital या additional capital additional capital है न और amount आगया हमारा 10,000 ठीक है जी बारा तारिक का बारा एक बारा एक का रूपीज रूपीज वन थाउसन फ्रॉम मोहन अब मोहन से मुझे पैसे मिले हैं वो मिले हैं 1000 और मैंने उसको 100 रूपे का डिस्काउंट भी दिया तो हमेशा याद रखना पहले हुआ करता था आपके स्लेबस में 3 कॉलम कैश बुक में जिसमें डिस्काउंट कॉलम भी था अब डिस्काउंट कॉलम हमारे स्लेबस से हट गया है तो अल्टीमेटली चेक करो तो आपको पैसा मिला है वो 1000 डिस्काउंट का कोई रोल नहीं है यह सिर्फ कन्फ्यूज करने के लिए दिया गया है तो यह कन्फ्यूज करने के लिए दिया गया है तो डिस्काउंट का हमें एंट्री कहां करना पड़ेगा कहीं नहीं पड़ना पड़ेगा यह किसी काम का नहीं है यह वाला पॉइंट सिर्फ लेकिन हमें cash तो मिला है तो हम तो entry करेंगे cash receive का देखिए कैसे करेंगे सिर्फ हम cash receive का करेंगे 2 mohan कितने रुपे 1000 रुपे ठीक है 2 mohan 1000 रुपे चलिए और कुछ नहीं बस इतनी entry करते हैं आपने note करना भी पहले देखिए इसका मैंने बताये था Double line का concept कितना mezra आ रहा है makes total करते है मुझे तो इदर ही ज़धा लग रहा है तो 2000,000,000,000,000 16,000,000,000 19,000,000,000, 19,000,000 29,000,00,000,000 और 39,000,000 सुन्दर सुन्दर एक दम राइटिंग में लिखा 30,000 और यहाँ भी सुन्दर सुन्दर राइटिंग में लिखा 30,000 कितना मजा आ रहा है आज अब जो हम डेट डालेंगे ने अगर मंतली कैश्बुक है तो मंत का end डालना है जैसे 31,1,20 अगर yearly है तो साल का end डालना है और जो बच गया उसको लिखेंगे by balance cd carry down अब minus करते हैं 6,4,10 और 6,000 और 1,700,7,1,100 minus करना है इसमें से 1,700 minus करेंगे तो 22,900 ये क्या आगे balance cd इसके आगे याददास्त के लिए कि हमने ये answer निकाला है balancing figure लिखेंगे cd का मतलब क्या होता है बच्चे carry down मतलब आगे वाले साल में ले जाना है carry का मतलब क्या होता है आगे करना है तो यह आगे जाएगा यानि फर्वरी के महने में इस्तमाल होगा बीडी का मतलब ब्रॉड डाउन पीछे से आया है तो जनवरी का बना रहे है तो आया पता कहां से होगा यह दिसंबर से और last में हम फरवरी में ले ही जा रहे हैं तो फरवरी की date का हम balance BD बना देंगा balance balance BD brought down पूरा नहीं लिखना आपने brought down कहीं होसियार बनने लग जाओ आप चलिए ठीक है ये आपके सामने मैंने पूरा question रखा है आप अच्छे से इसको note करिए उसके बाद फिर मैं एक छोटा सा question और भी लूँँआ पहले इसे आप अच्छे से note करिए फिर हम आगे देखते हैं फटा फट से note करिए जल्दी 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 note करिए सुन्दर सुन्दर note होना चीए और homework मेरे पास आना चीए वाटसप से सुन रहे हो बात को homework आना चाहिए और सुन्दर सुन्दर राइटिंग में note होना चाहिए कर 뭔 logarयाल चाहिए और में पीपका है बात करिए में미 झाल झाल कर लिया नोट सर कर रहे हैं ठीक है आप वीडियो को तो pause करके भी कर सकते हो टाइम जादा नहीं लेना आप मुझे बताइए कुछ entry पूछता हूँ आप जवाब देना मेरे सामने दो है इधर और इधर ठीक है मैं दो चीज़े पूछू हूँ रेंट मुझे मिला रेंट रेंट रिसीव किदर जाएगा इस साइट रिसीव है इसके बाद रेंट पेड किया किस साइट जाएगा इस साइट पेमिंट है इसके बाद कमीशन रिसीव किया किस साइट जाएगा discount receive किया बताओ नहीं आएगा discount का कोई जगह नहीं है यहाँ पे इसके बाद हमने बात किया discount receive के बाद मान लेते हैं के purchase किया उधार पे credit पे purchase goods from Shiamlal कहां जाएगा नहीं करना entry purchase goods from Shiamlal on cash cash में खरीदा है तो इधर जाएगा payment करेंगे purchase goods from Shiamlal by check check से खरीदा है तो जी single column में check का कोई जगह नहीं है तो यहाँ पे नहीं लिखेंगे ठीक है इसके बाद चलो बताओ और depreciation on machinery machinery के उपर depreciation है तो याद खरो जैसे कि मेरा मान लो marker है यह fix assets मान लेते हैं marker है कितने का है मेरा marker यह 10 रुपए का आज बेचूँगा तो बिकेगा छे रुपए का तो चार रुपए का depreciation लग गया तो क्या यह depreciation चार रुपए मैं किसी को दे के आऊंगा क्या लो जी चार रुपए मेरे marker पर depreciation नहीं दूँगा तो यह known cash item है तो depreciation नहीं आएगा तो फटा फट से आप note लिखिएगा इसके आद note लिखवा देता हूं मैं क्या क्या चीजे cash book में include नहीं किया जाता यह मैं मिटा दूँ यह मिटा दूँ यह note आप अच्छे से note करना तो मैं यहीं लिख देता हूं note कुश्चर नहीं मिटा रहा note मैं यहीं लिख देता हूं note number one note credit transaction not post in the post का मतलब लिखना post in the cash book जैसे क्या क्या हो सकता है like example goods purchase on credit or outstanding outstanding rent sir or outstanding rent या outstanding कुछ भी हो सकता है हमारा और क्या हो सकता है number two depreciation will be not so in the cash book reason why क्योंकि जब depreciation हम cash book में नहीं लिखेंगे इसका सबसे main कारण यही है के depreciation हमारा non cash item होता है इसके लिए note दे दोगे ठीक है तो यह हमने कर लिया कुछ एक transaction मैं पूछता हूं चलो मेरे mind में एक question आया है आप बताईएगा मैंने जो था goods को drawing किया goods और जिसका market price क्या था 300 रुपए बताओ किधर करेंगे पहले amount कुन सा लिखेंगे 500 या 300 sir हम market price ignore करते हैं हम लिखते हैं cost price शबास बिलकुल गलत जबाव भाई जब समान निकालेंगे तो पैसा थोड़ी निकला है मैंने बोला था cash में transaction हो यहाँ पे जब समान निकाला है तो cash में transaction नहीं है तो इसकी कोई entry नहीं कर जाएगी यह ध्यान रखना तो same third point goods use जो होगा उसकी भी entry नहीं करेंगे समझ में आया ठीक है तो ठीक है बच्चो यह live class है आपकी और आगे future में भी मैं सारी live class लोगा 12 वाले बच्चो के लिए एक special मैं ले के आऊँगा रात के 9 बजे का या साड़े 8 बजे का एक plan करूँगा जिसमें मैं free of cost कोई charges नहीं है आप live आईए query पूछ सकते है 9 o'clock पे और आपको live video दिखाई जाएगी जिसके अंदर मैं first part नी अभी second part start हुआ है school में भी मैं company account start करूँगा आप पढ़िए और उसको enjoy करिए ठीक है तो शिक्षाधाम.in पे paid course है जिसको join करना है वो कर सकते नहीं तो मैं तो पढ़ा ही रहा हूँ कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ठीक है बच्चो इसी तरीके से आप जुड़े रहिए मेरे साथ thank you so much कोई भी doubt होता है phone number दे रखा है आप पूछ भी सकते हैं thank you so much good night अच्छे से रहिए अच्छे healthy रहिए ख्याल रखे अपने और अपने मम्मी पापा का thank you so much bye bye good evening प्यारे बच्चो कैसे हैं आप सभी last class में हमने cashbook में क्या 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 कर लिया था last class में अगर हम देखें तो cashbook के अंदर हमने introduction का part देख लिया था और format समझ लिया था हमने और एक छोटा से मैंने अपना on example लेके हमने किया था ठीक है ना आज हम cashbook की second class लेने जा रहे हैं और इसके अंदर कुछ assignment के मैं question करके दिखाऊंगा और वो assignment के question आपको साथ में display भी तो होगा ही होगा बाकि note section में सिक्षध हम पर मिलेगा और इसके according हम आगे continue करेंगे ठीक है अभी single column ही चलेगा हमारा double column पर भी नहीं आएंगे double column अगली class में आएंगे second class में मैं कुछ दो question कराता हूँ बड़े बड़े practical जिससे आपको single column cashbook की अच्छे से आपको comment देना है मैंने नीचे specially number दे रख है उस पर आप WhatsApp कर सकते हैं और मैं यहां पर comment देखके अपना rhythm और time थोड़ा सा क्या होता है एक्सेंट नहीं कर जाता है जितने कम time में अच्छी quality अच्छे content बन जाएं वो ज्यादा beneficial है मेरे लिए तो मेरे सामने questions है मैं पहले format बना लेता हूँ चलो cashbook का cashbook और एक small sa format LF का column last में नहीं बनाया था कोई जरूरी नहीं अभी बनाना जब हम double column करेंगे तो बना लेंगे date amount date date और इसके बाद यह format बन गया अलफ का बोलते हूँ तो मैं बना देता हूँ अगले जो तू कॉलम करेंगे नहीं तो उसमें utilize ज्यादा होगा यह इसे जेएफ बोल दो या एलेफ बोल दो amount date particular amount date particular amount जाएंगे हर किसी को visual है बिल्कुल चलिए हम question start करते हैं आपका assignment का first or second देखो आपने खुद करना जो assignment है मैं question number third करने जा रहा हूं कहता है prepare simple cash book from the following transaction simple cash book मतलब single column cash book ही बोला जाएगा transaction सबसे पहले 2020 का transaction है Simran ने अपना business start किया आपको मैं कोसिस करता हूं कि side में display होगा question आपके ज्यादा बड़ा side font ना हो लेकिन फिर भी आपको visual होगा और side में question आपको दिखता रहेगा उसके चिंता मत करना ठीक है मैं question यहां पढ़ रहा हूं आपके side में यहां पे visual होता रहेगा और फिर again बोलता हूं यह live class है और इसके अंदर मैं आपके doubt section जो होंगे जो comment करोगे मैं hello hi good morning good evening में ज्यादा time नहीं waste करोगा मैं quality के उपर धियांग दोगा ठीक है बच्चे ठीक है चलिए 2020 में कहता है March एक को Simran ने अपना business start किया with cash 65,000 तो सबसे पहले हम लिख देते हैं date 2020 यानि एक March को एक तीन 20 में business start किया है तो two capital Simran ने और मैंने बताया था आपको यह two side में क्यों आ रहा है बताये जिसने first class नहीं देखा उसको बिलकुल समझ नहीं आने वाला यह तो two side में इसलिए आ रहा है यह क्योंकि आपको अच्छे से पता है इधर से हमारा जो debit balance से plus होगा और इधर से minus होगा और कौन सी transaction को record करेंगे only cash वाले transaction bank वाले transaction को करेंगे नहीं करेंगे ठीक है जी what goods for cash 3 March को हमने 6850 का खरीदा है तो खरीदा है तो आप सोचिए क्या होगा payment जाएगा खरीदने से क्या होगा पैसा जाएगा तो buy side में लिखेंगे और यह हमारा तीन मार्च को तीन तीन को buy purchase purchase buy purchase 6850 clear 6850 इसके बाद आते हैं March 4 को paid cash to Mohan पेमिंट किया है अब बताओ किधर आएगा फिर से buy side में आएगा चार थारिक के एंट्री buy by Mohan Mohan को दिया है तो Mohan का नाम Mohan 950 950 इसके बाद है आपका next six को deposit into bank bank में जब जमा करवाया तो cash पे सोचो क्या फरक पड़ेगा bank में जमा करवाने से हमारा cash क्या होगा कम हो जाएगा क्योंकि cash business से निकालेंगे हम और business से निकालके कहा जमा करवादेंगे bank में हमें देखना है दुकान के अंदर पर cash पर क्या फरक पड़ा आ रहा है या फिर जा रहा है याने inflow या फिर outflow तो देखा जाए तो जब जमा करवाएंगे तो कम ही होगा तो फिर छे मार्च को छे मार्च को बैंक में जमा करवाए तो buy bank हमारे पास से cash चला गया अकाउंट लगाना है आप लगा सकते है otherwise कोई ऐसा hard and fast rule है नहीं अभी paid for office furniture cash अब फिर से हमने payment किया office furniture के लिए तो बताइए क्या होगा जब office furniture के लिए किया है तो फिर payment होगा तो paid कि है हमने और किस तारिक को किया है ये भी अगें छे तीन को तो किस लिए furniture के लिए buy furniture कुछ बच्चे कहते हैं office furniture लिख सकते हैं बिलकुल लिख सकते हो आप यह जाएगा four six five zero ठीक है आगे कहता है March nine को sold goods for cash नगद में समान बेचा गया अब आप बताईए जब नगद में हम समान बेचेंगे बच्चे तो पैसा आएगा या जाएगा नगद में जब समान बेचा जाएगा तो हम cash को receive करेंगे तो नगद में समान बेचा गया तो two sales two sales two sales amount के आएगा हमारा thirty thousand और dated है March nine nine तीन 2020 का data है आप हर जगा लिख सकते हैं मेर पास space थोड़ा सा कम है इसलिए मैंने नहीं लिखा है आगे कहता है paid wages March 12 को तो बारा तीन को wages paid किया है तो buy wages wages कितने रुपए का paid किया only 1200 का clear इसका paid stationary 13 March को फिर से stationary का payment किया है तो आप समझो ना payment होगा तो इस side ही आएगा है ना buy stationary है तो हमें समझना चाहिए जब कभी पैसा देंगे तो buy side में आएगा अच्छा March 15 sold goods cash cash में बेचा है March 15 को तो 15 तीन को पैसा आएगा हमारा और इसके लिए लिखेंगे two sales कुछ बच्चे बोलते सर अकाउंट नहीं लगा नहीं लगा दो जी क्या दिक्कत है 25,000 रुपेगा अगर यही check से बेचता तो हम नहीं लेते यही check से बेचता तो हम इसको नहीं लेते ठीक है चलिए अगली entry की बात करते मार्च 17, paid miscellaneous expense खर्चा है भई, मार्च 17 में तो 17,3 को buy side में miscellaneous expense miscellaneous expense miscellaneous expense थोड़ा short form मैं लिख देता हूं 450 इसके बाद आगे क्या कहता है receive cash from तिरलोक, allowed discount 150 हमने तिरलोक से पैसे लिए 4850 और उसको discount दिया 150 तो discount की entry नहीं करेंगे जितना पैसा receive किया सरिफ हम उसकी entry करते हैं क्यूंकि discount non cash item हो जाता है हमारा एक तरीके से 19 तारिक की entry है 19 तीन की और 2 तिरलोक कहा गया तिरलोक अच्छा और 4850 रुपे receive किया और discount वाली entry को कुछ नहीं करना यह देखो मैं आपके सामने discount को card देता हूं कुछ नहीं करना इसको ठीक है इसके purchase goods 25 तो purchase किया तो buy side में है buy purchase goods खरीदेंगे तो purchase assets खरीदेंगे तो उस assets के नाम से कितने का 2500 और dated भी ध्यान देना है date क्या है इसका 22 March अगली entry पर चलते हैं 25 को paid rent फिर से 25 को paid rent किया हमने buy rent payment किया हमने ठीक है और paid rent कितना किया हमने 900 रुपय 25 अब 28 को paid electricity bill payment कहां जाएगा बताओ buy side में जाएगा 28 तीन को buy electricity electricity हमने बिजली का bill payment किया 350 रुपय का और हमें नीचे ले जाना पड़ेगा कोई बात नहीं ये लो जी नीचे आ गया ठीक है paid electricity इसके बाद paid for advertisement 39 को फिर से payment है जी इधर जाएगा buy advertisement buy advertisement कितने रुपय का 400 रुपय का 29 के बाद 31 तारिक को 33 को paid into bank अब bank में फिर से जमा करवाया अगर मैं bank से निकालता ना तो हमारे पास cash आ जाता लेकिन bank में जमा करवाया तो फिर से buy bank करना पड़ेगा double column में हम इसकी calculation करते हैं और totaling करके answer निकालते हैं पहले हम इसको इधर लिखते हैं और देखो answer complete होता है मेरा मन कर रहा है जल्दी जल्दी फटा फट कर दें लेकिन नहीं answer जब निकलने वाला हो तो थोड़ा patience 65,000 30,000 25,000 4850 यह आ गया one two eight one two four one two four eight five zero यह आ गया one two four eight five zero अब इसमें से इधर यह भी आ जागा one two four eight five zero अब इसमें से सब को एक एक करके माइनस करते हैं माइनस 3850 माइनस 950 माइनस 40,000 माइनस 4650 माइनस 1200 माइनस 400 माइनस 2500 माइनस 900 350 माइनस 400 माइनस 25,000 तो यह मेरा जो answer है आपके इसमें यह जो हमारा आएगा टोटल माइनस करके बाइ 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 बैलेंस बैलेंस सीडी एक बार फिर से हम टोटल कर लेते हैं टोटल कर लेते हैं 65,000, 30,000, 25,000, 48,50, माइनस 68,50, माइनस 9,50, माइनस 40,400, यह आगे 41, 41,200, sorry 41 कोई आइटम रहे तो नहीं गया एक बार चेकल कर लेते हैं 41,200, माइनस एक आइटम सेलरी जो पेड किया था ना हमने 15,000 रुपे अब वो रह गया मेरे से मिस हो गया उसको मैं लिख देता हूं सेलरी को डेट उपर नीचे हो जाएगा थोड़ा मैं 22,000 लिख देता हूं यहां डेट उपर नीचे हो गया आपने नोट करना उस डेट के अकॉर्डिंग और जो सेलरी की बन है हमें वो आप देखेंगे इस साइड में सेलरी दिख रहा है पंदरहजार का और यह बाइस तारीक की एंट्री है बाइस इसको बाइस लिखना यानि यहां पर लिखना इसको ठीक है पंदरहजार तो अब आएगा बाए बैलेंस सीडी और बैलेंस सीडी आगे हमारा 26,200 ठीक है इसको इस साइड लेके आ जाएंगे 26,200 और इसको हम इदर कर देंगे टू बैलेंस बैलेंस सीडी 26,200 और डेट डाल देंगे एक यह क्या था मार्च एक चार 2020 ठीक है तो यह हमने आपके assignment में मेरे assignment में question number 3 है और कहीं कुछ भी हो सकता है तो इसलिए मैं question number especially नहीं लिख रहा तो I hope कि आपको यह समझाया होगा simple सा logic है पैसा receive हुआ इधर और पैसा payment हुआ इधर इसके बाद एक और question करेंगा अब इतने note करिए मैं question number 4 करूँआ थोड़ा लेंदी है और इसमें काफी सारे एक point भी है बहुत मज़ेदार point है उसको भी देखेंगे हम करेंगे question number 4 note करिए फटा फटा इसको फिर देखते हम question number 4 जल्दी जल्दी फटा फट नोट करिए जल्दी जल्दी एक पनाव मज़ेदार जल्दी जल्दी एक जल्दी एक जल्दी एक ने गताव है जल्दी करेंगे कर लिया note आपने नहीं करा तो इसे pause करके note करिए मैं question number four assignment में एक next question करने जा रहा हूँ जो बहुत ही important एक तरीके से देखा जाए और आगे काम भी आगा मैं इसे आराम से मिटा देता हूँ साफदानी से है ना चलो यह तो रहेगा नहीं दुबारा बना ले गए यहां से चलिए आपने बोला और मैंने मिटा दिया अच्छे से पढ़ रहे हूँ ना आप ध्यान से बस आप class देखते जाओ फिर देखो आप कैसे सारा answer एक बार में निकलेगा आपका अब मैं question number four करने जा रहा हूँ और वैसे भी side में आपको display होगा question ठीक है yes sir ठीक है चलिए question next question मैं marker थोड़ा दूसरा यूज कर लूँ चलिए question number four देखते हैं है न और आपके book में कोई भी हो सकता है बाकी side में display मैं कर रहा हूँ question इसको ध्यान देजिएगा सबसे पहले एक अपरेल 2020 का है single column single column cash book है जो कि हम single column ही कर रहे हैं यहाँ पर यह जो हमारा है single column ही है question में कहता है cash in hand on first April तो एक चार को cash in hand और यह है 20 cash in hand को हम क्या कहेंगे मैंने बताया था ना cash in hand को balance balance starting का होता है इसे balance bd कहते हैं तो cash in hand हो या opening balance हो उसको balance bd से लिखेंगे इधर लिख देता हूँ मैं note इधर तो आपको question देख रहा है चलिए यहां लिख देता हूँ cash in hand या फिर opening balance opening balance इन दोनों को किस नाम से start करते हैं हम balance bd से ठीक है 6400 गीवन है हमें मैंने यहां लिखा 6400 आगे कहता है receive cash from अनुपमा अनुपमा से cash receive किया है तो कब receive किया है 3 अप्रेल तो मैं अब सिर्फ 3-4 लिखने जा रहा हूं और 2 अनुपमा और कितने रुपे receive किया oh my god एक लाख रुपे लिए मैंने इससे तो देखो मेरे जेब में पैसे आ रहे हैं यह मेरे पास total कितने हो गए एक लाख 6400 इसके बाद paid into bank bank में 80,000 जमा भी करा दिये तुरंत bank में जाके 80,000 जमा करा दिये बताओ 2 में लिखे हैं अब आई में comment करो 2 में लिखे हैं अब आई में हलाकि comment तो मैं बाद में देखूँगा सबको reply करूँगा लेकिन अभी पहले मैं यहाँ पर हूँ तो answer होना चाहिए buy side में और buy side में आएगा buy bank and amount is here आपका 80,000 यह लोग देखो कितना कंजू से फटा फट बैंक में पैसे जमा करवा दिया किसकी accounting चल रही है भाई नाम नहीं लिखा इसने चार अपरेल की entry है चार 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 चोक्के पे चोक्का receive from भूमिका as commission अपरेल पांच को पांच चार को भूमिका से to भूमिका भूमिका अब आप देखे भूमिका से अपने पैसे commission रिसीव किया है from as a commission तो भूमिका नहीं लिखेंगे यह point है यहां लिखेंगे commission अगर हम normal cash receive करते हैं ना normal सरे भूमिका से तो भूमिका आता यहां पर commission है तो क्या लिखा जाएगा बताओ commission और amount लिखेंगे हम 6000 चलिए आगे चलते हैं पीछे पेड वेजिस छे अपरेल को 30,000 रुपए का इसने क्या करा है वेजिस पेड किया है 30,000 रुपए का कुछ जादा ही वेजिस पेड हो रहा है कोई बात नहीं अपरेल 6 को चे चार को वेजिस पेड किया है तो बाए अब वेजिस है तो खर्चे का नाम और 30,000 का इधर एलफ नहीं बनाया यही बोल रही है आप यह लो जी बना देते हैं पिछले में नहीं बना पाया तो चिंता मत करो यह लो ईलफ बन गया खुछ withdrawal from bank इसका मतलब मैंने bank से पैसे निकाले तो personal use नहीं है bank से पैसे निकालके मैं यहां लेके आ गया तो withdrawal from bank के अंदर हमारे पास two bank से पैसा आएगा two bank से पैसा आएगा कितने आए तीस हजार रुपए ये लो रखना जरूरी था इतने जल्दी रख दिया इसने साथ चार पॉर इसके परचेस goods from Ashok ध्यान दो परचेस goods from Ashok तो credit पे है ये तो तो note लिखवाया था क्या इसकी entry करेंगे हम answer है सर इसकी entry नहीं करेंगे reason why क्योंकि ये entry credit पे किया गया है cash involved नहीं है cash sales 10,000 इसकी entry बिलकुल करेंगे sales हुआ है तो पैसा आया होगा sales और 10,000 रुपे 10,000 और amount 9 April को 9,4 इसके बाद draw cash for personal use 4000 रुपे मैंने personal use के लिए निकाल लिए तो आप मुझे बताए 4000 जो मैंने personal use के लिए निकाल लिए है वो क्या है drawing लेकिन business से तो पैसा गया ही है business से पैसा जब जाएगा तो कहां लिखेंगे बताओ business से पैसा जब जाएगा तो हम लिखेंगे भाई buy side में किस नाम से buy drawing हाँ जी buy drawing आएगा और इसने कहा गया कहा गया कहा गया भाई 10,000 और dated है ये 11 तरिके 11,4 9 के 11 गद 12 purchase furniture कुछ नहीं बताया है तो मान लो नगद है और assets खरीदा है तो उस assets के नाम से furniture furniture साफ साफ एकदम note करना है आपने 4,000 बड़ा सस्ता furniture खरीदा है और कब खरीदा है 12 तरिक को 12,4 paid to ruma ruma को paid किया है तो भाई 13 तरिक को payment किया है 13 तरिक को payment किया है तो buy ruma ruma कितने रुपे paid किये हैं 1200 rup ठीक है ना 13 तरिक को जब payment किया है तो कितने रुपे paid किये हैं 1200 rup और भाई क्या हाल चाला है question समझ में आ रहा है हाँ sir इसके बाद 14 अपरेल को paid to आपका गांगुली ब्रदर्स को गांगुली को 14 तरिक को paid किया है गांगुली को हमने 14 तरिक को ओहो चार आना है गांगुली गांगुली ब्रदर्स को 15 रुपे का पेमिंट दे दिया है ठीक है पेमिंट दिया तो इसी साइड तो आएगा 15 तरिक का paid on life insurance premium for office use अपना घर का life insurance paid कर दिया अपना खुद का life insurance paid कर दिया मेरा life insurance मैं तो प्रसनल आ गया तो ड्रॉइंग 15 तरिक को drawing कहां से paid किया इसकी भी पता लगाओ cash में किया है चेक से किया है cash से किया है तो by drawing life insurance याद रखना business का नहीं होता honor का होता है तो इसलिए drawing है इसको ध्यान रखना है आपने ओहो लाइन टेड़ी हो गई है format खराव हो गई significant manner नहीं है बताओ चलिए इसके बाद आगे कहता है purchase stationary 16 तरिक को purchase stationary फिर से payment किया है 16 चार को by stationary by stationary कितने रुपे 1000 समझे मेरी बात stationary के नाम से आएगा purchase भले ही किया हो paid office expense 17 तरिक को 500 रुपे का तो by side में आएगा और यहां लिखेंगे office expense और कितने रुपे का office expense 500 रुपे का और dated 17 चार कितना आसान है यह मैं क्या करूँ 19 तरिक का फिर से फिर से payment कर दिया 19 चार को इसने कितने रुपे पेड कर दिया electricity charge के electricity charge और electricity charges जो है electricity का वो है मात्र 100 रुपे बड़ा सस्ता receive interest from रमन रमन से receive किया है interest कुछ नहीं बोला तो हम रमन से क्या receive कर रहे है रमन से receive हो रहा interest income का नाम है तो interest रमन नहीं लिखेंगे यहां interest लिखेंगे कब 20 रुपे और interest में amount आ जाएगा total 500 रुपे ओहो बड़े पैसे आएं है last वाले balance के लिए मैंने सिर्फ ये question कराई दिनी मज़ेदार entry है इसको समझाने से पहले मैं एक example लेना चाहता हूँ आप मुझे बताईएगा मान लिजिए ये है रामू ये है रामू और ये बड़ा तेज बड़ा ही चतुर है बड़ा ही चतुर है ये हिसाब किताब का एकदम पक्का तुरंट तुरंट हिसाब कर लेता है ये अब इसका हिसाब किताब मैं बताता हूँ इसने sales किया 500 रुपे का इसने sales किया 500 रुपे का फिर इसने राधा से पैसे लिए तुक आ गया 500 रुपए तीन सो मान लेते हैं आप मुझे जवाब देजिए रामू के पास मैंने पूछा रामू कितने पैसे हैं ये बताओ रामू ने बोला जी 800 क्या रामू ने सही बताया कि इसके पास कितने रुपए हैं 800 समझे बात को इसके बाद रामू ने कुछ खर्च भी किये क्या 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 खर्च किये इसने वरकर को सेलरी दे दिया 200 रुपए का मैंने बोला अच्छा और क्या करा भाई बोला भाई मैंने छोले भटूरे खा लिए प्रसनल यूज यानि ड्रॉइंग मैंने छोले भटूरे खा लिए सौ रुपे का मैंने बोला ओहो अब रामू से बोला चतुर रामू फटा फट बताईए आपके पास कितने पैसे रामू ने बताया आठ सो रुपे और तीन सो हो गए खर्च तो मेरे पास है कितने पान सो रुपे तो रामू है जा बैलेंस फाइव हंड्रेड और इस बैलेंस को बोलते हैं हम बैलेंस जो लास्ट में बच्चता है सीडी रामू को बोला भाई पान सो रुपे खो जाएंगे इसको बैंक में जमा करा दो रामू ने बोला हाँ बात तो ठीक कह रहे हो ये पैसे तो मिर से खो सकते हैं इसको बैंक में जमा करा दो रामू पूरा बैंक में जमा कराने गया चल रहे है रस्ते में चल रहे है रस्ते में चल रहा है रस्ते में, चल रहा है रस्ते में, बैंक में जमा कराने गया, जब वो बैंक में जमा कराने गया, रस्ते में जा रहा था, याद आया, यार, कुछ खर्चे के लिए तो रखी लू मैं, 100 रुपे रख लेता हूँ, तो इसने क्या करें, 100 रुपे बचा लिए, और ज तो याद रखना जितने पैसे हम बचा लेते हैं, वो balance CD होता है, और जितने जमा कर देता है, वो कया होता है, bank में होता है, clear आपको, जी sir, clear, यानि very simple, जितने पैसे हम बचा लेंगे, वो पैसہ हमारा होगा balance, CD और जितना जमा करेंगे, वो bank में चला जाएगा चलिए एक और example से इसको समझने की कोसिस करते हैं रामू अब आप यहां से हट जाओ रामू यहां से हट जाओ चलो मैं एक और इसको भी मिटा देता हूँ लिख लेना आप मैंने पहले बोला था पीछे से पॉस करके लिख लेना चलिए यह हटा दिया मैंने यह बनाया रामू का कैश बुक अभी देखा था अपने रामू को रामू का कैश बुक यह है रामू का कैश बुक रामू के पास सेल से पैसा आया 500 रुपए राधा से पैसे आये थे राधा से 300 रामु ने बोला मेरे पास है 800 रामु ने खर्च कर दिये कहां कहां खर्च कर दिये थे सलरी याद करो example सलरी में कितने दे दे दिये थे इसने 200 रुपए और drawing कर लिए drawing रामु का cashbook बना रहा हूँ मैं रामू का accountant हूँ मैं उसके लिए cash book अब रामू बोलेगा के जी मेरे पास 800 और मेरा balance cd कितना है balance cd कितना है रामू बोल रहा है 500 लेकिन एक sentence आया cbsc cbsc ने बोला छोड़ो cbsc छोड़ते हैं एक sentence आया account से और उसने एक line लिखा retain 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 का मतलब बचा लो retain retain 100 and balance balance deposit deposit into bank इसका मतलब retain का मतलब बचा लो बचा लो रामू को मत बचाओ इतने रुपे 100 रुपे बचा लो ये नहीं समझ में एक और sentence in excess in excess in excess of 100 100 रुपे से जादा in excess of 100 deposit deposit into bank deposit into bank इन दोनों sentence का मतलब एक ही है के 100 रुपे बचा लो और बाकी bank में जमा कर लो तो जो पैसा बचाया जाता है उसको balance cd बोलते हैं तो ना ओ यहाँ पे आपका balance cd निकालना नहीं है मैंने sorry यहाँ पे balance cd तो balance cd मुझे पता है कितना है 100 रुपे अब देखते हैं यह तो match ही नहीं हो रहा 500 रुपे थे 500 में से अगर मैंने 100 बचा लिए तो 400 रुपे तो मुझे क्या करना है it should be deposit into कहां पे bank में तो bank में जब जमा कराएंगा तो एक entry बीच में करना पड़ेगा last date पे two bank sorry buy bank कितने 400 देखो अब entry match हुआ यह नहीं हुआ ठीक है दुबारा देखो जितने पैसे बचाएंगे उसको लिखेंगे balance cd और यहाँ से balancing figure निकाल लेंगे balancing figure निकालेंगे bf निकालेंगे balancing figure तो balancing figure निकालेंगे तो 800 में से दो एक तीन और एक चार 400 गए तो बचे कितने 400 रुपे क्या आपको बात समझ आई जी सर बात समझ में आ गई यानि इसका मतलब यही है कि इतने रुपे बचा लो या इसका मतलब भी इतने रुपे बचा लो बाकी पैसे bank में जमा कर दो अब मुझे बताईए फटा फट जवाब दिजिए कमेंट में अगर मैं बोलता पचास रुपे बचा लो तो कितने जमा करता सर पचास बचाता तो 400 यहाँ पे balance CD कितना होता सर अगर बचाया उसने पचास तो balance CD भी कितना होगा पचास ही होगा जी चलिए अब हम अपने जो कि question में given है उसके line को पढ़ते हैं ठीक है question में जो given है इसके line को पढ़ते हैं चलिए पढ़ते हैं क्या कहता है बड़ी tension वाली line दे दी है question वालो ने मुझे तो चिंता हो रही है कि समझ आएगा या नहीं आएगा कहता है deposit all cash सारे पैसे जमा कर दो in the bank बोलता है सारे पैसे बैंक में जमा कर दो in excess of minimum cash balance 2000 low जी low 2000 रुपे सिर्फ आपको minimum balance cash में रखना है मतलब 200 बचा लो बाकी bank में जमा कर दो है 200 बचा लो तो बचा लो मतलब balance balance cd कितने रुपे आएंगे 200 तो क्या कहता है question में 200 रुपे बचा लो ओहो 200 नहीं 2000 है 2000 बचा लो और बाकी कहां जमा कर दो bank में आपकी मेहनत बहुत है मैं तो calculator से करूँआ आप सब तो इतने हुशियार हो एकदम calculation फटा फट करते हो मेरी calculation week है मैं एक थोड़ा calculator यूज़ कर लेता हूँ ठीक है अब मैं क्या करूँगा पहले इसका total करूँगा 6400 1,6,000 30,000 10,000 152 152 900 सेम इधर लिख है मैंने 152 900 सब को minus करेंगा और जो balancing figure आएगा उसके लिए रखेंगे bank जो balancing figure आएगा bank क्योंकि इसका मतलब automatic bank में जमा हो जाएगा ये चलिए minus 80,000 minus 30,000 minus 10,000 minus 4,000 1200 1500 1500 800 1500 1500 और 2000 21,000 जो हमने minus किया minus करने के बाद जो result आया 2000 cash का balance और और कुछ रहे गया क्या 10,000 रुपे की एक entry हमने छोड़ दी नालाई को आपने बताई नहीं 10,000 रुपे की एक entry कौन सी 10,000 की रह गई रह गई रह गई रह गई रह गई purchase goods from अशोक नहीं एक, दो, तीन कितने 10,000 की entry है यहाँ पे एक बस एक entry पक्का छोड़ दिया प्रसनल यूज के लिए drawing और 10,000 कहा है cash sales 10,000 दो बट यहाँ पे हैं तीन totaling में शाइद रह गया totaling में लिखा तो पूरा है totaling में रह सकते हैं एक लाख 6,000, 30,000 10,000 और पांसो एक बावन यह ठीक है 80,000 माइनस 30,000 माइनस 10,000 माइनस 4,000 माइनस बारा सो माइनस पंदरा सो माइनस अठारा सो माइनस एक हजार माइनस पांस सो माइनस 100 100 रुपे और –2,000 –2,000 10,000 रुपे के फरक है –11,800 10,000 एक मिनट 10,000 के एंट्री ढूंडते हैं क्योंकि हमारे आंसर से 10,000 का फरक है एक वर वेरिफाई कर लेते हैं 5,000 भी हो सकता है और 10,000 भी हो सकता है इधर तो कोई एंट्री है नहीं 4,600, 4,600, 4,600 आजाई यह इदर 30,000, 30,000, ठीक है 10,000, परचेस गुड्स फ्रॉम अशोक मुझे डाउट है सेंट्री पे प्रॉपर लिखा नहीं है मैंने छोड़ दिया, कोई बात नहीं कैस सेल्स 10,000, टिक हो गया प्रसनल यूज 10,000, टिक हो गया 4,000 फरनीचर छोड़िये भाई 21,800, आंसर आया मेरा 21,800, मैं इसको चेंज कर दूँगा, ठीक है हमारा आंसर क्या है 21,800 फिर भी एक बार आप भी वेरिफाई करिएगा और इसको नोटिंग करिए, फिर दुबारा देखते हैं कोश्चन में क्या बोलता है यह देखो आपको सामने तो कोश्चन दिखी रहा है कोश्चन में क्या कहता है deposit all cash करो भाई जमा, all कितना पता नहीं, minimum cash balance 2000, 2000 रुपे बचा के, बाकी सारा जमा करो तो 2000 रुपे देखो मैंने यहां बचा लिया, और बाकी यह balancing figure आ गया, और मैंने इसको क्या करा, जमा कर दिया है ना, चलिए जी आप इसको note करिए फटा फट, मैं एक बार cross verify भी कर लेता हूँ ठीक है आप जल्दी जल्दी note करिए मैं यहां जल्दी जल्दी cross verify करता हूँ चलो जी 6400 अनुपमा एक लाख रुपे पेड़े रुपेंग गसी हजार रुपे receive commission 6000 रुपे जल्दी जल्दी note करिए एक चीज़ और ये गांगुली से इसने करा खरीदा तो office fan तो इसका नाम नहीं आएगा और paid करा है तो fan office fan लिख दो यहां ओफिस fan ठीक है ना ये धियान रखेगा paid on life insurance 800 रुपे 1000 stationery 500 रुपे expense ठीक है हमारा answer एक दम correct जल्दी जल्दी note करिए हमारा झाला झाला ये जल्दीं इसने करिए lucky दित है जल्दीे आएगं है झाल झाल कर लिया note चलिए student note कर लिया single column cash book पूरी तरीके से खतम कर लिया ये वाला जो point था date पूछ रहे हो date आएगा 34 ठीक है date का ध्यान रखना और एक कर देंगे हम एक पांच को to balance balance bd और balance bd क्या आएगा हमारा जी balance bd आएगा 2000 रुपए ठीक है अब इसको note कर लिया next class में मिलेंगे next class में हम double column start करेंगे और hopefully double column में बहुत अच्छे अच्छे एंट्री है और वो हम बहुत ही enjoy करने वाले हैं ठीक है चलिए बच्चो ठीक है टेक केर अच्छे से पढ़ाई करिए अच्छे से note करके मुझे whatsapp भी करना है ठीक है और अब हम चलते हैं गुड़नाइट टेक केर बाई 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 और जो बच्चे यूटूब पे live classes देख रहे हैं वो यूटूब के channel पे subscribe करें like करें अच्छा लगे तो नहीं तो कोई बात ने मेरा काम है पढ़ाना और मैं पढ़ाता रहूँगा जितने बच्चो की मदद हो सके help हो सके मेरे लिए अच्छी बात है ठीक है thank you so much hello प्यारे बच्चो कैसे हैं आप सभी को नमस्कार cash book की आज third class है first class में हमने क्या देखा था कि cash book के अंदर single column कैसे किया जाए और second class में two column जैसे कि यह live class है हर बच्चो को हंजी दिल्ली आपको भी नमस्कार परिदाबाद नमस्कार पटना नमस्कार ग्वालियर नमस्कार बिहार च्छतिसगर आप सभी को नमस्कार और आप जानते हो जैसे कि मैंने first class में भी बोला था कि मेरा purpose comment देखके उस time पर instant reply नहीं करना होता हाँ बाद मैं देखके ज़रूर reply करूँगा आपको ठीक है ना जो भी doubt query होगा उसका मैं sort out करूँगा पहले मैं अपने concept क्योंकि आपके mind में बहुत सारे points doubt में होते हैं तो उस doubt को लेने के चक्कर में जो मुझे main point कराना होता है ना वो भी रह जाता है कई बार mind से skip हो जाता है तो आज जो हम कर इसलिए मेरा थोड़ा सा जो है करवाने का मेरा जो पढ़ाने का method से पहले मैं अपने सारे जो मुझे concept कराने हैं आपको exam point of view से real life में जो काम आने हैं व से बोलते हैं two column cash book के अंदर अब two column cash book कैसे करेंगे मैं एक बार पहले format बना लूँ और उस format के बाद फिर हम इस पर चर्चा करेंगे किस तरीके से होगा तो format कुछ ऐसा रहेगा two column cash book का हमारा यह हमने अब इसमें थोड़े आपको space ज्यादा चाहिए होगा देखो यह T बन एक कॉलम इधर अमाउंट का एक कॉलम इधर एक कॉलम इधर सर कितने कॉलम देखते जाओ बच्चे देखते जाओ इसको यहां तक लेके आते हैं फिर हम कुछ practical question भी देखेंगे और concept भी देखेंगे एक कॉलम इधर एक कॉलम इधर इसके बाद एक कॉलम इधर और यह बन गया कॉलम देखेंगे बस बन गया और कॉलम नहीं अब हम इसे समझते जाते हैं जैसे कि मैंने बताया था यह side हमारा होगा debit और यह side हमारा होगा credit इस side से plus होगा हमारा और इस side से minus होगा क्या cash पहले bank वाले transaction को हम छोड़ दिया करते थे single column में जैसे check receive from ram तो cash तो नहीं आया bank से payment आया तो वहाँ नहीं लिखते थे लेकिन अब उसको भी consider करेंगे अब इसको कुछ JF बोलते हैं कुछ LF बोलते हैं मैं LF बोल देता हूँ यहां पर मैंने पहला column cash का बनाया और दूसरा column bank का आप इसे interchange कर सकते हो जिसको लगता ही कि भाई हम पहले bank बाद में cash चलेगा लेकिन हमने पहले cash column सीखा था अब bank column सीख रहे हैं इसी तरीके से मैंने numbering दे दिया यहां पर date और particular है ना और LF और फिर से यहां पर पहले क्या था cash फिर bank same situation रहेगा cash और फिर bank आप ऐसा मत करना यहां कुछ और interchange यहां कुछ और यहां पहले bank और यहां cash करोगे तो तो गलत ही हो जाएगा और यहां particular और यहां date ठीक है यह तो specific हमारा format है जो हमें बनाना है अब इसके अंदर काफी सारे points है पहले हमें एक बार format note कर लें फिर points को एक एक करके detail discussion करेंगे और point को करने के बाद फिर हम practical questions पे आएंगे हम directly questions पे नहीं आएंगे अभी ठीक है जी सबसे पहले यहां cash column और bank column लिखने का क्या purpose है देखो जो transaction यानि जो पैसा लेंदेन business के अंदर cash में होगा वो तो आएगा cash column में और जो transaction check के थुरू होगा वो आएगा bank column में ठीक है अब LF का भी use करेंगे हम contra entry लिखने के लिए ठीक है क्या होता है contra entry मैंने बोल तो दिया लेकिन आगे हम discuss करेंगे तो एक cash column है bank column जो cash में transaction होगा cash column में और जो bank में transaction होगा bank column में ये भी cash column और bank column ठीक है अच्छा जी सबसे पहले मैंने यहां पर लिखना start किया मेरे साथ साथ लिखेंगे प्यारे बच्चे मैंने लिखना start किया आपके लिए मैंने लिखा सबसे पहले two balance bd two balance two balance bd two balance bd में cash का भी opening balance हो सकता है और bank का भी opening balance हो सकता है यह है हमारा opening balance आपने exam में लिखना नहीं है opening balance balance bd का मतलब ही होता है opening balance और bd brought down आपको short form में लिखना है opening balance है ठीक है यह हमेशा होगा कुछ भी ना बोला हो तो date कौन सा होगा first मैं एक जनवरी ले लेता हूँ first first ठीक है तो यहां हमने क्या लिखा two balance bd और जो two balance bd लिखा मैंने वो आ गया एक cash का अलग और bank का यह भी हो सकता है question में कि bank का opening balance ना हो और cash का हो और यह भी हो सकता है कि cash का ना हो और bank का हो तो अगर किसी का opening balance नहीं है तो अगर cash का दे रखा है तो यहां लिखेंगे और यहां पे खाली छोड़ देंगे और अगर bank का दे रखा है cash का नहीं तो इसे खाली छोड़ देंगे लेकिन एक इसके अंदर बहुत ही चिंता की बात या फिर हमें समझने आली बात की हम बात करें कई बार bank के अंदर overdraft की facility दी जाती है तो bank का जो balance है वो यहां भी आ सकता है इसको ध्यान दीजिए गा रेड मारकर से लिख रहा हूँ balance BD balance BD का मतलब है कि bank का balance BD इस side भी आ सकता है सर ऐसे कैसे होगा अभी समझाते है आप bank के अंदर पैसे मत रखो आपका bank वाले क्या करेंगे चार्ज जब लगाएंगे तो वो घर के अंदर आप से पैसे मागने नहीं आएंगे वो आपके bank के balance को negative कर देंगे जब आपके bank के balance को negative करेंगे तो जैसे ही आप उसमें पैसे डालोगे आपके balance काट लिये जाएंगे तो कई बार आपको आपने सुना होगा कै LISA का काम कै पैसे डालए वो कट गए तो यही reason होता है. तो bank का negative balance concept balance होता है, negative balance यह होता है हमारा bank का negative balance और opening, तो वो इस side आईगा, तो अगर bank का positive balance है तो इधर आएगा, अगर bank का negative balance है तो इधर आएगा, या तो यह होगा इसको हम bank का credit balance भी बोलते हैं, credit balance sorry debit balance bank में debit balance भी बोला जाता है इसको हम debit balance भी बोलते है debit side में दिखेगा bank का debit balance ठीक है ना bank में credit का मतलब चलो या फिर आप ऐसा करो debit और credit को भी रहने देते हैं ठीक है जब question आएगा ना हम question करेंगे तो आप देख लेंगा अभी confuse मत होना अभी तक हमने क्या सिखा जल्दी मेरे मेरे साथ देखो सबसे पहले two column cash book में एक cash का column एक bank का ये दोनों column आ गये हैं इसलिए इसका नाम क्या पढ़ गया two column cash book और इसके अंदर एक LF का column होगा जिसका use यहां होने वाला है और date का तो normal column होता ही है साथ के साथ जब balances opening balance होंगे तो cash वाले column में भी आएगा और bank वाले column में भी आएगा date क्या रहेगा जी date रहेगा starting का और सेम इसी तरीके से कई बार हो सकता है bank का balance क्या हो negative तो negative होगा तो किस side होगा हमारा credit side में होगा ठीक है ये और इसको debit balance बोलेंगे या credit balance बोलेंगे इसकी बचर्चा हम बात में कर लेंगे ठीक है ना चलिए अब अगर हमें cash में पैसा receive होगा तो यहाँ जाएगा और bank में यहाँ जैसे कि मैं entry लिखने चला दो तारिक को मैंने entry लिखा to cash sales दो तारिक को entry लिखा cash sales तो नगद में sales है cash में sales है देखिए आप यहाँ cash में sales है तो कहाँ आएगा जी cash वाले column में ठीक है cash वाले column में जब cash में sales होगा इसके बाद क्योंकि आ रहा है मैंने बोला to check receive check receive जब check हम receive करेंगे तो receive करते time पे check receive है और check का सीधा सीधा connection check का सीधा सीधा तालुकात किस से है जी bank से है तो ये जब check receive करेंगे और किस से receive किया मैं यहाँ नाम लिख देता हूँ मैंने मान लो मैंने राम से check receive किया राम से मैंने क्या करा तू राम करके ब्रैकिट में लिख देता हूं चेक रिसीव, ठीक है, इसके उपर हम बना देते हैं स्टार, इस कॉंसेप्ट को हमें समझना होगा, बाद में अभी जब मैं इसके बाद करूँआ तो समझेगे, तो राम से चेक रिसीव किया, तो चेक रिसीव कहा जाएगा, ब मान लो मैंने रेंट पेड किया, तो इस साइड नहीं लिखेंगे, इस साइड आएगा, मैंने लिखा बाई रेंट, और रेंट अब किसमें पेड किया ये पता करो, कुछ नहीं बोला हुआ, सिर्फ लिखा हुआ है रेंट पेड, कुछ नहीं बोला हुआ, तो मानेंगे में हैं ये लो मान लेते हैं तीन तारिक की एंट्री अब मान लेते हैं चार तारिक की एंट्री मैंने क्या करा बाई साइड में मैंने करा stationery खरीदा है stationery और वो भी मैंने patio के through खरीदा है या phone पे के through खरीदा या check के through खरीदा है तो bank से transaction है तो by stationery by stationery और stationery इस column में आजाएगा ठीक है stationery इस column में आजाएगा bank वाले में number three चार के बाद पांस थारिक अब सपोस करो और क्या हो सकता है मैंने अपना फरनीचर बेच दिया फरनीचर बेचा और मेरे अकाउंट में पैसे आ गए तो फरनीचर बेचने के बाद मेरे अकाउंट में पैसे आ गए तो टू फरनीचर अब मैंने बोला मेरे अकाउंट में पैसे आ गए तो आप बताईए कैश वाले में लिखूँ या बैंक वाले में तो सिंपल सा जवाब है सर अकाउंट यानि बैंक से रिलेटेड है ठीक है ऐसे ही मैंने क्या करा समान खरीदा नगद में गुट्स खरीदा जब गुट्स खरीदा मैंने तो 6 तारिक की एंट्री करने जा रहा हूं मैंने लिखा बाई परचेज बाई परचेज गुट्स खरीदा अब नगद में खरीदा है तो 21 कॉलम में आएगा इस वाले कॉलम में आ जाएगा सेम मैंने क्या करा साथ तारिक को मैं बस अभी एक फॉर्मेट बताता जा रहा हूँ साथ तारिक को साथ तारिक को मैंने क्या करा सपोज करो अपने प्रसनल यूज के लिए अपने प्रसनल इस्तमाल के लिए चेक निकाले हैं, तो यहां पर buy side में आएगा, personal use के लिए तो drawing अब मैंने निकाले क्या है, चेक, तो चेक का तालुक सीधा, bank से, ठीक है, अब मुझे लगता है कि मेरे business के अंदर और पैसा लगाना चाहिए, मैं घर से पैसे लेके लगा दिये मैंने, तो घर से जब मैं पैसे लेके आँगा, तो वो होता है हमारा capital, या फिर बाद में जब बीच में लगाते हैं, कभी भी दुबारा तो उसको नाम देते हैं additional additional capital अब मुद्दे की बात है, कि जी additional capital जो है, वो कैसे है, क्या आपने चेक के थूरू, बैंक के अकाउंट में चेक के थूरू, अपने घर से सीधा पैसा company के अकाउंट में transfer किया है, या फिर cash लगा है अगर company के account में transfer किया है तो bank column में आएगा, या अपने check लगा है, तो यहाँ पर cash दिया है, तो यहाँ आजएगा मैं cash मान के चल रहा हूँ आठ तारिक इसके बाद मान लेते हैं interest bank वालों ने काट लिए interest काट लिए by bank charge bank charge bank charge है ना अब बताईए मुझे यह आपको सोच रहा है bank charge में क्या क्या आता है ATM का charge आता है ATM के साथ साथ आपका checkbook का charge होता है SMS का charge होते तो यह charge bank वालों ने काट लिए तो cash में से minus होना चीए यह bank में से तो आप हमेशा ध्यान रखना है ऐसे खर्चे bank वाले बिना बताए काट लेते हैं हमसे मांगने नहीं आते तो यह bank वालों से related है ठीक है 9 तारिक के entry धर एक एक example लिके करते जाते हैं मैंने राहूल से cash receive किया तो क्या लिखेंगे to राहूल राहूल से क्या receive किया मैंने cash अब बताओ किस column में जाएगा यह जाएगा हमारे cash column में ठीक है ना इसके बाद मान लो एक entry मैंने बोला कि मैंने अपने business से cash निकालके एक businessman है अपने बच्चे के लिए tuition fee paid कर दिया बच्चे के लिए tuition fee paid किया by tuition fee तो tuition fee क्या होगा बच्चे के लिए तो सर यह drawing ही तो है क्या है यह यह drawing ही तो है और cash निकाला है तो कौन से column में आजाएगा जी cash column में 9-1 साथ के साथ और ड्रॉइंग क्या होता है income tax paid करोगे income tax check से payment होता है हमेशा cash वाला जवाना गया income tax income tax भी हमारा क्या आएगा drawing income tax भी किसमें आएगा drawing मैं लिख देता हूँ यहाँ IT income tax और यह कहां से minus करना यहां से 10 अगर question बोलता है के भाई एक तारिक का है और question बोलता है के cash में दो तो cash column में लिखना इसके आद life insurance policy 11 तारिक को life insurance भी क्या होता है हमारा life insurance होता है हमारा drawing life insurance भी हमारा drawing ही होता है मैं लिख देता हूँ bracket में life insurance LI और life insurance drawing होता है और drawing यह भी bank के through ही जाएगा लो जी लो कुछ important point की हमने चर्चा की और कुछ important point आपने mark भी किया और साथ के साथ आपने समझा भी अब कुछ और भी point हमें देखना जरूरी है जो की इसके अंदर आएंगे और उसके लिए मैं note भी लिखवाँगा और आपको लिखते जाना है साथ के साथ इसको format को थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं है ना थोड़ा बड़ा कर लेते हैं चलिए ये बड़ा हो गया हम और भी कुछ points लिखते जाएंगे अब हम बात करते हैं आगे to be continue ये थे कुछ खर्चे ये थे कुछ जहां से पैसे receive होंगे और ये थे जहां से हमने payment किया है अब मैं कुछ पूछूँगा आप मुझे बताना मैंने building खरीदा है और मैंने 10,000 दिए cash और 90,000 दिए मैंने check से मैंने building खरीदा है तो 10,000 दिए मैंने cash और 90,000 दिए check से सबसे पहले building किस side आएगा by और by building तो 90,000 रुपे दिए check से तो यहां पर आ जाएगा कौन सी entry मैं लिख भी देता हूं 90,000 वाला और इस वाले में आए जाएगा हमारा कौन सा 10,000 वाला क्योंकि इसके अंदर दोनों transaction involved है ऐसा भी तो करते हैं न हम सेम ऐसे मान लो मैंने sales किया उसने 200 रुपे मुझे paytium किया और 800 रुपे cash दे दिए 1000 रुपे का sales किया तो entry क्या करेंगे? तो sales और उसने मुझे कुछ पैसा cash दिया तो जितना पैसा cash दिया cash में और जितना पैसा हमें check से यानि मेरे bank में डाल दिया उसने वो bank में तो ऐसे भी transaction हो सकते हैं जिसके अंदर दोनों part involved हो अब बताईएगा मोहन से मुझे 1000 रुपे मिले on the behalf of sohan इसका मतलब है मोहन से मुझे पैसा मिला और sohan को देना था sohan के बदले मुझे मोहन ने दे दिये तो question raise होता है sir यहाँ पे sohan भी है मोहन भी है अगर आपकी fees की मैं बात करूँ तो आपकी fees मुझे आपके parents ने दिया है किसके भीहाब पे? आपके भीहाब पे तो मैंने आपके parents के admission नहीं किया मैंने आपका admission कर रखा है यहाँ पे तो आपका जो admission किया हुआ है ऐसे same मोहन ने मुझे पैसे दिये on the behalf of sohan तो यहाँ पे जो entry में लिखूँगा cash receive हुआ वो मैं मोहन का नाम नहीं लिखूँगा sohan का नाम लिखूँगा जिस तरीके से पैसे आपने नहीं दिये आपके parents ने दिये है आपके parents ने अगर पैसे दिये है तो मैं आपके parents के नाम नहीं लिखूँगा यहाँ पैसे मुझे उनसे मिला है मैं आपका ही नाम लिखूँगा कि मुझे बच्चे से पैसे मिला है तो आप हमेशा एक ये भी याद रखना है आपने, आपने एक ये भी याद रखना है, कई बार question बोल सकता है, मैं इसको note section में भी लिखवाऊंगा, चिंता मत करो, ठीक है, और क्या बताएं, और मानलो मैंने अपना camera खरीदा है, और check दिया है मैंने camera खरीदते time पे, अब बता आप बताओ, two side में लिखेंगे या by side में लिखेंगे, तो answer है, सर जब camera खरीदा है, तो it should be recorded by side, इससे by side में लिखना चाहिए, ठीक है, इसको 14 तारिक के entry कर देते है, by side, और मैंने अगर check से खरीदा है, तो कहां जाएगा, bank में, अब मान लो, मुझे interest मिला है bank से, तो bank से जब interest मिलता है, तो क्या आपने देखा है, जब आपको interest मिलता है, तो bank वाले phone करते है, hello, आईए, और मेरे से interest लेके जाईए, कभी बोला है उसने, नहीं बोला, automatically bank में वो आ जाता है, तो जब कभी भी interest saving या किसी पर मिलेगा, तो किस साइड आएगा, two side में, two interest, two interest और directly कहाँ चले जाएगा, bank में, ठीक है, 18 तारिक, तो अभी तक हमने, without any typical entry, हमने क्या देखा, कि कुछ payment जब receive होगा, तो इस साइड लिखा जाएगा, और उस receive को करते टाइम पर हमें ये चेक करना है, कि वो cash related है, या bank related है, यहाँ ल उसके बाद जब payment करेंगे, तो इस side जाएगा, और उसमें भी देखना है, check से है, या फिर cash में है, अगर check से related है, तो bank column का इस्तमाल करेंगे, और cash से related है, तो हम इस्तमाल करने वाले हैं, क्या हम इस्तमाल करने वाले है, cash column, ठीक है, चलिए, इसके बाद कुछ specific entry है, और कु मानलो मैंने cash deposit किया bank में, मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर, मैंने cash deposit किया bank में, cash deposit into bank, तो बताइए, एक तो यहाँ cash deposit किया, और कहां किया हमने bank में, तो cash पे impact आएगा, और bank column की बाद देखो, जो हमारे two column है, इसमें cash का column भी है, bank का column भी है, तो हमें एक entry two में भी करना पड़ेगा, और एक entry हमें buy में भी करना पड़ेगा, तो cash deposit अगर मैंने किया है, तो cash तो हमारा minus हो जाएगा, और bank बढ़ जाएगा, तो ऐसे situation में मुझे क्या करना पड़ता है, ऐसे situation में मुझे करना पड़ता है, कि मेरा bank बढ़ेगा, तो क्यूं बढ़ेगा भाई मेरा bank, bank बढ़ेगा मेरा yellow, cash के लिए, और ऐसे situation में मेरा cash कम हो जाता है, क्यूं कम हुआ, क्यूंकि bank से transaction हुआ, तो ये मैंने क्या कर दिया, cash कम, इस entry को बोलता है, contra entry, इस entry को क्या बो बोल जाता है, contra entry, ठीक है, यानि यहां दोनों transaction पर फरक पड़ा है, एक और देखो, मैंने लिखा, second part, cash withdrawn, cash withdrawn from bank, अब देखिए, cash withdrawn from bank, कहां कहां फरक पड़ा, एक हमारा cash है और एक bank है, cash withdrawn करेंगे, तो business का cash जो है, वो plus होगा, और जो business का bank है, वो minus होगा, तो हमें cash column में इधर plus करना पड़ेगा, और bank column में इधर minus करना पड़ेगा, इसको मैं अलग ही marker से लिखता हूँ, red marker से जो मैं लिख रहा था, तो यहां पे मेरे cash में पैसा आएगा, cash में पैसा आएगा, क्यों आया, bank की वज़े से, क्यों आया, bank की वज़े से, ये लो, bank की वज़े से, और मेरा bank minus हो जाएगा, क्यों हुआ bank minus, क्योंकि bank से मैंने क्या निकाल लिए cash, same account में same name कभी नहीं लिखा जाता, और ये भी क्या होगा हमारा, ये भी होगा, contra entry, तो यहां तक भी देखेंग तो हमारा क्या है, contra entry, चलिए इसको मिटाते हैं, फटा फट से, contra entry, यहां तक आप पहले, यहां देख लेते हैं, हम इस side note कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, है sufficient space है, अब चलिए, इधर देखते हैं, ठीक है, मैं इधर contra entry की बात करूँँआ, और यहां note, 4, note number 1, contra entry, contra entry, contra entry कब किया जाएगा, contra entry किया जाएगा, सिर्फ दो reason की वज़े से, दो reason होंगे, तब करेंगे contra entry, कौन-कौन से दो reason होंगे, या तो deposit होगा, या तो withdrawn होगा, यानि, contra entry इसलिए, कि हमारे business से पैसे बाहर नहीं जाएगे, हमारे पास पैसे घूम फिर के वापस आजाएगा, हमारे पास पैसे क्या होगा, return में वापस आजाएगा, तो उसको क्या बोलेंगे, यहाँ पर deposit की बात करें, तो क्या-क्या word होगा, deposit में होगा, cash sent, एक यह word हो सकता है, और क्या हो सकता है, एक हो सकता है, cash deposit, ठीक है, और क्या हो सकता है deposit में, और deposit में हो सकता है हमारा paid, paid into bank, और क्या हो सकता है, cash में sales किया हमने, and deposit, deposit into bank, तो इसके अंदर देखो, अंडरलाइन कर देता हूँ मैं, पहले तो cash sales हुआ, मेरे पास पैसा आया, फिर मैंने उसको deposit किया, तो यह कुछ एक point है deposit करने के अलग-अलग तरीके से, कि हमारे पास क्या होता है, cash deposit हम कर देते हैं, तो इसमें फरक कहा पड़ेगा, एक फरक पड़ने वाला है cash में, जब इस तरीके का entry हो, और एक फरक पड़ेगा मेरे bank पे, ठीक है, जब cash deposit कराएंगे, तो cash हमारा minus होगा, और जब deposit करेंगे, तो bank पर फरक पड़ेगा, bank क्या होगा, हमारा plus होगा, ठीक है, अब जब cash minus होगा, तो cash minus किस side होगा, बताओ, cash जब minus होगा, तो cash minus होता है, हमारा buy side से, buy side से, और buy side में हम किस नाम से minus करेंगे, इसे minus करेंगे, bank के नाम से, और जब plus होगा, तो किस side होगा, two side में होगा, और क्या plus होगा, bank, और किस नाम से करेंगे, हम इसको cash के नाम से, bank column में लिखेंगे ठीक है ये तो था deposit की entry अब हम बात करते हैं withdrawn की entry विड्रोन में क्या क्या हो सकता है लिखा हुआ ये देखिए withdrawn में हो सकता है cash withdrawn for office use होना चाहिए और क्या हो सकता है ये भी हो सकता है cash withdrawn सरफ लिखा हो और क्या हो सकता है check को encash करवाया हो ये है withdrawn के तीन पॉइंट जो हो सकते हैं अब यहाँ पर कहा है मैं इसे अलग मार कर सकते हैं एक cash पर फरक पड़ेगा जी है ना और कहां फरक पड़ेगा यहां एक bank पर फरक पड़ेगा impact जो आएगा हमारा कर दो विड्राउन के लिए cash पर क्या फरक पड़ेगा जब विड्राउन करेंगे तो विड्राउन करेंगे कहां से bank से तो cash हमारा plus हो जाएगा और bank पर क्या फरक पड़ेगा bank से निकाल रहे है तो bank क्या हो जाएगा minus हो जाएगा तो cash हमारा plus होगा तो किस side हमें plus करके पैसा तो हमारा आता है two side में और ये आएगा हमारा two side में और two side में cash column को plus करना है किस नाम से bank के नाम से से माइनस होगा तो माइनस कहां से होगा हमारा बाई साइट हर किसी को दिख रहा है नहीं एक पर चेक करिए यह आप सभी को दिख रहा है बिल्कुल all clear कहां से आएगा बाई साइट से और बाई साइट से जब जाएगा तो बाई साइट का माइनस होगा यह और नाम किस से माइनस होगा, देखो, बैंक माइनस हो रहा है, तो हमेशा नेम होगा, कैश, जब कभी भी हम कॉंट्रा एंट्री इस तरीके की एंट्री को देखेंगे, तो उसके आगे C वर्ड को लगाना जरूरी है, और दोनों साइड C लगेगा, इससे हमें पता चलेगा ये एंट्री क्या है हमारा, कॉंट्रा एंट्री, कुछ एक एंट्री ऐसे भी होंगे आपके, जो कॉंट्रा एंट्री के जैसे लगेगा, लेकिन वो कॉंट्रा एंट्री नहीं होगा, लिख देते हैं, नॉट कॉंट्रा एंट्री, जैसे cash withdrawn for personal use अगर आप personal use के लिए cash withdrawn करोगे तो it is a not इसमें सिर्फ और सिर्फ कहां फरक पड़ेगा पता है सिर्फ cash में और cash क्या हो जाएगा minus और ये drawing के नाम से minus हो जाएगा तो ये था हमारा contra entry ठीक है अब मुझे आप बताईएगा मैं पूछता हूँ पहली entry cash sent यानि cash deposit किया फरक कहां पड़ेगा cash minus होगा और bank plus होगा पहले हम plus की बात करेंगे फिर minus की बात करेंगे bank column को plus करना है तो इधर में क्या लिखूँगा cash cash लिखके bank column में क्या करेंगे plus अब minus की बात करते हैं cash minus होगा किस side minus होगा इस side minus होगा कैसे minus करेंगे cash को minus करने के लिए buy bank लिखके हम cash को त्यक्यंज करेंगे second entry cash deposit किया अब पहले plus के बारे में सोचो cash जमा किया तो हमारा bank का balance प्लस होगा यानि पहले plus वाले चीज़ के बारे में सोच लेते हैं और वो bank column होगा तो ये हमारा क्या है bank column इधर लिखना पड़ेगा लेकिन किस नाम से लिखेंगे जी bank में अगर लिख रहे हो तो cash के नाम से लिखोगे यहाँ cash लिखा जाएगा ताकि पता चले cash bank में जमा हुए हैं और दूसरी minus की बात करते हैं तो cash minus होगा तो इस वाल column में आ जाएगा किस नाम से minus होगा वो minus होगा bank के नाम से यानि simple इस column में contra entry लिखना है तो हमें use करना होगा bank और इस column में लिखना है तो use करना होगा cash same अगर इस column में contra entry है cash column में तो लिखना होगा bank और अगर इस column में लिखना हो bank में तो लिखना होगा cash अगली entry check and cash check and cash का मतलब क्या होता है हमने bank से self का check काट के निकाल लिया है जब bank से हमने check निकाला है उसे बोला जाता है check को and cash कराना जब हम check and cash कराएंगे तो मेरे पास cash आ जाएगा और bank balance माइनस हो जाएगा तो सबसे पहले plus, plus में हमारा cash column plus होगा तो मुझे लिखना पड़ेगा यहाँ पे cash वाले column में और cash वाले column में किस नाम से लिखना पड़ेगा जी मुझे cash वाले column में लिखना पड़ेगा bank के नाम से और दूसरा minus, minus क्या होगा हमारा bank minus होगा तो हमें bank वाले column में लिखना पड़ेगा लेकिन use क्या करेंगे हम cash word का इस्तमाल करेंगे यह था हमारा note number one किस से related, contra entry से related ठीक है, अब note number two की बात करेंगे हम, जो है endorsement से related endorsement से related, इस पर date डाल देते हैं, 19 अब देखें इस पर 19 डाला है, तो बट अब्वेस है, इधर भी क्या डालेंगे, 19 अगर इस पर 20 एक डाला है, तो इस वाले entry पर भी डालेंगे, 20 एक, दोनों side same date रहेगा हमारा, एक बार फटा फटा इस वाले note को note करेंगे, मैं भी इसे erase कर दूँगा, इसके बाद हम करेंगे endorsement की बात, ठीक है, इसको note करेंगे endorsement की बात, note number one, Contra entry का, और ये मैंने आपको समझाया, कैसे कैसे करना है, नहीं करना है, ये चीजे ध्यान रखना है आपने, ये ध्यान देजिए, ये है हमारा एक, और एक ये है, clear, और एक ये है, जिससे ध्यान दे रहा है, ये हमारा Contra entry, Contra entry में इससे ज्यादा कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, और Contra entry करते हैं, तो हम denote करते हैं, इसको C से, और किस वाले column में लिखते हैं हम, हम लिखते हैं, LF वाले column में, C से denote करते हैं, छीक है, आप फटा-फटे से note करिए, फिर कुछ और 2-4 entry है, वो सीखने के बाद हमारा पूरा ही clear हो जाएगा, अभी जो मैं cash column करने जा रहा हूँ, ये without GST है, GST जब आएगा तो GST के साथ हम इसको discussion कर लेंगे, ये cash column हमारा without GST है, नोट करिए जल्दी से, फटा-फट से note करिए, Contra entry हमने देखा, और cash deposit into bank, एक मैंने यहाँ example भी लिख दिया यहाँ से भी आपको समझा आपने, आप note करिए जल्दी जल्दी, पटा-फट note करिए, कर लिया note मैं इसे erase कर देता हूँ, जिन बच्चों ने नहीं किया note, pause करके ये screenshot लेके note करिएगा, ठीक है, आपके पास तो है ये, facility available, अब आते हैं, मिटा दिया जाएं इसको, note नमबर वन खतम, चलिए, जिसके जो doubt है, कमेंट्स आ रहे हैं, मैं देख रहा हूँ, मैं इसको पहले solve कर लो, और इसके बद मैं type करके तो मैं जवाब दे ही दूँआ, लेकिन फिर पता है, बोलने में क्या होता है, नाम लो, ये, मोहन, सोहन, इना, मीन, अडिका, तो फिर time खराब होता है, बस उसके अंदर, तो वो चीज मैं नहीं चाहता, कि आप लोगों का बहुत important time है, और सायद मैं नाम लेने में, good evening, good afternoon करने में, इतने देर में कोई ऐसा word बोल दो, जो exam में आ जाए, और एक number आपके आजाए, मेरे लिए तो वो जोड़ा important है, ठीक है, note number two, endorsement, endorsement, basically endorsement का मतलब होता है, transfer, ठीक है, endorsement का मतलब basically क्या होता है, transfer, अब ध्धान से example देखेगा, मान ले जिए, कि ये मेरा business है, ये मेरा क्या है, business है, ठीक है, ये मेरा business है, दिख रहा है आपको clearly, नहीं दिख रहा तो आपके लिए मैं थोड़ा सा, मेरे हिसाफ से visual होना चाहिए, और नहीं दिख रहा तो मैं zoom कर देता हूँ, आपके लिए थोड़ा सा, ये लिए, मैं वा endorsement माल लिजए ये मेरा business है मुझे एक check मिला check check मैंने क्या करा receive और कई बार ऐसा होता है जब हमें check मिलता है तो हम अपने party को क्या बोलते है हम party को बोलते है bill सबसे पहले endorsement का मतलब होता है transfer अभी समझ मैंगा हमने party से बोला भाई amount लिख दो माल लो party ने लिख दिया 10,000 जो person था उसने यहाँ पर mention किया 10,000 हाला कि ऐसे कई बार होता नहीं है लेकिन मैं example के तौर पर समझा रहा हूँ यहाँ पर भी 10,000 लिखा और यहाँ sign कर दिया now everything is clear अब इस check को जो मुझे मिला है मेरे business को मैं कहां लेके जाओंगा इसको लेके जाओंगा मैं bank में क्यों लेके जाओंगाarsi क्यूं लेके जाओंगा bank मैं क्योंकि मुझे ये bank मैं क्या करना है जमा करना है जैसे ही इस चेक को मैं बैंक में लेके जा रहा था मान लो ये मैं हूँ ये मैं हूँ और ये आप हो आप यू जैसे ही ये चेक लेके मैं कहां जा रहा था मैं जा रहा था, जा रहा था, जा रहा था, जा रहा था बैंक के दर्वाजे पर ही और आपको मुझे 10,000 रुपे देने हैं आपने बोला भाई आप मुझे मेरे 10,000 रुपे लाओ वैसे तो काईदे से देखा जाए तो जो ये मुझे चेक मिला है वो चेक मेरे कहां आना चाहिए कैश्बुक के अंदर इधर आना चाहिए और किस से मिला है मुझे ये चेक मिला है मानलो सोनल से चेक जो मिला है मुझे सोनल से मुझे मिला तो मैं तो यहां पर करना चाहिए मुझे टू सोनल तू सोनल मुझे बैंक कॉलम में लेकिन देखो इत्तफाथ क्या हुआ मुझे चेक मिला चेक मिला और मैं बैंक में जम्हा करने जा ही रहा था कि आपने बीच में बोला मेरे दसफ़ाजार दो मैंने करा कहा आपके 10फ़ार देने है और मेरे पास चेक भी 10,000 का है एक काम करो ये चेक आप लिए इस चेक को मैंने इसके हाथ में दे रिया ये चेक आप लो क्या इस चेक को मैं अपने खाते में जमा करवा पाया नहीं अब ये चेक आपके पास है आपने अपना नाम लिखा बड़े ही प्यार से मेरा ना किसको मिल गया वो वो मिल गया आपको तो मेरे अकाउंट में पैसे आये क्या नहीं आये तो जब कभी भी check endorsement होगा तो इसकी entry क्योंकि मेरे पास नहीं आया है और नहीं मेरे account से गया है तो इस case में इसके करेंगे हम no need no entry कोई entry नहीं होगा क्यों, because, check, endorse, to, किसको endorse किया, you, तो हमेशा याद रखिए, check endorsement की कभी कोई entry नहीं करते हैं हम, इस बात का आपको ध्यान रखना है, check endorsement की कभी भी entry नहीं करेंगे, तो point number one, contra entry देखा, check endorsement बताओ, मैं two में लिखूँगा, या buy में लिखूँगा, तो simple सा जवाब है sir, check जब endorsement होगा, तो हमारे account में जब पैसे ही नहीं आए, तो हम इसको two और नहीं मेरे account से गए हैं, क्योंकि मेरा bank balance पहले भी वही था, अब भी यही है, तो इसको हम endorsement को अपने cashbook में कहीं भी record नहीं करेंगे, कहीं भी नहीं लिखेंगे, very simple, ठीक है, note number two करिए, फिर इसके बाद note number three पर आएंगे, check dishonored हो की बात करेंगे, ठीक है, यहाँ पर यह मैंने check की बात कर दिया endorsement, अब आ गया ये, next point लिखेंगे हम, इसको note करिए, फटा फट से जल्द note number two, इसके लिए मैं proper time दूँगा, जो ये two column cashbook मैंने लिखा है, इसमें अभी adding करते जाऊँगा, मैं point तो मैं time दूँगा, इसलिए अभी आपना note करें, इसको, आप सिर्फ note करना है, उस note को, space एक page छोड़ दोएंगे, एक page में आ जाएगा, जल्दी जल्दी करिए note फटा फट से, कर लिया, ठीक है जी, तो endorsement का मतलब basically क्या होता है, transfer करना, जैसे मेरे पास, और इसमें negotiable instrument act लगता है, जैसे मेरे पास एक paper है, जिससे मैं questions करवाता हूँ आपको, मेरे पास assignment है, और ये paper मैं क्या करता हूँ, ये paper मैं send कर देता हूँ, किसी और को, send का मतलब किसी और को दे रहा हूँ, तो इसी concept को बोला जाता है, endorse करना, यान endorsement, खीक है, erase कर दिया गया इसको, okay, point number two भी खता, note number three, अब इसको आपके लिए थोड़ा बढ़ा कर देते हैं, note number, note number three, dishonor, dishonor को हम bounce भी बोलते हैं, ठीक है, dishonor के case में, पहले हम check receive करते हैं, उसके बाद, वो dishonor हो जाता है, जैसे, अगर मैं point number one की बात करूँ, मैंने बोला, check receive and deposit check receive from मीना check receive from मीना and deposit into bank amount जो भी xyz है, 10,000, 20,000, तो इसका मतलब है, मुझे मीना से check मिला और मैंने bank में जमा कर दिया, तो आप मुझे यहाँ पर बताईए, कि हम buy side में लिखेंगे जब check receive हुआ है, या two side में लिखेंगे, तो answer is, sir, जब check receive किया है आपने, तो उसे लिखा जाएगा two side में, क्योंकि हमारे bank में पैसा आएगा, मैंने लिखा two मीना, जिससे check मिलेगा, उसका नाम आएगा, check receive वर्ड नहीं आएगा, two मीना, bank column में, लेकिन कुछ दिन बाद, ये मान लेते हैं, ये हमारे 21 तारिक की entry है, 25 तारिक को entry करने के बाद, मुझे पता चला, मीना, check, और मान लेते हैं, यहाँ पर मैंने 1000 रुपे लिख दिया, और चलो मैं आपके लिए यहाँ 1000 रुपे लिख देता हूँ, ठीक है, इसी के लिए है, यहाँ पर cross ना लगाके मैं 1000 रुपे लिख देता हूँ, ओके, मैंने लिखा मीना, check, बस मैंने इतना लिखा, मीना वाला जो check था, जो मीना ने check दिया था, वो dishonor हो गया, इसका मतलब, मीना से जो मुझे लग रहा था, के पैसे मिलेंगे, वो मिला नहीं, वो check bounce हो गया हमारा, dishonor हो गया, ठीक है भाई, मीना वाले check हमारे क्या हो गया, dishonor हो गया, अब क्या करें भाई, मैंने तो यहां गलत entry कर दिया है, तो मैंने तो गलत entry तो इसको मिटाना नहीं है आपने, इसको नहीं मिटाना, इसकी reverse entry कर देंगे, reverse entry कर देंगे, किस date पर dishonor हुआ, 25 को, तो 25 एक को कर देंगे, बाई मीना, बाई मीना, और यह किसमे माइनस हो जाएगा, क्योंकि plus किसमे किया था, bank वाले column में, और minus किसमे होगा, bank वाले column में, तो यह है हमारे dishonor की entry, तो dishonor की entry के case में क्या होता है, हमारे दो जगह जाएंग receive date, और एक होगा dishonor date, रिसीव date की बात करें, तो जिस दिन receive हुआ है, वो तो हमारा two side में जाएगा, जिस दिन receive हुआ है, और एक है हमारा by side में जाएगा, कब जाएगा by side में, जिस दिन हमारा dishonor हुआ है, नेम सेम रहेगा दोनों ही केस में मीना है तो दोनों ही केस में नेम क्या होगा नेम सेम रहेगा अब जरूरी नहीं है कि मीना हो कोई कंपनी भी हो सकता है XYZ Reliance Company, Tata Company भी हो सकता है अगर Tata से मुझे चेक मिला हो तो 2 Tata and Company लिखूँगा और उसका चेक Dishonored हो गया तो Buy Tata लिख के Bank column में करूँगा That's it, खदम ये था हमारा चेक Dishonored पे Note No.3 इसको note करिए फिर हम आएंगे Note No.4 पे जो कि ये हमारा check in hand से related Note No.4 और इन सभी का आपने General Entry करना चाहते हो तो अलग से कर सकते हो चलिए Note No.3 करिए आप कर लिया Note है ना बढ़ा ही अच्छी चल रही है ना आपके वीडियो क्लासेस देख रहे हो ना अच्छी से हां जिससे देख रहे हैं बिल्कुल देखते रहना है और मैं इसे अब बटा रेका हूँ अब आते है Note No.4 Note No.4 Note No.4 Check in hand Check in hand Note No.4 हम आगे Check in hand पे ठीक है Check in hand जी कहां गया कोई Check ले लेता है एक पेज ले लेता है ना और यह Check तो है नहीं लेकिन मानिये ना आप यह Check है निकल जाओ भाई निकल जाओ रहे तो वाउचर है रेसे प्रवाउचर लेकिन यह मेरे पास एक Check है और यह Check मुझे मोहन से मिला है मोहन ने मुझे Check दिया और अगर मेरा Cashbook है यह Cashbook एक महिने का Cashbook बनने जा रहा है तो अगर मुझे मोहन ने यह Check दिया है तो मुझे क्या करना चाहिए टू मोहन लिखके अपने Bank column में लिख देना चाहिए लेकिन हुआ क्या हुआ क्या मेरे साथ इस Check को मैंने जब मोहन ने दिया तो यह Check रहे गया मेरे Pocket में यह Check रहे गया मेरे Pocket में जनवरी के 20 तारीक, 21 तारीक, 22 तारीक, 21 तारीक तक ये मेरे pocket में ही रह गया जब ये मेरे pocket में रहा क्या मेरे bank के अंदर पैसा आया जवाब है sir no, मेरे bank में पैसा नहीं आया तो ये check जो हमारे in hand का मतलब ये check देखो 31 तारीक हो गया लेकिन ये check किसके पास है मेरे hand में है मेरे हाथ में है देखो मेरे हाथ में है तो ऐसे procedure को हम बोलते है check in hand ऐसे procedure को हम बोलते है check in hand ठीक है तो एक second hold करिए गा कोई important call आ रहा है मैं देखो चलिए तो मैं आपको क्या समझा रहा था sorry वो एक call आगे important उसके लिए तो ये check मेरे पास है तो इसको बोलते है check in hand आपको समझना है अगर ये check मेरे पास ही रह गया इसको bank में जमान नहीं कराए तो entry तो यहां करेंगे भले ही मुझे किसी से मिला हो मोहन से मिला हो तो हन से उसका नाम नहीं आएगा यहां entry करेंगे check in hand के नाम से bank column में ठीक है पहला point दूसरा point ये check मुझे राजू ने दिया राजू ने जैसे ही दिया और ये मैंने फटा फट उसी दिन जाके bank में जमा भी करवा दिया अब ये check मेरे हाथ में है क्या ये bank में जमा हो गया गया bank में क्या ये check मेरे हाथ में है मेरे pocket में है नहीं है अब इसकी entry करेंगे to राजू के नाम से check in hand के नाम से नहीं करेंगे तो check in hand word का इस्तमाल कब होगा कब करेंगे check in hand का इस्तमाल when check receive जब check receive हो end, not deposit into bank, not deposit into bank, तो किस नाम से entry होगा, check in hand के नाम से, for example, मैं entry की बाद, मान लेते हैं 21 हो गया, 25 तारिक, पच्चिस एक, check, receive, receive from, मान लेते हैं दीपक, रुपीज, पाँच हजार, क्या इस check से, आपको पता चल रहा है, कि इस check को आपने जमा करवा दिया bank में, इस sentence से स्रिफ हमें इतना ही पता चलता है, कि जो check हमने receive किया है, उस check को अपने पास में ही रखा है, अभी जमा नहीं कराया, तो ऐसे situation में, मैं क्या करूँगा 25 तारिक को, 25 एक को, to check in hand, में भी आपको visual कम हो, लेकिन देख लेना आप फिर भी, मैं बोलता जा रहा हूँ, यह आ गया, check in hand, समझ में आई बात आपको, मैंने क्या लिखा, to check in hand, इसके साथ साथ 26 एक को मैंने बोला, दीपक, दीपक check, दीपक check, deposit, deposit into bank, तो आपको यह दोनों entry चेक करना है, देखो, दो entry दिया, यानि इस दोनों entry को देखने के बाद, date अलग-अलग है, पूरे questions में ढूणना है, आपको, पूरे situation को देखना है, इसका मतलब है, मुझे दीपक से check, जिस दिन मिला, उस दिन मैंने bank में जमा नहीं कराया, मैंने जमा करवाया, 26 को, तो हमारे पास 25 तारिक पहले date है, तो हम 25 तारिक की entry करेंगे, और जो ये 26 तारिक की entry है, इसको हमें नहीं करना, इस entry को हम no entry लिए, मतलब इसकी entry नहीं करने की अवशकता है, कारण क्यूं, क्यूं इस entry को नहीं किया जाएगा, reason being, क्यूंकि इसको 5000 रुपे एक पार आप लिख चुके हो, मैं इसको काट के दुबारा 5000 इहां लिखूँगा, तो वो मेरा गलत हो जाएगा, डबल हो जाएगा, तो जब कभी भी आपको check receive from दीपक और उसी से related ढूंडो, नीचे अगर बोलता हो उस check को जमा कराया गया है, तो उस situation में जिस दिन check को receive किया है, उस दिन entry करेंगे, किस नाम से, check in, hand के नाम से, एक और example देखिए, 27 तारिक को, या 28 जन्वरी को, check, receive, from, सोहनलाल, सोहनलाल, रुपीज, 10,000, इसके बाद कोई entry नहीं है, इसके बाद सोहनलाल से related कोई word ही नहीं बोला गया, सिर्फ check receive from सोहनलाल है, आपने पढ़ लिया, 29 भी देख लिया, 30 भी देख लिया, 31 भी देख लिया, है ही नहीं, अब हाला की check receive आपने सोहनलाल से किया है, होना check in hand चाहिए, लेकिन, अगर मैं 30 तारिक को अठाइब, जो हमारा सोहनलाल का है, सोहनलाल का जो है check, वो मैंने deposit किया है, तब हमें check in hand का इस्तमाल करना है, पता ही नहीं है, तो now आप check in hand का इस्तमाल नहीं कर सकते, तो आप क्या करोगे, ऐसे situation में क्या करेंगे, very simple, हम लिखेंगे two सोहनलाल, और bank column में जाके लिख देंगे 10,000 रुपे, मैं cross लगा रहा हूँ यहाँ यहाँ पर, bank column में जाके लिख देंगे 10,000, तो आप बात को समझिए, कब हमें check in hand word का इस्तमाल करना है, और कब हमें check in hand word का इस्तमाल नहीं करना है, ठीक है, तो दो situation है, check in hand का आपको इस्तमाल कब करना है, check in hand का इस्तमाल हमें तब करना है, जब हमें check receive करने के बाद आगे की तारिक पता हो, तब ही करेंगे, जी सर, तो देखिए, दो तरीके के entry करी मैंने, आप ध्यान से देखिए इसको, जो ये वाला था हमारा, मैंने green marker से किया यहाँ पर, check in hand के नाम से, और ये वाला check था, य यहाँ किया मैंने, ये है हमारी date, 28 एक, ठीक है, समझ में आए, साथ के साथ check in hand की हमें general entry भी करके दिखा देता हूँ, पहले हमें check receive हुआ, check in hand, किस से receive हुआ, मैं इसकी general entry कर रहा हूँ, इसकी journal, और ये आपने करके दिखाना है, 25 तारिक को एक general entry करूँआ, 25 एक को, check in hand, ये है दीपक से, और ये amount आ गया, 5000 रुपए है तो 5000 लिख देता है, I hope fully कि आपको समझ में आ रहा होगा, being, check in hand, ये check receive from दीपक only, check receive from दीपक, ठीक है, इसके बाद, अब करेंगे हम कब जब इसे को, अब ये check bank में चला गया, तो अब entry करेंगे, बैंक पर पैसा आया, bank account, debit to, check in hand, check in hand, general entry इतनी तो आप कर चुके हो, तो अब यहाँ पर लिखेंगे, चेक deposit into bank, being, check deposit, deposit into bank, ठीक है, यहाँ amount क्या आएगा, same amount, तो देखे, check in hand, मिला assets है, to deposit, और bank, जब जमा करेंगे, तो bank balance बढ़ जाएगा, और मेरे पास से check bank में चला जाएगा, तो पहले तो हमने assets माना इसे, assets खतम होगा, तो credit हो गया, ठीक है, तो यह था हमारा पूरा check in hand, इसके अंदर एक concept और आ सकता है, वो question के बीच में आएगा, तो dishonor होगा, चलो मैं बता ही देता हूँ, suppose करिए, कि 25 तारिक को आपने receive किया, और यहाँ पे 26 को जमा करवाया, लेकिन अगर 25 को receive किया, और 26 को आपने जमा करवाया, और आपको 28 को पता चले, या 27 को पता चले, यह check तो होगया, dishonor, तो जब आपने receive किया 25 को, और 28 को जमा करवाया, तो आपने 26 तारिक की तो entry करी नहीं है, आपने 25 की करी और 25 की किस नाम से करी है, आपने check in hand के नाम से करी है, लेकिन आपको 27 को पता चला किया, यह check होगया, dishonored क्योंकि check जमा करवा है ना तो बैंक वालों ने बोल दिया इस check से पैसे नहीं मिलेंगे तब आपको 27 तारिक को entry करना पड़ेगा buy side में और buy दीपक करके entry करना पड़ेगा ना कि check in hand केगे जैसे इस case के अंदर मैंने मीना करा और buy side में भी मैंने dishonored की case में मीना करा था bracket मैं लिख भी देता हूँ dishonored का entry है ये ठीक है लेकिन इस case में two side में check in hand है जब dishonored होगा तो उस situation में हम लिखेंगे buy दीपक ही लिखा जाएगा तो इस छोटी सा concept है इसको ध्यान रखिएगा तो हमने क्या करा हमने पहले हमने देखा सबसे पहले हमने देखा contra entry के बाद endorsement देखा dishonored देखा dishonored के बाद ये concept है हमारा check in hand और एक retain by the bank जो कि हमने first class में चर्चा करी थी retain bank करके थूँ वो entry भी हमने देखा हुआ है बाकि इसमें भी आएगा तो हम देखेंगे जब practical question करेंगे ठीक है सर यहां तक हमें समझ में आ गया चलिए अब इसका balance करते हैं ये था हमारा two column cash book format पे येकीन मानी है जब आप इस format को ठीक से समझेंगे नोट करेंगे तो मेरे हिसाब से कोई आपको दिक्कत नहीं होने वाली है एक और entry है वैसे adjustment वो question होगा तब ज्यादा समझना आएगा ठीक है तो इसको total करेंगे ध्यान दीजिए मैं red marker use कर लेता हूं totaling के लिए है इसको total किया हमने और फिर इसको total किया ये अलग-अलग total है और एक इधर total किया और एक इधर total किया अलग-अलग है इस total को ये जो total है इस total के आगे लिखना है यानि ये इसके लिए है तो इस side में अगर निकलता है तो क्या निकलेगा by balance CD और यह हमें इसा निकलेगा मन्त के end में और यहां आगया by balance CD है ना by balance CD के बाद अगर मैं बात करता हूँ bank के लिए तो bank का फिर again total करेंगे और इस total को इधर लिखेंगे और यहां निकल जाएगा by balance CD कई बार ऐसा possible है कि bank का balance CD इधर ना निकल के यह total जादा है तो bank का CD इधर निकलेगा पॉसिबल हो सकता है तो simple सी बात है जिधर का total होता है जादा उस side तो balance निकलता नहीं उसके opposite side में निकलता है तो अभी तक हमने क्या देखा अभी तक हमने इसको अच्छे से note करिए और definitely मैं कहता हूं कि अब आपको यह concept सिर्फ समझ में आया है इसके बाद वाले concept में हम क्या करेंगे एक practical questions लोगा और practical question को मैं अच्छे से करूँगा तो इस format को note करिए और इस format को मैंने क्या क्या बोला है यह अपने mind मेरे mind रखे आप इसको mind मेरे mind रखे तो यह था हमारा two column cash book का proper एक overview एक चार्ट के two column cash book में हम किन किन चीजों के साथ deal करेंगे और किन किन चीजों के face करेंगे तो यह two column cash book है अब फटा फट से note करिए प्यारे बच्चों और note करने के बाद हम next class में आज नहीं अगली class में इसके उपड different questions करेंगे अभी GST इसके अंदर incorporate नहीं हुआ है GST इसके बाद मैं इसके अंदर incorporate करूँगा जब यह पूरा हमारा खतम हो जाएगा तो एक GST से base मैं अलग से question कर दूँगा तो इसको note करिए फटा फटा नोट करिए मैं zoom कर देता हूँ note के लिए उपर कुछ नहीं उपर बस cash book है ठीक है इसे pause करके note करिए मिलते हम next class में बाबाई good night और next class में हम आगे इसके उपर practical question पर discussion करेंगे और अब जिसके doubt है मैंने comment section में लिख दिया है doubt hopefully मैं talking नहीं कर पाए उस time पर क्योंकि reasons है क्योंकि मैं concept पर focus कर रहा था फिर भी आपको कितने note लिखवा दिया मैंने total 3 note लिखवा दिया है तीन हो गया यह चार हो गया एक contra एक endorsement एक dishonor यह चार नंबर है इसको चार नंबर करिएगा और यह चार नंबर के note लिखा यह चारों note को अच्छे साब देखेगा उसके बाद देन हम तू भी continue आगे करेंगे और next class हम कल मिलते हैं और इसके अंदर क्या करेंगे हम अब इससे related कुछ questions, contra को ध्यान में रखना है आपने यह हमारा dishonor की entry है endorsement के लिए तो entry करते हैं देखना बोट पे last class में हमने क्या क्या कर लिया इससे पहले आले topic के अंदर हमने two column cash book देखा था two column cash book के अंदर one column cash book से क्या different था two column cash book में दो column बनाए गया थे एक bank का column बनाए गया था और एक cash का column जो bank से related transaction था वो bank के column के अंदर लिखा था और जो cash से related transaction था उससे cash column के अंदर लिखा था इसके बाद और क्या देखा था हमने और हमने देखा था उसके अंदर के कुछ ऐसे entry है जिसके अंदर आपका ना तो cash inflow होगा ना तो outflow उसके लिए हम क्या करते थे ना तो bank column में लिखना है और ना ही और two column cash book में हमने देखा था एक सबसे main point जो था check receive से अगर हम check को receive करते हैं और उसको bank में जमा नहीं करवाते हैं तो हम मान लेते हैं कि अभी जमा नहीं हुआ अगर आगे information दे रखा हो मान लो मैंने राम से check receive किया और मैंने bank में जमा नहीं करवाया लेकिन तीन या चार दिन बाद उसके check को जमा करवाया तो जिस दिन मैंने check receive किया उस दिन तो entry नहीं करेंगे लेकिन जिस दिन check को जमा करवाएंगे ना जाके उस दिन entry करेंगे और उस entry को भी पता है किस नाम से किया जागा check in hand के नाम से लेकिन अगर check receive किया है मैंने और last तक को information नहीं है कि जमा करवाया या नहीं करवाया तो assumption मान लेना है कि उसी दिन जमा हो गया है वो आज हम देखेंगे points इसके बाद basic basic points देख लिया था cash two column में कितने column थे हमारे दो column एक two side से start होता था एक buy side से जो two side से start होता था वहाँ पे पैसे receive होते थे और buy side से पैसे का payment अगर cash में receive हुआ है तो cash column में record कर देते थे bank से receive हुआ है तो bank column में अगर payment cash में हुआ है तो cash column में buy side में लिख देते थे अगर payment हुआ है तो buy side में लिखते थे हम और वो cash में है तो cash में और check में है तो check में आज एक main point सीखेंगे cash book के अंदर जिसमें student maximum गलती कर देते हैं और topic का नाम है Contra Entry Contra Entry पहले होता क्या है मैंने पहले से कुछ लिखा हुआ है तो इसके अंदर क्या लिखा हुआ है नहीं लिखा हुआ है देखेंगे सबसे पहले तो समझने वाली बात है कि Contra Entry क्या है पहले Contra Entry समझ ले उसके बाद हम उसको apply करेंगे तो देखना ध्यान से Contra Entry एक example लेते हैं मान लेते हैं कि मेरा एक business है एक मेरा business है और इस business का हम मान लेते हैं the mobile shop business का नाम दा mobile shop और इस business का जो honor है उस honor का नाम मान लेते हैं राम राम इस business का जो है वो मालिक है जिसको हम proprietor भी बोल सकते हैं और honor भी बोल सकते हैं राम अपने business में deal दोनों तरीके से करता है कोई customer अगर बोलता है कि भाई साब मुझे नगद में खरीदना है तो cash लेता और mobile phone बेच देता हैं कुछ customer बोलता है कि मैं तो card से payment करूँगा या phone पे कर दूँगा तो वो bank से यानि यह transaction अपने business के अंदर cash में भी कर रहा है और चेक से भी कर रहा है दोनों से भी कर रहा है अब जो check से करता है या bank से करता है तो उसने क्या कर रख़ा है एक अपना account open करवा रख़ा है कि sbi के अंदर state bank of india में एक अपना account open करवा रख़ा है तो State Bank of India में जो इसने account open करवाया है, यहाँ पर कुछ न कुछ इसका balance होगा अगर मान लो यहाँ पर 10,000 रुपए balance, अगर 2,000 रुपए और किसी ने phone पे किया है तो इसका account का balance 12,000 हो जाएगा, किसी से check मिला है, check जमा करवाएगा फिर balance बढ़ जाएगा और कुछ जो cash में पैसा होता होगा, वो दुकान के अंदर, drawer के अंदर रख लेता होगा यह बान लो यहाँ पर इसके 5,000 पैसे हैं cash में और इसका daily routine अगर मैं बताओं, तो कई बार तो ऐसा होता है business के अंदर के पूरे दिन में check से कोई भी पैसा नहीं आया, सारा नगधी हो गया और कई बार तो ऐसा होता है, के दिन भर में सिर्फ cash ही आया, और check से कोई payment नहीं आया और दुकान के अंदर जादा पैसा रखना एक तरीके से risky है risky क्यों है, दुकान में ज़्यादा पैसे रखेंगे, चोरी हो जाए, और मैं अगर घर पे भी लेके जाता हूँ, तो आज कल के टाइम पे देखते हो, माहल ऐसा है के रास्ते में snatching हो जाएगा, या फिर छीन लेंगे, कुछ भी मतलब कि वहाँ happening हो सकता है तो दुकानदार जर्नली करता क्या है, जितने एक्स्ट्रा पैसा है, वो कहां जमा करवा देता है, बैंक में अगर दुकान में एक रुपए नहीं है, ये भी समस्या की बात है कस्ट्रमर आएगा, तो उसके change के लिए मुझे दर दर भागना पड़ेगा तो कुछ पैसे वो अगर दुकान में पैसा नहीं है, तो वो क्या करते हैं, बैंक से निकाल लेता है तो अगर मैं बात करूँ, पाँच हजार में से तीन हजार रुपए मैंने बैंक में जमा कर दिया तो यहाँ पे मेरा 3,000 रुपए क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा. अगर मैं 3,000 रुपए अपने ड्रॉर में से, अपने दुकान के बिजनस में से निकाल के कहां जमा करवा दू? तो 3,000 यहाँ से तो माइनस हो गया. बैंक पे क्या फरक पड़ेगा? बैंक में प्लस हो जाएगा. यानि अगर हम बिजनस से पैसे निकाल के बैंक में जमा करते हैं, तो बैंक के अंदर बैलेंस आ गया और कैश में से पैसे निकल गया. इसका मतलब यह है, लेकिन मैं यहाँ पे एक चीज शियोटी के साथ कह सकता हूँ, कि मेरे बिजनस से पैसा बाहर नहीं गया, दोनों ही मेरे लिए एसिट्स था, तो मेरे बिजनस से पैसा किसी आउटसाइडर को नहीं दिया गया, मैं यह कह सकता हूँ. या ऐसा हो सकता है, मुझे समान खरीदना है मुबाइल फोन. आज मैं सोच रहा था, कि दो बज़े तक कस्टमर सेल कर लेता हूँ, जो सेल करूँगा पैसा आएगा, उसी पैसे को लेके मैं मार्किट से जाके समान खरीद लूँगा, लेकिन दो बज़े तक एक गरहांग भी नहीं आया है, वहाँ मैंने बुला यार अब समान तो लाना जरूरी है, जो नहीं है, मैं बेंक की गया और बेंक से पैसे निकाले और फिर मैं समान लेकिया, ऐसा हो सकता है possible, तो यह भी possible है, अभी मेरे बेंक के अंदर बैलनस कितना है, 13,000 और cash में बैलिंस कितना है, और possible हो सकता है, मैंने 5000 बैंक से निकाल लिया, मुझे समान लेना है, तो बैंक से जब मैंने 5000 निकाल लिया, तो माइनस करेंगे 5000, बैंक से माइनस करेंगे 5000, और 5000 जब बैंक से माइनस होगा, तो क्या मेरे cash, जो business में मैं लेके आँ निकाल के, क्या मेरे cash के balance पर कोई फरक पड और वहां पर हो जाएगा हमारा 8000 रुप है बैलेंस बच जाएगा यानि सिंपल सा लॉजिक है क्या इस ट्रांजेक्शन को मैंने जो पैसे निकाले अपने बैंक से और बिजनस में रखा क्या बिजनस के बाहर किसी को पेमेंट किया मैं बार बार एक ही वर्ड रिपीड करना ह तो बाहर पेमेंट का मतलब क्या है मैं फरनीचर खरीद के लाया बाहर पैसे दे दिये मतलब मेरे बिजनस से पैसा निकल गया मैंने गुट्स खरीदा बाहर पेमेंट दे दिया मेरे बिजनस से पैसा निकल गया मैंने वर्कर को सेलरी दिया मेरे बिजनस से पैसा निकल गया लेकिन इस transaction में मैं अपने दुकान से पैसे bank में जमा करा दू, bank से अपने दुकान में लिया हूँ, तो एक तरीके से देखा जातो है, पैसे business के अंदर ही क्या हो रहा है, घूम रहा है हमारा, है न, business से बाहर तो नहीं जा रहा, ठीक उसी परकार से, अगर मेरे जिब में मान लो, के 500 रुपे हैं, 100-100 के note, मैंने इस pocket में रख रखा था 500, मैंने सोचा यार 500 रुपे इस pocket में रख रखा है, दिक्कत हो रही है, मैंने यहाँ पे 200 रुपे रख लिया और उपर वाले pocket में 300 रख लिया है, इस pocket से पैसे जरूर कम हो गया मेरा, और इस pocket में मेरे आ गया, लेकिन मेरे पास से बाहर थोड़ी गया है पैसा वो रोटेट कर दिया है मैंने यानि पैसे को क्या करा मूव कर दिया एक जगे से दूसरे जगा तो कॉंट्रा एंट्री वो एंट्री होता है जिसके अंदर हमारे बैंक और कैश दोनों पर फरक पड़ता है लेकिन बिजनस से उसे बहार पैसा नहीं जाता उसे एंट्री को बोलते हैं कॉंट्राइंट करेंके यह एंट्री रेट करेंगा कि से कॉंट्रा का मतलब ही यह है कि हमारा transaction जो है वो business के अंदर ही circulate हुआ business से बाहर नहीं गया और impacted किस पे रहा हमारा cash पे और bank पे उसी से related सबसे पहले contract का मतलब समझा contract किसको बोलेंगे ये clear हो गया अब contract entry में मैंने कुछ withdrawn के example लिखे हैं और कुछ deposit के तो मैंने मैंने बोला business में पैसा rotate होगा लेकिन language समझना पड़ेगा वहां पर ऐसे language में बोलेगा आपको समझ ही नहीं आएगा कि पैसा यहीं पर circulate हो रहा है जैसे suppose करो मैंने first entry लिखा cash withdrawn rupees 2000 rupees from bank bank से निकाला ये तो नहीं बोला मैंने bank से निकाल के दुकान में रख दिया है तो मैंने यह भी तो नहीं बोला bank से निकाल के बाहर फैक दिये मैंने या मैंने बाहर खर्च कर दिये यह भी तो नहीं बोला तो यहां पर अजम्शन लेना पर पैसे bank से निकाले तो मैं business में ही लाके रखा है मैंने तो यहां से पैसे निकल गया और यहां आगया यह कांटर एंट्री है अगला पॉइंट कैस्ट विड्रॉन फ्रॉम बैंक फॉर ऑफिस यूज ऑफिस के के इस्ते माल करने के लिए बैंक से पैसा निकाला गया अभी इस्तेमाल हुआ नहीं है तो again मेरा बैंक से माइनस और कैस्ट में बिशनस से बाहर पैसा नहीं गया क्योंकि यह उनुपार्ट मेरा किसका है बिजनस का यह बाहर की अगर मैं बात करूँ तो एक बहर आउकसाइडर है मानलो इसका नाम है क्रेडिटर और मैंने क्या गरा बेंक से पैसा निकालके क्रेडिटर को दे दिया अब बिजनस से बाहर चला गया क्या यह Contra Entry मान ले हम, नहीं, Contra Entry मतलब बिजनस से बाहर नहीं जाए, बिजनस के अंदर ही जाए Third Entry लिखा Check and Cash, and Cash का मतलब क्या होता है, कई बार हमारे पास पैसे खतम होगे तो बैंक से पैसे निकालने के दो, तीन, चार मैथट है वैसे तो, ऑनलाइन ट्रांसफर वगरा भी कर सकते हो, लेकिन मान लो मेरे पास Net Banking भी नहीं है, मेरे पास ATM भी नहीं है तो हम क्या करते है, नॉर्मली, बैंक में जाके, पैसे निकाल लेते हैं, पैसे अगर नहीं है, तो हम क्या कर सकते है, प्राइवेट बैंक वगर क्या करते है, वो पैसे नहीं देते हैं, मेरे पास चेक है, मेरे अकाउंट में एक लाख रुपए है, मुझे बीस अजार की ज कैशियर को कैशियर मुझे पैसे देगा और पैसे लाके मैं क्या करूँगा औफिस के अंदर रख दूगा तो चेक से मैंने पैसे निकाला तो चेक किसमें कण्वेट हो गया कैश में तो उसको बोलते हैं चेक को and cash करवाना तो जब कभी भी चेक हमारा and cash होगा तो तो देखो क्या है चेक एंड कैश हो रहा है तो इसका मतलब बैंक क्या हो रहा है हमारा घट रहा है और कैश क्या हो रहा है मेरा यानि वही हो गया विद्रॉन हो गया हमारा अगला पॉइंट क्लोज बैंक अकाउंट एंड बैलेंस रिसीव चार सो रोपर यह आपको बुक में कर रहा हूं मुमबई में और मेरे डेली के SBI में अकाउंट है तो आपको पता होगा कि डेली के अंदर अगर SBI में अकाउंट है तो मेन जमा करो तो मेरे पैसे काट लेते था SBI वाले अगर आपका bank account यहाँ पे मालो नेता जी सुभास पहले इसमें है और आप शकूरपूर के अंदर पैसे जमा कराते हैं तो हर अगर आपने 100 रुपे जमा करवाए तो 25 रुपे काट लेंगे वो क्यों आपका account है वहाँ कराओ हम आपको service दे रहें तो काट लेते हैं तो मेरे लिए नुकसान है ना मेरा bank कहां account है डेली में और मेरा business कहां चले गया मैं बोलूँ आप डेली वाले bank वावास जाओंगा बोलूँ अब भाई मेरा account में पैसे नहीं रखे और रूल के हिसाब से आपको account में पैसे रखने थे और हमने fine लगा लगा के 10,000 रब 10,000 रब लाओ नहीं लाओगे तो आपके पास calls आएंगे legal notice आइंगे तो मैं सारे पैसे भी नहीं निकाल सकता और पैसे को मैं छोड़ भी bank में नहीं सकता तो मैंने बोला भाई दिल्ली ब्रांच में गया है मैंने बोला भाई मेरा account बंद करो आप सारे जितने भी formalities थे पूरी करे अकाउंट बंद किया account बंद हो गया उसने क्या करा मुझे पैसे दे दिया और वो पैसे मैंने कहां रख दिया अपने तो बताओ जब account हमारा close हो गया close bank account balance receive 400 तो क्या मेरा bank minus हो गया खतम ही हो गया zero हो गया और मेरा cash बढ़ गया तो ये भी example किसका है हमारा withdrawn का तो चार example मैंने withdrawn का बता है और ये सारे example किसके थे contra का अगर मैं यहाँ पर ध्यान से देखूँ तो मेरा impact मैंने बोला दो चीजों पर पढ़ना चाहिए cash पर और bank पर ध्यान से देखूँ तो एक impact मेरा cash पर पढ़ रहा है एक impact मेरा पढ़ रहा है bank पर अगर cash पर impact पढ़ रहा है और bank माइनस हो रहा है और cash मेरा क्या है और bank मेरा क्या है एसेट से प्लस हो रहा है तो इट सुड़ भी और bank रूल तो हमें एक ही रूल है modern अधर के अंदर देखेंगे ठीक है यह था सारी एक्जामपल पैसे bank से निकालने के अलग अलग लेंग्विज में और यह एक्जामपल है पैसे bank में deposit करने के पहला point cash sent into bank sent का मतलब मैंने cash को बोला नहीं तू भाई चला जा किसी का हास से भिजवा दिया मैंने जब किसी का हास से मैंने पैसे भिजवा दिये तो मेरे bank में ही जमा हुआ होगा हो तो ऐसे situation में बैंक में जब जमा हो रहा है तो क्या cash पर फरक पड़ेगा cash कम होगा और bank plus हो जाएगा अगला entry है cash deposit into the bank deposit यह तो simple पता ही है आपको अगला है open a bank account जब bank account open करते हैं तो bank account हमारे open करने के time पर अगर किनिमंग्स में पैसे देने हैं डिया में जाएश हजार रूपए आप दे रहे हो आपके अकाउंट में ही रहेगा तो मैंने बुला कि 10,000 नहीं देते हैं, 1000 रुपए रख दो मेरे अकाउंट पर हम नहीं रख रहे हैं, बुला कि यह requirement ही है, इतने balance दोगे तो हमें विश्वास हो जाएगा कि आप अपने account को चलाने के लाइक हो, और इसमें जमा करो तब आपका account हम खोल के देंगे, तो 10,000 र आपके account को तो देख रहे हैं, खर्चा तो होई रहा है ना bank का देखने में, message करने में, कुछ भी करने में, आप customer के बोलते हैं, मेरे account में balance क्या है, बताओ, तो customer के तो आपने परिशान किया, उसको भी salary आपकी वजह से जा रही है, तो bank वाले बोलते हैं, पैसे रखो, तब 1000 रुपे account open कर दो, तो एक तरीके से मेरे cash में से पैसा minus, और bank में क्या हो गया, plus हो गया, तो वही example है, open a bank account, अगला है paid into bank, paid into bank का मतलब bank में पैसे जमा करवा दिए, तो यहां पर भी देखा जाए, तो एक तो cash पर impact है, और एक bank पर, पता है मैं पहले cash क्यों लिख रहा हू तो cash हमारा minus हो रहा है, और bank हमारा, और ये भी assets है, और ये भी assets है, रूल कहता है, अगर ये assets है और minus हो रहा है, तो it should be, और it should be debit, ठीक है, ये क्या होना चीए, debit होना चीए, तो सबसे पहले, अभी हमने क्या सीखा, simple language में बोलूँ, तो हमने सीखा double column के अंदर, हम contra entry भी दे होते हैं, जिसके अंदर bank और cash affected, दोनों एक साथ होता है, same amount से, और इसके पैसे business से बाहर नहीं जाते हैं, और इसको हम किस तरीके से करेंगे, नहीं करेंगे, वो laser में देख लेंगा भी, मैंने इसलिए entry number 1, 2, 3, 4, और 5, 6, 7, 8 लिखा हैं हाँ पर, क्योंकि हमें पता चल ज laser, cash book के अंदर cash से posting करेंगा, यह कि करके मैं बताऊँगा, ध्यान से देखना है, पहले मैं sequence से ही चलूँगा, यानि date के column में मैं लिख रहा हूँ, entry number 1, cash withdrawn rupees 200 from bank, हमेरा सोचने का तरीका यह होगा, हमने पहले single column किया है, single column में कौन सा column था cash, तो हम पहले cash के बारे में सोचना स्टार्ट करेंगे, और फिर सोचना स्टार्ट करेंगे, जो cash पे impacted होगा, उसको हम सो करेंगे, फिर bank वाले impact के बारे में सोचेंगे, तो अगर मैंने cash withdrawn किया 200 रुपे from bank से, तो bank मेरा cash पे क्या फरक पड़ा, यहां भी लिखा हुआ है, मैंने, और bank क्या हुआ, cash हमारा plus होगा हो जाता है, और credit से हमारा minus होता है, cash हमारा plus होगा, तो यानि, हमारे पास दो qolum May $ cash, bank parameter, तो जो मैं बोल रहा हु, cash plus होगा, वो कौन से qolum की बात कर रहा हूं? है cash column की बात कर रहा हूं तो मैं cash column में plus करूं तो यानि मुझे इधर लिखना पड़ेगा और मुझे यहां पर लिखना पड़ेगा 200 रुपए लेकिन 200 रुपए plus हो रहा है किसकी वजह से bank के वजह से यानि अगर cash column को plus करना है तो हमें bank word का इस्तेमाल करना पड़ेगा क्योंकि cash हमारा आया है 200 रुपए कहां से आया bank से इसका मतलब यह है cash के बारे में सोच लिए contract में तो दोनों के बारे में सोचना होता है अब bank के बारे में सोचते बैंक क्या ओरा minus तो bank column minus करना है bank column minus किससे होगा credit side से तो मुझे यहां bank column को minus कर देता हूं minus कितने से same 200 रुपए से minus होगा bank और by bank क्यों minus हुआ क्योंकि मैंने cash निकाल लिया और entry number one यह दोनों first entry का ही example है इस entry को बोलते हैं contra entry तो इसको contra entry बोला गया तो जो लेफ वाले कॉलम है यहां पे C word लिखेंगे C word री-पर्जेंट कर रहा है कि यह हमारा contra entry है यह वाले कॉलम में ठीक है तो अब मुझे पता चाल जाएगा contra मतलब यह simple नहीं है यह बाले business से पैसे बाहर नहीं गए और कहीं न कहीं हमारा buy side में भी होगा तो यह आ गया second entry cash withdrawn from bank रुपी office use 300 रुपे 300 रुपे bank से निकाल लिए फिर से cash plus होगा cash plus होगा तो किस side लिखें two और cash plus क्यों होगा क्योंकि bank से पैसा कितने 300 रुपे और bank पे भी फरक पड़ेगा दोनों पार्ट सोचना है अबको bank minus होगा तो buy side में लिखेंगे buy cash और कितने से minus second entry अब यह contra entry है तो मुझे इसके आगे see word represent करना पड़ेगा ठीक है चलो third entry third entry में check and cash check and cash का मतलब ही होता है पैसे bank से निकाल लेना again मेरा cash plus है और bank cash plus है तो इधर से cash column को plus करो और क्यों plus है क्योंकि bank से पैसा आ रहा है कितने पैसे से हमारा six hundred से और bank minus है तो buy side में cash के नाम से और bank में से minus हो जाएगा हमारा और यह entry हमारा third और इसके लिए मैंने लगा दिया see word का सवाज में आ रहा है अगला point है हमारा close a bank account क्या bank account close करेंगे तो मेरे cash पर फरक पड़ेगा इस प्लस हो जाएगा और bank क्या हो जाएगा cash को plus करना है तो होगे bank column cash plus करना है तो किस साइड से सोचे टू में या बाई में टू साइड में लिखूंगा और टू साइड में मैं फिर से क्या वर्ड इस्तेमाल करूंगा bank fourth entry और amount है मेरा 400 और क्या हमारा bank का balance खतम हो गया minus हुआ तो by side में लिखना पड़ेगा by side में मैंने 400 तो लिख दिया लेकिन क्यों minus हुआ reason बताओ क्योंकि मैंने वहां से cash से पैसे निकाल लिया है contra entry है c लगा दिया मैंने ठीक है अगले point पे देखें fifth point fifth point पे क्या impacted है हमारा cash minus हो रहा है और bank पहले हम cash के बारे में सोचेंगे cash minus यानि cash column minus और cash column minus इधर से होगा इधर से होगा ना और minus करते हैं चलो cash column में minus करें तो यहां लिखते हैं amount कितने 500 रुपे क्यों भाई cash minus हो गया क्योंकि bank में by bank और पांचवी entry कैस के बारे में सोच लिया दूसरा impact bank पे आएगा bank क्या होगा प्लस हो जाएगा तो bank plus यानि bank column प्लस बैंक कॉलम प्लस टू से अब आई से टू से तो टू साइड से मेरा bank क्यों प्लस हुआ क्योंकि bank में cash चला गया 500 रुपे और इसके आगे भी क्या word लगेंगे स्कॉंट्रा एंट्री ठीक है सिक्सेंट्री कैस डिपोजिट इंटू बैंक अगेन मेरा कैस का बैलेंस माइनस हो गया और बैंक का प्लस हो गया मैं पहले कैस के बारे में सोच रहा हूं क्योंकि एक रूल बना लेते हैं अपना कि हमने कैस कॉलम के तो पहले कैस अगर माइनस होगा तो कैस पर ही पहले सोचेंगा बाद में दूसरे पॉइंट बैंक पे लिए ठीक है इससे क्या होगा हमें कंफ्यूज नहीं हो ना तो मैं पहले कैस के बारे में सोचूँगा तो इस एंट्री में कैस हमारा माइनस हो रहा है तो मुझे लिखना पड़ेगा तो by side में मैं लिखूंगा by bank और bank से लेकिन किस column है bank column में लिखने क्या 300 cash column में अगर मैं bank column में bank ही लिखूंगा तो bank minus हो गया क्यों हो गया bank से अरे ये क्या हुआ bank minus bank से कैसे हो गया समझ में तो नहीं आएगा इस से तो कैस माइनस हो गया राम के पास पैसे गया होंगे तो अकाउंट थो अपने आप में आप बोलता एक तरीके सारण अगर अंडेस्टेंड करते हो तो समझ में आ रहा है सबकुछ क्या हो रहा है कि हमारा वो कॉंट्रा इंटरी नहीं था हमारा राम को पिमिंट देना लेकिन हमें समझ तो आ रहा है ने कि बाए में क्या और नहीं हो रहा है फिफ्ट के बाद यह हमारा सिक्स था और ऐसे ही हमारा टू कैस्ट करके कहा जाएगा बैंक में इस एंट्री मैं एक्जाम्पल ले रहा हूँ आपका ऐसा कोश्चन कभी भी नहीं होगा मस सोचना के एक कोश्चन बनाएगा जिसमें सारी कॉंट्रा इंट्री होगा और हम कर देंगा नहीं वो मिक्स करके देगा वो हम तो सीख रहे हैं एक दो मिल गया तो मिल गया कोश्चन के अंदर नह कैश माइनस हो रहा है पहले किसके बारे में सोचें कैश माइनस हो रहा है चलो माइनस करते हैं कित से सो रुपैस है और बाय बैंक और टू साइड में भी आ जाएगा टू और बैंक में है सो रुपै और यह सेवन एंट्यर यह भी कांट्रा और यह भी आ जाए पैंस वाली एंट्य विव्ट्यर कांट्र लास्ट वाली एंट्यर अंतल पो क्रुपिस से हैं हमारा नहां ए जाएग और बोन सतता है जारा तकर लेकिन आप जो टोटलिंग करो गए वो उसके साथ करना है ताकि पता चल जाए दोनों में इधर कहीं जादा है और उधर कम है बैंक में बैंक में उधर जादा है है ना तो यह एक्जामपल ऐसा बन गया जहां पर आपको बैलेंस सीडीबेड़्चे चैजगा टो में भी देखने को मिल जाएगा तो इसका टोटल करें तो यह टोटल पंद्रा सो यह टोटल ज्यादा एसलिए इधर ही टोटल लिखेंगे पंद्रा सो पंद्रा सो में से हम क्या करें आपका-900 tranqu Owens कर देते-न तो बाले यह लेकिन इधर बैंक का कितना है है तो इधर का टो टोटल ज़्वा है तो फंदरा सो लिखोंगा और इधर लिखोंगा पंदरा सो अब इधर निकलेगा balance cd गो कि गे फैलन्स एडि और यहागै हमारा छेИसल बैलनेंश कि कि अ इस side balancing figure निकलने का मतलब है बच्चा हुआ पैसा नहीं है ज़्यादा निकाल लिया है यानि यह negative balance आ गया है तो हम negative वाले को बोलते हैं bank overdraft तो हम question जब देखेंगे bank overdraft का तो भी करेंगे तो अभी हमने क्या देखा two column cash book में contra entry और इसको कैसे post किया जाए laser के अंदर laser में लिखने को हम बोलते है laser में posting करना और इस account को बोलते है cash book भी बोल दो चाहे हम laser के नाम से भी जानते हैं तो मैंने इसमें पोस्टिंग कर अब फटा फट से note करिए फिर हम book का question देखेंगे देखें आपके book में question number है six question number six में last class में हमने देखा था balance BD सीखा था last class में balance BD का मतलब क्या होता है वो balance जो पिछले मंद से इस महने लाया गया उसको किस नाम से जानते balance BD और balance BD हमेशा दो नाम से जाना जाता है या cash in hand या opening balance और इसका date हमेशा मंत का starting होगा तो यहाँ पर इस question में cash in hand और cash at bank बोल रहा है एक मार्च का तो यह balance BD है balance BD किसका है cash का भी है और bank का भी है तो हम इस side में two balance BD लिखेंगे और date हमारा एक तीन दोहजार उन्निस और balance BD cash के लिए भी यह bank के लिए तो हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे के cash के लिए balance BD अलग और bank के लिए balance BD अलग दोनों एक ही balance BD से indicate हो जाएगा के दोनों का opening balance यह है तो cash के लिए बारा हजार सास सो पचास रुपए है और cash के लिए 70 2,000 first entry में देखो किसी को doubt समझ में आए balance BD two column में था balance BD मैंने लिख दिया अगले point पे चलते हैं receive from Asha cash 1200 रुपए and check 32 रुपए discount 400 रुपए इस पर भी काफी बच्चों को doubt होता है तो उससे related मैं points यहां पर बताता हूं काफी बच्चों को इस पर आउट रहता है पहले हम देख लेते हैं इसका क्या point है कि कुश्चन में क्या कहता है ध्यान से देखना बोर्ट पे कि point number one last तक पूछोगे इसलिए noting कोई भी ना करें अभी फिलाल पहले board पे समझ लो मैंने बोला amount due rupees 1000 and discount 100 एक और sentence मैं लिखने जा रहा हूं amount paid यहां पर discount allowed कर देता हूं allowed कर देता हूं 100 रुपे मैंने लिखा amount receive rupees 1000 and discount allowed 100 सोचने को तो कुछ भी नहीं entry में लेकिन गलत करते हैं बच्चे इसमें और बार-बार फूचते हैं सर वो वालत समझ में नहीं आता कि किस तरीके से करा जाए मैं अगर यहां पर देखूं तो दोनो sentences में amount due 1000 और 1000 इन दोनों में फरक क्या है इन दोनों में फरक यही है कि यहां पर 1000 रुपे बाकी था और 100 रुपे का discount allowed का मतलब जब मैं पैसे receive करूँगा तभी तो मैं discount दूँगा किसी को तो यहां पर पैसे receive हो रहा है और discount भी दे रहा हूँ तो इसका मतलब यहां पर पैसे अगर मैं receive की बात करूँ तो यहां पर जो cash मैंने receive किया है वो 800 रुपे receive किया है सॉरी 900 रुपे का discount है तो लेकिन इस वाले point में बोला amount receive 1000 रुपे कर लिया है इसके अलाबा discount दिया है मैंने 100 यानि यहां पर मुझे पार्टी से लेना था 1100 और इस वाले में पार्टी से total कितना लेना है 1000 रुपे तो दोनों में difference पता चला देखने में लगता है discount allowed यहां भी है discount allowed यहां भी है इसमें तो minus नहीं किया क्यों नहीं किया भाई minus इसमें क्योंकि यहां पर receive word है आप 1000 रुपे receive कर चुके हो तो discount कट गया होगा इसके अंदर आपने receive नहीं किया तो discount नहीं कटा होगा सेम ऐसे payment पे भी हो सकता है payment पे क्या हो सकता है मेरा amount due on rahul rupees 1000 and discount receive discount receive 100 अब discount receive कब किया जाता है बताओ जब मैं किसी को पैसा दूंगा तो वो मुझे थोड़े discount देगा तो यहां पर understandable है कि राहूल को पैसे देने होंगे और discount मिला होगा राहूल को देने कितने थे 1000 और discount कितना दिया यहां पर entry किस से होगा लेकिन सेम अगर यहां पर फोर्थ एंट्री लिख दूंग to rahul rupees 1000 and discount receive rupees sentence बिल्कुल सेम देखने में लग रहा है यहां का मतलब है कि राहूल को 1000 दे दिया और उसने मुझे discount भी दे दिया तो यहां entry किस से होगा अब बात करते हैं पैसे receive, receive किया तो two side में आएगा अगर राहूल से मिला है तो two rahul लिखूंगा पहले वाले case में 900 रुपे लिखूंगा और दूसरे वाले case में 1000, cash में मिला है तो किस column में लिखेंगे cash column में, debit में यहां पर payment है तो payment का मतलब buy side में जाएगा पहले वाले entry के हिसाफ से तो 900 लिखूंगा क्योंकि discount minus करना बाकी है और fourth वाली जो मैंने entry लिखा है इसके अंदर 900 नहीं लिखेंगे उसमें पहले से minus करावा है तो यह काफी बच्चों का confusion होता है और confuse हो रहे हो, समझ नहीं आ रहा है यह नहीं, यह normal है, हो जाते है लेकिन एक बार आपको समझ में आ जाए, यहां पे क्यों minus है, क्योंकि यहां पे paid है तो जहां पे received और paid आ जाए, और question में discount भी दे दे, तो discount मेरे किसी काम का नहीं है लेकिन जहां पे amount due आ जाए, या full settlement word आ जाए, ऐसे situation में हमें minus करके तब final amount निकालना पड़ेगा चाहे paid हो, चाहे receive हो, ठीक है, clear अब इसमें देखते हैं, चार तारिक के entry देखते हैं, समझ में आता है नहीं आता receive आशा 1200 रुपए, receive हो चुका है 1200 and check 32, और 32 चेक भी receive किया है, अब allowed discount 400, अब समस्या यह है, 400 में 32 से minus करूँ या 400 में 1200 से minus करूँ, या 400 minus हो चुका है पहले ही तो अब 400 को तो कोई roll नहीं है, receive किया किस से किया, आसा से किया है, तो यहाँ पे 4 तारिक में 2 और 1200, अब समस्या यह है, सर आपने check जो receive किया, इसने जमान नहीं करवाया, ऐसा कहां बोला है नहीं बोला, चलो check करते हैं, क्या आगे यह check जमान करवाया है, नहीं, पूरे question में कहीं नहीं बोला तो यहाँ पे assumption है, दो assumption हो सकते हैं, पहला assumption हो सकता है, कि जो उससे check receive किया, वो जमा करवा चुके हैं, नोट देना पड़ेगा दूसरा assumption यह हो सकता है, जो check receive किया, जमा ही नहीं करवाया तो हमें क्या मानना है, हमें मानना है, जब कहीं आगे तक entry के बारे में नहीं बताया तो हम assumption ले रहे हैं, कि यह check bank में जमा हो चुका है और नीचे नोट भी लिखेंगा है, we assume that check receive from ASA deposit into bank, bank में जमा हो गया है ठेक है, clear, चलिए, इसके बाद paid salary staff by check साथ को क्या, हाँ, अगर आगे बोलता है deposit किया है, तब तो यह entry नहीं करेंगे, अगली वाली entry को करेंगे check in hand से अभी doubt आया एक मेरे पास, कि अगर इसको जो check receive किया है, आगे तीसरी, चौती, पांचवी, छटी किसी entry में बोल दे के आसा check deposit into bank, तो यह 32 मेरे किसी काम का नहीं है, और अगर पांचवी entry में बोल रहा है, तो पांचवी entry में लिखेंगे check in hand और फिर करेंगे, उसकी general entry भी करनी पड़ती है, पर अभी general entry बाद में देखेंगे, अब पहले step by step चलेंगे है, paid salary to staff by check, तो salary paid किया तो सबसे पहले कौन से column पे आए गई है, bank, column का मतलब bank में और buy side में, तो buy side में तारिक क्या है, साथ तीन, buy, स्टाफ को salary दिया है और amount पच्छेस अजार छेस सो, समझ में आए, आगले point के तरफ चलते हैं, आगले point में क्या कहता है, विड्राउन cash from bank for, नहीं, विड्राउन bank, cash from bank for office use, ये contra entry है, क्योंकि bank से पैसा निकाला गया है, तो bank minus हो रहा होगा, cash plus हो रहा होगा, पहले cash के बारे में सोचेंगे, तो अगर मैं पहले cash के बारे में सोचूँ, तो cash मेरा plus होगा, और to bank, और bank के नाम से cash में amount, date, क्या एक और entry करने की जुरूरत है, bank minus होगा, by cash, और bank column से, और ये है contra entry, और date, ठेक है clear, अगली entry के तरफ चले, तो interest paid by bank, on bank balance, अब समझते हैं, पहले interest paid, भाई, bank भी आज क्यों दे रहा है, जब bank में हम अपना balance रखते हैं, balance छोड़ देते हैं, जब bank में, तो bank वाले क्या करते हैं, देखें, आपके book में question number है, six, question number six में, last class में हमने देखा था, balance BD सीखा था, last से last class में, balance BD का मतलब क्या होता है, वो balance जो पिछले मंद से, इस मेहने लाया गया, उसको किस नाम से जानते हैं, balance BD, और balance BD हमेशा दो नाम से जाना जाता है, या cash in hand, या opening balance, और इसका date हमेशा मंद का starting होगा, balance BD है, balance BD किसका है, cash का भी है और bank का भी है, तो हम इस side में two balance BD लिखेंगे, और date हमारा एक तीन, 2019, और balance BD cash के लिए भी है, bank के लिए, तो हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे, कि cash के लिए balance BD अलग और bank के लिए balance BD अलग, दोनों एक ही balance BD से indicate हो जाएगा, कि दोनों का opening balance ये है, तो cash के लिए 12,750 रुपए है, और cash के लिए 70,000, first entry में देखो, किसी को doubt, समझ में आए balance BD, two column में था balance BD मैंने लिख दिया, अगले point पे चलते हैं, receive from ASHA cash 1200 रुपए, and check 32 रुपए, discount 400 रुपए, इस पे भी काफी बच्चों को doubt होता है, तो उससे related मैं points यहाँ पे बताता हूँ, काफी बच्चों को इस पे भी doubt रहता है, पहले हम देख लेते हैं, इसका क्या point है, question में क्या कहता है, ध्यान से देखना board पे, point number one, last तक पूछोगे, इसलिए noting कोई भी ना करें, अभी फिलाल पहले board पे समझ लो, मैंने बोला, amount due, rupees, 1000, and discount, one hundred, एक और sentence मैं लिखने जा रहा हूं, amount paid, यहाँ पे discount allowed कर देता हूं, allowed कर देता हूं, 100 रुपे, मैंने लिखा amount receive, rupees 1000, and discount, and discount, allowed, 100, सोचने को तो कुछ भी नहीं एंट्री में, लेकिन गलत करते हैं बच्चे इसमें, और बार बार पूछने सर, वो वाला समझ में नहीं आता कि किस तरीके से करा जाएं, मैं अगर यहाँ पे देखूं, तो दोनों सेंटेंसिस में, amount due 1000 और 1000, इन दोनों में फरक क्या है, इन दोनों में फरक यही है, कि यहाँ पे 1000 रुपे बाकी था, और 100 रुपे का discount allowed किया, discount allowed का मतलब, जब मैं पैसे receive करूँगा, तभी तो मैं discount दूँगा किसी को, तो यहाँ पे पैसे receive हो रहा है, और discount भी दे रहा हूँ, तो इसका मतलब यहाँ पे पैसे, अगर मैं receive की बात करूँ, तो यहाँ पे जो cash मैंने receive किया है वो 800 रुपे receive किया है सॉरी 900 100 रुपे का discount है तो लेकिन इस वाले point पे बोला amount receive 1000 and discount allowed 100 देखने में बिल्कुल same लगता है यहाँ पे sentence में हमने cash receive 1000 रुपे कर लिया है इसके अलाबा discount दिया है मैंने 100 यानि यहाँ पे मुझे party से लेना था 1100 और इस वाले में party से total कितना लेना है 1000 रुपे तो दोनों में difference पता चला देखने में लगता है discount allowed यहाँ भी है discount allowed यहाँ भी है इसमें तो minus कर दिया इसमें तो minus नहीं किया क्यों नहीं किया भाई minus इसमें क्योंकि यहाँ पे receive word है आप 1000 रुपे receive कर चुके हो तो discount cut गया होगा इसके अंदर आपने receive नहीं किया तो discount नहीं कटा होगा सेम ऐसे payment पे भी हो सकता है payment पे क्या हो सकता है मेरा amount due on Rahul rupees 1000 and discount receive discount receive 100 अब discount receive कब किया जाता है बताओ जब मैं किसी को पैसा दूँगा तो वो मुझे थोड़े discount देगा तो यहाँ पे understandable है कि राहूल को पैसे देने होंगे और discount मिला होगा राहूल को देने कितने थे 1000 और discount कितना दिया यहाँ पे entry किस से होगा लेकिन सेम अगर यहाँ पे 4th entry लिख दूँ paid to राहूल rupees 1000 and discount receive rupees sentence बिलकुल सेम देखने में लग रहा है यहाँ का मतलब है कि राहूल को 1000 दे दिये और उसने मुझे discount भी दे दिया तो यहाँ entry किस से होगा अब बात करते हैं पैसे receive receive किया तो two side में आएगा अगर राहूल से मिला है तो two राहूल लिखूँगा पहले वाले case में 900 रुपे लिखूँगा और दूसरे वाले case में 1000 cash में मिला है तो किस column में लिखेंगे cash column में debit में यहाँ पे payment है तो payment का मतलब by side में जाएगा पहले वाले entry के हिसाफ से तो 900 लिखूँगा क्योंकि discount minus करना बाकी है और fourth वाली जो मैंने entry लिखा है इसके अंदर 900 नहीं लिखेंगे उसमें पहले से minus करा हुआ तो यह काफी बच्चों को confusion होता है और confused हो रहे हो समझ नहीं आ रहा है यह नहीं यह normal है हो जाते हैं लेकिन एक बार आपको समझ में आ जाए यहाँ पे क्यों minus है क्योंकि यहाँ पे paid है तो जहाँ पे received और paid आ जाए और question में discount भी दे दे तो discount मेरे किसी काम का नहीं है लेकिन जहाँ पे amount due आ जाए या full settlement word आ जाए ऐसे situation में हमें minus करके तब final amount निकालना पड़ेगा चाहे paid हो चाहे receive हो ठीक है clear अब इसमें देखते है चार तारिक केंट्री देखते है समझ में आता है नहीं आता receive आशा 1200 रुपए receive हो चुका है 1200 और चेक 32 और 32 चेक भी receive किया है अब allowed discount 400 अब समस्या यह है 400 में 32 से minus करूँ या 400 में 1200 से minus करूँ या 400 minus हो चुका है पहले ही तो अब 400 को तो कोई रोल नहीं है receive किया किस से किया आसा से किया है तो यहाँ पे 4 तारिक में 2 और 1200 अब समस्या यह है सर आपने चेक जो receive किया इसने जमान नहीं करवाया ऐसा कहां बोला है नहीं बोला चलो चेक करते हैं क्या आगे यह चेक जमान करवाया है नहीं पूरे question में कहीं नहीं बोला तो यहाँ पे assumption है दो assumption हो सकते हैं पहला assumption हो सकता है जो उसे check receive किया वो जमा करवा चुके है नोट देना पड़ेगा दूसरा assumption यह हो सकता है जो check receive किया जमा ही नहीं करवाया तो हमें क्या मानना है हमें मानना है जब कहीं आगे तक entry के बारे में नहीं बताया तो हम assumption ले रहे हैं यह check bank में जमा हो चुका है और नीचे note भी लिखें है we assume that check receive from ASA deposit into bank bank में जमा हो गया है ठीक है clear चलिए इसके बाद paid salary staff by check साथ को क्या हाँ अगर आगे बोलता है deposit किया है तब तो यह entry नहीं करेंगे अगली वाली entry को करेंगे check in hand से अभी doubt आया एक मेरे पास कि अगर इसको जो check receive किया है आगे तीसरी, चौती, पाँचवी, छटी किसी entry में बोल दे के ASA check deposit into bank तो यह 32 मेरे किसी काम का नहीं है और अगर पाँचवी entry में बोल रहा है तो पाँचवी entry में लिखेंगे check in hand और फिर करेंगे, उसकी general entry भी करनी पड़ती है पर अभी general entry बाद में देखेंगे तो अब पहले step by step चलेंगे है paid salary to staff by check तो salary paid किया है तो सबसे पहले कौन से column पे आएगा यह bank, column का मतलब bank में और buy side में तो buy side में तारीक क्या है by staff को salary दिया है और amount 25,600 समझ मैं है आगले point के तरफ चलते है आगले point में क्या कहता है withdrawn cash from bank नहीं, withdrawn bank cash from bank for office use यह contra entry है क्योंकि bank से पैसा निकाला गया है तो bank minus हो रहा होगा cash plus हो रहा होगा, पहले cash के बारे में सोचेंगे तो अगर मैं पहले cash के बारे में सोचूं तो cash मेरा plus होगा और two bank और bank के नाम से cash में amount date क्या एक और entry करने की जुरुत है bank minus होगा by cash और bank कॉलम से और यह है contra entry और date ठेक है clear? अगली entry के तरफ चले तो interest paid by bank on bank balance अब समझते हैं पहले interest paid भाई bank भी आज क्यूं दे रहा है? जब bank में हम अपना balance रखते हैं balance छोड़ देते हैं जब bank में तो bank वाले क्या करते हैं? उस balance पे हर तीन मेहने बाद भ्यास दे देता है जब मैं भी पैसे bank में जमा करता हूँ तो दो-तीन मेहने बाद मैं passbook को check करता हूँ मैं जाके तो चेक करता हूँ तो मेरे समझ नहीं आता है ये पैसे आए कहां से फिर सोचते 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 फिर पता करते करते जब bank में जाएंगे तो बोलेगा रहे आपने पैसे जमा करे थे उस पे इंटरस मिले है RBI के रूल के इसाब से अगर किसी bank account में saving account में अगर कोई पैसा रखा है तो हर तीन महिने बाद उस पैसे पे उसको ब्याज दो 3.5% minimum है maximum आप जितना दे दो bank वाले तो अगर मैंने एक लाख रुपे रखा है तो मान लो मेरे bank के अंदर 2000 रुपे आ गया ब्याज का तो bank मेरा balance क्या होगा बढ़ जाएगा तो इसको दो words से लिखा जा सकता है इसको हम कैसे कैसे हम बता सकते हैं इसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि interest receive from bank तो मुझे एक बात बता दो simple सा जब bank से ब्याज मिलेगा तो bank का manager आपके घर पे आता है कभी नहीं आता वो आपके bank account में डाल देता है वो आपके bank account वाला कोई officer घर पे नहीं आए जी ब्याज आए ब्याज ले लो वो आपके account में आ जाएगा या फिर मैं दूसरा बोल सकता हूं interest और बैंक में जब पैसे आते हैं न तो बोलते हैं credit इंट्रस्ट क्रेडिट इंटू बैंक बैंक में पैसे interest के credit हो गये मतलब बैंक में पैसे यहाँ पे credit का मतलब plus है हम जब bank reconciliation statement देखेंगे तो वहाँ पर बड़े detail में इसी की बात करेंगे कि interest credit का कैसे ही स्नमाल हुआ तो बैंक में interest क्या हो गया credit हो गया और credit का मतलब मेरे bank में बयाज आ गया है तो जब bank में बयाज आएगा तो cash पे थोड़ी फरख पड़ रहा है मेरे फरक तब पड़ता नै बैंक में Bяж आया और मैंने Bяж निकाल लिया bank में बयाज आ tools यह contra entry है या नहीं है नहीं है मुझे करना चाहिए बैंको प्लस और बैंको प्लस क्यों हुआ 1200 डेटेड समझ मैं आई ये दुबारा सेंटेंस पढ़ दूँ मैं कहता है कि इंट्रस पेड बाई बैंक बैंक ने दिये हैं on bank balance तो बैंक ने दिये होंगे तो कहां मेरे घर पे या बैंक में बैंक बैंक का balance बढ़ा दिया ठीक है अगला पॉइंट कहता है पेड मुहन एंड कंपनी बाई चेक एंडिस्काउंट 100 रुपीज पेड पर्चेस पर्चेस फरनीचर इन कैस 16,500 तो फरनीचर खरीदा है कैस में तो impact कौन से column पर आएगा cash column बाई में या टू में बाई बाई फरनीचर 16,000 और dated 16 ठीक है अगली entry देखते हैं आपको अभी मैंने discount समझा है आप बताना मुझे पेड मोहन बाई चेक discount 100 रुपीज 10,900 मैं discount minus करूं या नहीं करूं नहीं करेंगे क्योंकि paid और discount minus करके है वो तो यहाँ पे मैंने मोहन को paid किया है और paid मोहन in company check discount receive 100 तो मोहन को paid किया है न तो paid होगा तो buy side से buy मोहन 10,900 किस date पे यहाँ तक समझ में आया अगली entry के दरब चलते हैं पेज पलट लेते हैं proprietor withdrawn from office for personal use मालिक ने क्या करा business में से पैसा निकाल लिया और अपने personal काम के लिए कहां से निकाला इसने business में से तो personal काम के लिए निकाला तो business से पैसे बाहर चले गया या business में ही है बाहर तो यह contra entry नहीं है इसमें सिर्फ क्या हुआ हमारा cash कम हो गया लेकिन drawing के नाम से तो by drawing 11,000 dated ठीक है यह contra नहीं है याद रखना यहाँ पे withdrawn word आता है तो बच्चे सोचते हैं withdrawn, withdrawn तो बताये था contra तो कर दो contra ऐसा नहीं है वहाँ पे सोचना पड़ेगा business से बाहर गया या नहीं गया पैसा ये भी देखना पड़ेगा अगले point के तरफ चलें sold goods to manoj cash manoj को मैंने cash में समान बेचा है तो cash तो मिल गया मुझे तो मैं लिखूंगा two sales cash में sales है manoj से हुआ तो क्या है cash में तो है और dated अगली entry कहता है ये deposit office cash into bank 12,200 जो office में पैसा पड़ा था bank में जमा कर दिये क्या ये contra entry है हाँ जी ये contra entry है तो bank में जो जमा कर रहे हैं तो सबसे पहले cash के बारे में सोचने cash क्या हो रहा होगा buy side में लिखे buy cash oh sorry bank और cash को minus कर दे 21,000 date 31 और two bank हाँ cash आएगा बिल्कुल ठीक cash आएगा cash आजाएगा bank में इसके आगे contra entry यहां तक समझ वाया है सारे entry कर चुके हैं आप सिर्फ क्या करना है totaling totaling में भी एक आज new point सीखेंगे हम totaling जब हमने किया totaling के अंदर हमने देखा कि यह total है और इस side यह total है total में यह side cash का ज़्यादा है इधर कम है तो यह side पहले total कर लेते हैं तो बारा साथ सो पचास और यह total आगे मेरा पचास शे सो पचास यह आगे मेरा cash का total अब हमें इसमें से क्या करना है यही total यहां लिखना है minus कर देंगे तो minus कर देते हैं हम इसमें से तो यह आगे हमारा तेरा सो पचास यह answer है हमारा by balance और balancing figure और यह date रहेगा 31 minus कर दिया मैंने पहले total किया ऐसे bank को चेक करते हैं अंदाजा लगाते है bank मुझे अभी भी इधर ही ज़्यादा लग रहा है तो bank ज़्यादा है हमारा तो इसका total आएगा हमारा 96900 98000 98000 इसमें से माइनस कर दे 25600 21900 और माइनस 10900 तो यह आगे हमारा 13 98 49600 यह आगया 49600 अब देखो बैलेंस को क्या करते हैं अब इस बैलेंस का मतलब है लास्ट का बैलेंस बचा हुआ है हमें अपने काम को थोड़ा सा एक्सेंड करके रखना है एक्सेंड का मतलब इस बैलेंस को एक दिन आगे ले जाना है एक दिन आगे जैसा ही ले जाऊँगा इस बैलेंस को मंत खतम हो जाएगा मंत खतम ही होते ही मेरा next month का क्या बन जाएगा opening balance और opening balance कि दर से सुरूव होता है तू से तो मैं इसे एक दिन आगे ले जाओंगा हमेशा तो एक दिन आगे मतलब एक चार को और यहां लिखोंगा टू गुड़ इवनिंग प्यारे बच्चों कैसे आप सब अभी तक cashbook में हमने format देख लिया है अब एक हम मैं practical questions करतके दिखा हूँ आपको और उसके बाद तो भी continue देखेंगे new concept practical problem एक questions है मैं कोशिस करूँ है साथ मैं display होगा आपके और questions है आपका prepare two column cashbook bimal lucknow from the following transaction अच्छा है अच्छा है देखते हैं इसके अंदर कैसे करेंगे two column cashbook के अंदर क्याता है 2019 first June की transaction दे रखी है cash का balance देता है तो आपको पता है first June 2019 first June मैं ऐसा करता हूँ यहां 2019 लिख देता हूँ इससे पता चलता है कि सारा transaction 2019 का है और first June एक जून एक साथ cash balance ठीक है cash balance के लिए इधर two से start करेंगे है न और इसके लिए कह लगाएंगे two balance balance BD brought down और balance BD दे रखा है हमें 5000 रुपे cash का second June फिर से first June को bank का भी balance है तो हमें न दो बार balance BD लिखने की जरूरत नहीं है हम एक बार में ही balance BD से काम चला सकते हैं तो one seven five double zero चीक है cash receive from sale of और cash receive care from sale of personal assets deposit from bank account कहता है कि मैंने एक अपना घर का समान बेचा personal assets जो मेरा था जैसे मान लेजिए मेरा personal assets जो भी हो सकता मेरा mobile phone अगर मेरा personal उसको बेचा और पैसे मैं business में लिए जाया तो पांच जुन को पांच तारिक की बात कर रहा ही है और कहता है कि cash receive from sale of personal assets cash receive हुआ और assets deposit in the firm bank और bank में आ गया तो इसका मतलब मैं बताओं तो business के अंदर पैसा extra अपने घर से लिए आया है तो उसको two capital लिखेंगे two capital ध्यान से देखेगा और bank में आ जाएगा हमारे 5000 5000 ठीक है bank में क्या जाएगा हमारे 5000 समझाए ये आपको बात कि अगर मैं cash receive करूँ और bank में भेजूँगा तो आ जाएगा हमारा 5000 मैं एक पर explain भी कर देता हूँ देखो मानलो suppose करो ये आप हो है और ये business है और एक आपका machinery इस machinery को आपने क्या करा बेचा sold किया और ये पैसे आपके पास आए और आप पैसे business के bank account में जमा तरवा रहे हो तो एक तरीके से business का bank का balance बढ़ा और आप business में पैसे लगा रहे हो तो इसका मतलब हुआ कि आपने अपने घर से पैसे लगाए तो capital ही तो होगा आप definition याद करो second chapter की ठीक है ना तो इसलिए capital लिखा है 6 जून को check receive as advance against sale paid into the bank check receive भी किया छे तारिक को और bank में भी जमा कर दिया और क्यों किया advance receive advance लिख देते हैं या हम लिख देते हैं advance और bracket में लिख देते हैं sale sale के लिए advance income है कितने रुपे इसके लिए 50,000 रुपे मिला है और पैसा कहा चेक और bank में जमा भी हो गया याद होगा आपको जब bank में जमा नहीं होता तो हम उसके लिए check in hand करते हैं 200 रुपे अब यहां बड़ी समस्या होती है बच्चों को मैंने कहा कि paid कर दिया मैंने मैंने paid कर दिया किसको paid कर दिया मैंने sbos को sbos को मैंने paid कर दिया और paid कितना करा 12,500 अब बच्चों को कहना होता है sir इसमें से क्या discount जो 500 रुपे है वो minus करने है या फिर minus करके है देखो जब paid word आ गया ना आपके पास paid इसका मतलब already adjusted है minus हो चुका है ठीक है इसका मतलब already minus हो चुका है तो मैंने sbos को paid किया अब किस चीज का payment है उससे लेना देना नहीं है तो सिर्फ मैं लिकूं अब आए s और discount की कोई entry नहीं करेंगे 12,500 रुपे है और तारिक है 7 जून साथ छे नौ जून की बात करें तो नौ जून को हुआ कि paid wages in cash तो बताइए paid wages किया तो इधर से ही तो जाएगा नौ जून नौ छे को मैंने यहाँ 7 लगा दिया जुलाई यह 6 होगा ठीक है वो by mistake लगा दिया कोई बात न तो by क्या paid किया इसने वेजेज वेजेज पेड किया कितने का तीन हजार रोपे का cash में तो cash column में receive a check from A.Mukharji अब थोड़ा सा साबधान हो जाओ A.Mukharji से check receive किया question में check करो के जो check है यह जमा हुआ यह नहीं हुआ आगे तक कहीं कुछ नहीं बोला drawn from bank paid salary कुछ भी नहीं बोला गया पीछे देखते हैं और इसमें continue में बोला गया है and sent into bank bank में उसी time भेज भी दिया गया question में देखो अच्छी बात है बता दिया आपको नहीं तो हमें check in hand करना पड़ता है तो टू मुखरजी टू मुखरजी ठीक है और टू मुखरजी और यह चला गया हमारे कहा amount दे रखा है हमें 6000 और यह आगया bank में समझे बात को आप मुखरजी से मुझे check मिला और bank में उसी time जमा करा दिया इसलिए टू मुखरजी अगर हम बाद में जमा करवाते तो किस नाम से होता चेक इन हैंड के नाम से होता है ना चलिए आगे देखते हैं 21 जून को कहता है drawn from bank 21 जून को drawn from bank अब भाई यह एक cash book है और यह एक bank है तो अगर bank से मैं निकाल लूँगा तो cash book plus होगा और bank minus होगा तो contra entry होगी है ना drawn from bank तो मैं two सबसे पहले तो cash plus होगा तो two bank लिखके और मैं cash column में लिखूंगा कितने रुपे 5000 और इसके आगे c word लगाया जाएगा और तारीक है 21 जून दूसरी entry buy में भी करना पड़ेगा buy सबसे पहले क्या होगा bank minus तो bank में तो minus करीदू मैं 5000 लेकिन जब bank minus हो रहा है तो किस से करेंगे cash account ठीक है और date सेम रहेगा 21 चे और यहां भी contra ठीक है ना देखा था हमने note किया था contra entry पर सारा note बगरा देखा था हमने first class में double entry column के इसके बाद कहता है paid office salary in cash ठीक है भाई साब paid कर दिया office salary in cash तो buy salary और cash में payment किया है question बता रहा है 4000 रुपए तो मैंने 4000 रुपए लिखा और तारीक है 29 जून और यह बड़ा आसान question था इसके sold goods in cash and bank in the same 30 जून को मैंने sales किया 30 जून को sales किया तो हमने two sales तो लिखा अब कहता है इसको bank में जमा करा दिया instant तो कुछ जैसे कुछ book game में या फिर कुछ बच्चे बोलते सर इसकी तो contra होनी चीए क्योंकि पहले हमारे पास cash आया और फिर bank में जमा करवाया तो contra होना चीए लेकिन same day पर आगर आपने bank में जमा कर दिया तो इसकी direct entry भी कर सकते हो तो मैं contra entry करने के बजाए इतना lengthy हो जाएगा कहता है sold goods in cash cash में बेचा मैं step by step चलता हूँ चलो मैं यहाँ पर example लेता हूँ यह आपने क्या करा business ने sales किया cash आया तो मैंने two sales लिखा और cash column में लिख देता हूँ मैं कितने रुपे 8000 रुपे simple यह हो गया अब cash आपके पास है business में अब now आप कहां जाओगे दोड़े दोड़े bank में लेके जाओगे तो bank में लेके जाओगे तो bank क्या होगा plus होगा और आपका cash minus हो जाएगा तो bank को plus जब करेंगे तो two side में ही मुझे cash के नाम से entry करके bank में दिखाना पड़ेगा यह और यहां buy side में जाके हम bank के नाम से entry करके cash column में दिखाना पड़ेगा तो ये entry तो है bank में जमा करने की, ये entry जो है ये bank में जमा करने की, ठीक है न, और ये sales करने की, ये तीन हो गई, कई बार आप direct भी कर सकते हो, two sales लिखो और bank column में लिखो बात खतम, तो मैंने detail entry किया है, जो आपने भी करना चाहिए, ठीक है, paid rent by check, rent check से किया है 30 जून को, तो by rent और किस column में जाएगा बताईए, फटा फट बताईए किस column में जाएगा, जाएगा 1000, तो देखो पहले ही कहा है, मैंने live classes तो मैं लेता हूँ, लेकिन मैं doubt comment class के दौरान बिल्कुल भी नहीं लेता, class के बाद बिल्कुल मैं लूँगा आपका, मैं मना नहीं करगा, क्यू नीचे दो लाइन कीजना जरूरी है, और देखते हैं कोई entry, कोई entry नहीं रहा, टोटलिंग करते हैं और इस total को match कर लेते हैं, पहले cash का total 5000, 5000, 5000 और 18,000, और यही total आगया इधर 18,000, और by balance, balance CD, amount आएगा कब 36, तीच छे को balance में क्या आएगा, 8,000, ओहो यह तो बहुत जादा हो गया, अच्छा, 18,000, minus 3,000, minus 4,000, minus 8,000, तो इसका answer आगया, 3,000, अब बैंक का देखते हैं, 17,500, 5,000, 15,000, 6,000, और 8,000, यह आगया, 86,500, minus करते हैं, 12,500, 5,000, और 1,000, 68,000, यह आगया, 68,000, यह आप, यह question सेम आपको, आपके टीच ग्रेवाल में भी मिल जाएगा, बाकी assignment notes में तो देई रखा हैं, अब एक काम और करना है आपको, तर क्या काम करना है, इस balance, cd को balance bd बनाना है, एक साथ को, two balance, two balance, balance bd, और आगया हमारा 3000 cash वाले का, और 68,000, फटाफट note करिए, फिर एक और question देखेंगे, हम practical, ठीक है न, जल्दी जल्दी से note करिए, फटाफट, फिर एक और practical question देखेंगे हम, करिए न चलिए कर लिया नोट ओके यह मिटा देता है ठीक है इससे अगले कोशन पर ज़िए चलिए मिटा दिया भूरा ही मिटा दिया अवाले को दिया है इसको थोड़ा इज़क से लेते हैं चलिए बच्चे यह एलफ बन गया है न तो थोड़ा मैंने इसी को उसके करते हैं नेक्स कोश्चन असाइन्मेंट भी है और बाकी मैं साथ मैं डिस्प्ले भी कर रहा हूं कोश्चन को कैथा है, कैथा है, कैश इन हेंट 15,000 मार्च एक 2020 अभी ये 2020 की बात है और मार्च एक यानी एक टेम कैथा है, कैश इन हेंट भी है और कैश इट बैंक भी है तो आपको अच्छे से पता है कि cash in hand और cash at bank के लिए word लगाते है to balance BD और ये opening balance होता है 15,000 और 5,000 cash column में क्या आएगा 15,000 और यहाँ पे क्या आएगा 5,000 3rd March की entry देखते हैं क्या कहता है 3rd March की entry में purchase goods for cash समान cash में खरीदा 6,720 and receive cash discount 20,220 तो कहता है हमने purchase goods किया cash में रुपीज इतने का and receive cash discount 220 तो simple सी बात है हमने purchase goods किया for cash रुपीज यह और receive discount किया अब यहाँ पे concern यह के sir इस वाले point में discount minus है यह नहीं है तो यहाँ clarity नहीं है कि हमने goods खरीदते टाइम पे payment कितना किया cash में खरीदा है और cash discount भी मिला है 220 रुपे तो इसका मतलब में हम मान के चलेंगे इसमें से अब discount minus करना है तो note दे देंगे हम last में और क्या कर सकते हैं तीन एक को जनरली इसमें इसी तरीके से होता है तीन तीन को तो buy purchase आएगा और purchase जैसे ही buy आएगा total 6720 रुपे का समान था उसमें से minus करो CD CD 220 तो इसका मतलब 6500 रुपीज मैंने दुकानदार को paid किया होगा question में कहता है purchase goods कितने का 3720 का 6720 जिसमें से cash discount minus कितना होगा 220 तो simple सी बात है कि भाई मैंने जो purchase करके payment किया होगा 65 और cash book में तो सरी payment के हिसाब किताब रखेंगे तो इस column में लिखेंगे 6500 ठीक है न आगे deposit into bank 5000 पांच मार्च को 53 को bank में deposit किया तो bank का balance बढ़ जाएगा 5000 से बिल्कुल और क्यों बढ़ा भाई क्योंकि bank में cash आया है और ये contra entry है न और buy side में फिर यही होगा हमारा cash का balance तो कम हो जाएगा deposit करने पर क्योंकि cash ही तो जमा करेंगे और क्यों कम हुआ ये हमारा bank की वजह से तो इसको भी contra entry और date आजएगा same 53 तो देखो कितना आसान है contra entry है न ठीक है cash sales 10,000 7 March को 7, 3 को cash sales 10,000 2 sales लिखेंगे और कितने sales की है cash में हमने 10,000 तो ये आगे हमारे cash column के अंदर 10,000 रुपए cash withdrawn from bank 2000 bank से 2000 रुपए withdrawn किये हैं अब फिर से contra entry है bank से withdrawn किये हैं तो सबसे पहले हम bank से withdrawn करेंगे तो cash बढ़ जाएगा 2000 से और क्यों बढ़ा क्योंकि bank से withdrawn किया है dated है 10 March का है ना ये भी contra दूसरी entry कहां फरक पड़ेगा bank से withdrawn किया है तो bank minus होगा 2000 से ये भी contract क्यों minus हुआ क्योंकि हमने cash निकाला है और date क्या है हमारा 10-3 अब आज आ रही है ने आपको 10-3 अब आगे देखतें question में continue में के cash withdrawn के बाद receive 3 month post dated check post dated check क्या होता भी ये समझते हैं कई बार क्या होता जैसे माल लो मुझे आज जो भी date x y z माल लेते हैं कि आज 20 तारिक पांच 6-7 तारिक आज ठीक है माल लेते हैं आज 6 तारिक है और कल 7 तारिक है मुझे कल किसी को important check देना है पैसे देने है और हुआ क्या मुझे आज रात को ही निकलना है तो मैं क्या करूगा? आज ही check काट के दे दूआ आपको आज ही check दे दूआ भई ये लो check तुम्हें कल पैसे देने थे आपने मेरे से बोला कि सर आपको तो पैसे कल देने थे मैंने बोला मैं अग दिल्ली से बाहर जा रहा हूँ तो आप अभी ले लो तो मैंने आपको दे दिया चेक और चेक दे दिया और आप उसे कल जाके क्या करवा सकते हैं और कैश करा सकते हैं मैंने आज जो चेक दिया वो आज की तारिक नहीं डाली उस पर तारिक कप की डाली है कल की तो यह हो गया post dated check तो post dated check था जिसका पैसा अगर आज आप गलती से bank में लेके पहुंच जाओ तो नहीं मिलेगा आपको तो कहता है receive 3 month post dated check हमें कहीं से check मिला था 20,000 का from Raj and discount from bank paying discount charge 750 वैसे post dated check generally discount होता नहीं लेकिन question में है तो कर देते हैं तो मुझे जो check मिला था 3 मेहने बाद मुझे 20,000 मिलने थे 3 मेहने बाद मुझे 20,000 मिलने थे किस से मिलने थे मुझे राज से लेकिन मेरे पास check अभी राज ने हांत में दे दिया मेरे मन में लालच आ गया कि मेरे पास check तो आई गया bank में जमा कर देते हैं है आपके साड़े साथ सो रुपे काट लेंगे इसमें से डिसकाउंट चार्ज के नाम से यानि आपको 19,250 रुपे दिये जाएंगे मैंने लगा दन कोई बात नहीं जी दे दीजिए मुझे 19,250 तो यह लो मेरे बैंक में तो आ गया 19,250 समझ में आई बात आपको इसी एंट्री चेक रिसीव किया 5000 का अब मैं कोशन में कह रहा हूँ कि मैंने दीपक से जो चेक रिसीव किया वो 5000 का है उसको डिसकाउंट 200 को दिया तो इसका मतलब सेम है कि यह जो 5000 रुपे का मैंने चेक रिसीव किया इसके इंदर अल्रेडी डिसकाउंट माइनस करके है यह अब हमें मा पिट के मिला होगा मुझे, रिसीब चेक फ्रॉम दीपक, नॉट बैंक, अभी तक बैंक में जमा ही नहीं करा, तो जब बैंक में नहीं जमा किया जाता, तो हम क्या करते हैं, to check in hand, to check in hand, भले ही बैंक कॉलम में लिख देंगे, कितने का 5000 का, जब आएगा तो देखा जाएगा check receive from दीपक deposit into bank, 20 मार्च को इस वाले check को जमा कर दिया, तो 20 मार्च की कोई entry नहीं करेंगे, क्योंकि 20 मार्च की हम already entry को कर चुके हैं, ठीक है न, इस बात को ध्यान लखना है आपको, तो check receive जो किया हमने, वो तो check in hand से कर दिया, लेकिन जब जमा करवाने गया, तो जमा करव पाने आले दिन नहीं करेंगे, क्योंकि इस डेट पे entry कर चुके हैं हम, ठीक है जी, अठारा के बाद 20 तारिक के बाद 22 तारिक, पेड चंदरा बाय चेक 2500, और मैंने पेड किया चंदरा को बाय चेक 2500, यानि चंदरा को मैंने 2500 का चेक दे दिया, receive discount 100 रुपे, अब यहाँ प चंदरा को 2500 का चेक दे दिया है, ये लोग चंदरा 2500 का चेक और discount मिल गया 100 रुपे, तो बाय साइड में entry किया जाएगा, बाय चंदरा, और तारीक है 22 तारीक, और चंदरा को मैंने 2500 रुपे दे दिया, ये लोग 25 रुपे, discount कट करके हैं, तो जब आप से बोला जाए ने, check receive, check paid, तब उसमें discount adjust होता है, अगर मैं बोलू, amount due and check paid in full settlement, तब discount minus करना होता है, विड्राउन from bank for personal use, ये लोग जी, confusion entry, बैंक से विड्राउन किया है, personal use के लिए, तो क्या होगा, contra नहीं है, drawing, ये drawing है, और निकाला बैंक से 1000 रुपे लोग बैंक को minus कर दिया, आगे कहता है, sold goods to Ashok for Rs. 1000, धोखा, Ashok को 1000 रुपे का goods बेचा गया, उधार है, क्या उधार की entry यहाँ पे करेंगे, answer no, यहाँ पे उधार की entry नहीं की जाएगी, ओके, 28 सारी के, इसके लिए, note देंगे हम, note कुछ मैं लिखूंगा, इस question में, ठीक है, purchase goods from Chandra for Rs. 2000 रुपे, फिर से धोखा, ये भी उधार में खरीदा गया है, क्या इसकी entry करेंगे, नहीं जी, नहीं करेंगे, इसकी entry, उधार की entry करते ही नहीं, last entry कहता, receive check from Ashok 5000, and deposit into bank, and allowed cash 200 रुपे, कोई बात नहीं जी, Ashok से हमें 5000 रुपे मिल गए, तो check मिल चुके हैं ना, मुझे Ashok से 5000 रुपे का, तो check मिल गए और bank में भी जमा कर दिया, तो अब लिखेंगे 2 Ashok, 2 Ashok, और Ashok से मुझे 5000 का check मिला, तो जब check lane देन हो, तो discount कटा हुआ होता है, तो मान लेते हैं, इसमें discount कटा हुआ है, मान लेते हैं, क्या होता ही है जनरली, चलिए जी हो गया, अब note किस किस के लिए लिखना है, देखिए, point number one, एक तो note लिख देते हैं हम किस के लिए, note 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 लिखेंगे जो जरूरी है, 28 मार्च के लिए, 28 तीन के लिए, कि sold goods to Ashok, sold goods, इसे मिटा देते हैं, sold goods to Ashok, on credit, हमने credit पर बेचा है, hence, no need, to enter, your entry, your posting, in the cash book, समझे बात को, same, दूसरा note भी लिखना पड़ेगा, कब का, 30 मार्च के लिए, हमускे हम के लिए, परचे कोड़ चंडरा, फचे कोड़ेगा, बर्चे कोड़ेडि हम रुपीज 20,000 ओन क्रेडिट हैंस नो नीड तो एंटर इन कैश्बुक सीवी कर दिया कैश्बुक सीवी है नहीं सीवी कैश्बुक ठीक है लो जी अब बस टोटलिंग करना है हमें और तो कोई समस्या के बिश्या है नी इसमें सिर्फ टोटल टोटल रहे गया तो देखो कितने आसान आसान कोश्चन है 15,000 10,000 27,000 27,000 ठीक है माइनस 65,000 15,500 बाए बैलेंस सीडी 15,000 तारीक 31,000 2020 के एंट्री आप लिखना चाहते हैं तो 2020 लिख सकते हों बैंक में 5,000 19,000 250 पांच हजार पांच हजार 39,250 39,250 ये लोजी बंद कर दिया ये ही बोल रहे थे हैं आप बंद कर दिया दो हजार 25,000 ये लोजी हमारा जो आंसर है इसमें 33,750 बिल्कुल सही 33,750 इसको बैलेंस बीडी बनाना है कब एक चार को ये बैलेंस बीडी आप बना के भेजोगे मुझे जब होमवक मुझे भेजोगे आप तो ये बीडी बना के भेजोगे ठीक है ओक के सर बिल्कुल ठीक चलिए नोट करिए अब इसको भी फटा फट से फटा फट नोट करिए फिर एक और कोश्चन ढूंदता हूं आपके लिए नोट करिए इसको आपके लिएाइब तो अबिल्チャ। आपके लिए बना करिए खुच्चन अबिल्दत्व नोट ये था करिए घज़गे घए लिए जोटाइब उनवरे प्ला के लवका खुर। आपके लिए आपके लिए आपके नोटाईब एके झाल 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 कर लिया जी नोट आज हमने दो कोश्चन किया है इसके बाद हम नेक्स कोश्चन करेंगे नेक्स कोश्चन नमबर जो हम करने वाले हैं पहले आप इसको सुन्दर सुन्दर राइटिंग में नोट करिए और मैंने जो असाइन्मेंट दिया उसमें दस तक कोश्चन आपने करेंगे आई हो तो मैं दस तक के आज डाउट लूँगा तो ये कोश्चन नोट करिए इसके बाद हम आगे चलेंगे तू भी कंटीनिए ठीक है तो पहले फटा-फट से नोट कर लिया हो आई हो आपने हाग जी गुट इवनिंग प्यारे बच्चो कैसे आप सब बढ़िया सब मौज बहार पढ़ाई अच्छी चल रही है ना कर रहे सारे तो आज आपके सामने फिर मैं अउन लाइव क्लास में और इसके अंदर हम आज कुछ कोशन और करेंगे प्रैक्टिकल कैश बुक के जब तक हम अच्छे से कुछ ज़्यादा कोशन नहीं कर लेते concept wise तो हो गया है अब जब तक हम कुछ अच्छे से extra questions नहीं कर लेते तब तक नहीं छोड़ने वाले आज आपके सामने एक question है जो कि देखो generally मैं display कर दे तो आपको problem नहीं होते और सिक्षा धाम के note section में भी जादा से जादा बच्चों को बताईए ताकि उनका भी कुछ benefit हो पाए prepare two column cash book of Vinod from following transaction ठीक है हम सीधा question स्टार्ट करते हैं बच्चे कहता है cash in hand October 2019 October है मैंने cash book का format बना लिया है सबसे पहले क्या लिखेंगे बताईए सबसे पहले लिखेंगे date date के बाद particular LF इसमें cash लिख देते हैं इसमें bank chapter तो देखो क्या कहना इतना आसान है कि कुछ कह नहीं सकते LF cash और bank निहाइती आसान question निहाइती सबसे पहले 2019 का data हमारे पास available है और October में देता है first October को एक दस को तो two balance BD लिखेंगे तो बैलेंस balance BD ठीक है अब two balance BD cash का भी है और bank का भी है 25,000 और 75,000 तो इसका 25,000 आगया और इसका 75,000 चौथी की फोर्थ क्लास है फोर्थ क्लास है यह आपकी ठीक है cash book के seven में कहता है both goods again check check के द्वारा साथ तारिक को आपने 15,000 रुपे का समान खरीदा है goods खरीदा है तो buy purchase अगर stationary खरीदते हैं तो stationary लिखते है कितने रुपे का खरीदा है मैंने 15,000 रुपे का 15,000 ओहो चेक से खरीदा है तो देखो गलती यही गलती आप कर देते हैं बैंक में लिखना है फिर से कहता है both goods आठ तारिक को फिर समान खरीदा 5 का बताया है नहीं आठ तारिक को बताया है नहीं तो simple buy purchase और 5000 रुपे का नहीं बताये तो assumption है कैश में honor our own acceptance by check honor our own acceptance by check सर्फ इस point के लिए मुझे आपको थोड़ा सा यह question करवाना पड़ेगा हमारा acceptance देखो जैसे मान लो यह businessman है यह हमारा businessman है ध्यान से सुनना acceptance क्या होता है और यह एक और वेक्ती है suppose करो यह supplier है supplier ठीक है अब businessman ने इससे समान खरीदा मान लेते हैं 5000 रुपे का समान खरीदा तो now इस businessman को 5000 रुपे इसको देना है supplier को है ना इस businessman को 5000 किसको देना जाके supplier को जब यह businessman इस supplier को 5000 रुपे देने की जाएगा, in fact, तो ऐसा भी possibility है, कि ये इसको check दे दे और cash दे दे, या तो इसको ये cash देगा, या फिर check देगा, दो चीजे, लेकिन आप अगर ध्यान दे, तो ये businessman के पास एक third option भी available है, ये businessman बोल सकता है, कि मैं आपको पैसे नहीं दूँगा, यानि credit पे, लेकिन supplier क्या कहता है, कि भाई मुझे तुम्हारे उपर विश्वास बिल्कुल नहीं, मैं तो उधार माल दूँगा नहीं तुम्हें, चाहे जो मर्जी कर लो, ऐसे situation में businessmen ने इसको भरोसा, इसको आसवासन देने के लिए, क्या करा इसने, इसने क्या करा, इसने इसको भरोसा देने के लिए थोड़ा से, कि भाई, तुम मुझे उधार दे दो, इसने एक return में, stamp paper पे, suppose करो, लिख के दे दिया, कि मैं तुम्हें पैसे दूँगा, मैं विश्वास, मैं कसम खाता हूँ, कि मैं तुम्हें पैसे दूँगा, मैं कसम खा रहा हूँ, मैं तुम्हें पैसे इसको ये accept भी करता है, मैं पैसे दूँगा, suppose करो, तीन महने बाद हो गया, चार महने बाद हो गया, पाँच महने बाद हो गया, ये देने की बात करेगा, तो जब ये इसको पैसे देगा, चेक, पैसे cash दे या चेक देगा, तो ये वाला जो कसम वाला paper है ना इसका, promise वाला paper, ये क्या करेगा, इसको लाके वापस देगा, तो इसके जेब से पैसे निकलेंगे, मान लेते हैं, चेक से निकला, तो पाँच हजार रुपे बिजनसमेन के जेब से निकलेंगे, क्यों, क्योंकि इसका bills payable, जो acceptance था, bills payable के बदले, इसने पैसे दिया, समझ महीं बात, या लिखेंगे, bills payable, मैं short form में लिख देता हूँ, bill BP, 5000 रुपे, चेक से बात करी है, तो चेक से, bank से निकलेगा, समझ में आए बात, यानि जब कभी भी हम acceptance की बात करें, तो अगर हम acceptance देते हैं, तो हमें उसे payment देना पड़ता है, जो acceptance का नाम है, उसे bills payable बोलते हैं, ठीक है, paid miscellaneous expense डेड़ सो रुपे, कितने तारिक को, 14 तारिक को, 14 अक्टोबर, तो by miscellaneous expense, miscellaneous expense, डेड़ सो रुपे, तो कुछ नहीं बोला तो cash में ही रहेगा, चलिए, आगे कहता है, रमेश who owed 5,000 become bankrupt 50 पैसा इना रुपी, कोई ऐसा वेक्ती था रमेश, जिससे की 5,000 रुपे की बाच्चित चल रही है यहाँ पे, उसने पैसे तो दिये, लेकिन सिर्फ 50% ही दिये, वो bankrupt हो गया, और उससे total जो हिसाब किताब था हमारा, पांच हजार रुपे का था, तो पैसा मिलेगा हमें यह, 18 अक्टूबर को ध्यान देना, बेड डिट्स वाली है यह, 18 अक्टूबर को पैसा मिलेगा, किस से मिलेगा रमेश से, लेकिन रमेश से 5000 में 50 पैसे का मतलब है, कि भाई 5000 में पूरे 5000 नहीं बिलेंगा, इसका ले रहे हैं, कि कैस में मिल गया होगा, कैस में मिल गया होगा, ठीक है न, कैस में मिल गया, बागी के 25 को क्या हुआ, बेड डिट्स, बताओ बेड डिट्स, नोन कैस आइटम होता है, तो बेड डिट्स की एंट्री हम नहीं करते कभी भी, तो एक और नोट सेक्शन में नोट बनाना हमने जब format बनाया था तो नोट लिखा था न दो तिन नोट तो एक ये भी नोट रहेगा कि bad dates के case में entry नहीं किया जाता इस बात का ध्यान रखना bad dates के case में in the sense कहने का मतलब है कि अगर देखो 10,000 रुपए है न तो 10,000 में से अगर 4,000 रुपए हमें नगद मिल गया तो इसकी तो entry कर देंगे बाकी 6,000 रुपए अगर मेरा डूब गया तो इसकी entry नहीं करेंगे अगर in case मेरा पूरा का पूरा 10,000 ही डूब गया एक रुपए भी नहीं मिली तो किसी की entry नहीं करना जी बस यही समझाना है चलिए receive cash from मनोहर मनोहर से cash मिला है कम मिला है बीजी 20 अक्टूबर को तू मनोहर कितने 7,500 तू मनोहर 7,500 देख रहा है क्लियर और यहां कहता है allow discount 200 रुपए तो देखो receive cash काफी बच्चों को थोड़ा confusion रहता है इसलिए मैं थोड़ा एक बार explain कर देता हूँ इसको मिटा देता है इसके लिए मैं note लिख दूँ आभी ठीक है काफी बच्चों को confusion होता है कि sir discount कम minus करें नहीं जब आगे आजाए ने receive या फिर word आजाए paid तो इसका मतलब discount पहले से ही minus है पहले से already minus है लेकिन जब आजाए word due और आगे आपको sales की value दे दे तो इस case में आपको minus करना पड़ेगा या word आजाए full settlement ये देखो हर जगा fit नहीं होता बस एक समझाने का है कि ये point होते तो ऐसा करते हैं बाकि आपको खुद ही sense लगाना पड़ेगा खुद ही logic लगाना पड़ेगा तभी आप कर पाओगे ठीक है ना तो इसमें हम minus करेंगे minus करेंगे तो यहाँ पर देखो इस entry में क्या कहता है receive cash from manohar यानि received हो चुका है और सीधा 75,000 receive हुआ है तो इसलिए 75,000 लिख दिये discount पहले ही minus है तो discount का roll नहीं है withdrawn from bank 4000, 23 October को 23 October को withdrawn from bank, जब bank से निकालेंगे तो एक किस पर फरक पड़ेगा एक cash के उपर फरक पड़ेगा एक bank के उपर फरक पड़ेगा जब bank से निकाला तो cash हमारा plus हो जाएगा क्यूंकि पैसा आएगा और bank minus हो जाएगा तो cash को plus कर देते हैं इधर किस नाम से plus करेंगे जी bank के नाम से Contra entry और cash में आ गया हमारा 4000 अगले point की बात करते हैं Buy side में इससे की double entry भी करते हैं Buy bank के बाद buy cash Cash निकल गया कहां से 4000 रुपए बैंक से और ये भी कौन सी entry है Contra Date रहेगा हमारा same 23-10 Paid to घंश्याम and receive देखों यहां paid आ गया and receive discount 100 तो paid करा है मैंने घंश्याम को 3000 रुपए तो भाई इसमें से discount तो minus है 24-10 Buy घंश्याम आगे घंश्याम and company है पूरा लिख देने हैं आप घंश्याम and company घंश्याम and company 3000 चेक वगरा बताए नहीं तो cash में मानेंगे है न withdrawn from bank for personal expense अगर bank से हम अपने personal expense के लिए निकालेंगे तो बताएए क्या होगा सोचिए personal याद करिए personal expense तो drawing होगा ये contra नहीं है तो 25 तारिक को buy drawing buy drawing buy drawing और drawing में क्या लिखेंगे 3000 रुपए और ये bank से निकाला गया चलिए good sold sales किया है 11,000 रुपए का 27 तारिक को sales किया है तो पैसा आएगा two sales simple सा logic है न याद है न आपको के भाई जब हम कुछ भी नहीं बोला तो cash में मान लेता है कि जब हमारा पैसा receive होता है तो इस side और paid होता है तो इस side याद रखना है अपने receive check from good sold मैंने कोई समान फिर से बेचा और check मिला तो समान बेचने की ही बात कर रहा है यह तो कोई बात नहीं हमारा sales होगा और देखो कितना घुमा के बोला आपको जो simple बच्चे जो creative mind से नहीं सोचते ना practice नहीं करते तो घुम जागा sir receive check किया है क्या लिखे भाई उसने बोला है कि sales के बदले receive किया है तो ultimately जो यहाँ motive है वो तो sales ही है ना अगर मैं आपको ऐसे बोलता ना good sold by check तो फट से समझ जाते हैं उसी को घुमा फिरा के बोला है 29 receive part payment from akhil 5000 and deposit 3000 out of into bank अब akhil से मुझे 5000 मिले ध्यान से देखिएगा सबसे पहले तो ले लेते हैं 29.10 को akhil से to akhil akhil से मुझे 5000 मिले तो यह लो जी मैंने 5000 लिख दिये अब जब मुझे akhil से 5000 मिले हैं और मैंने क्या किया 5000 मिलने के बाद उसमें से and कहता है कि receive part payment from akhil 5000 and 3000 out of into the bank इसी 5000 में से 3000 bank में जमा करें अच्छा अब अगर हम bank में जमा करने जा रहे हैं तो फिर सो तो bank में जमा करेंगे तो दो जगा impact पढ़ेगा cash minus और bank plus तो फिर इधर एक entry करना पड़ेगा और इधर हमें bank को plus करना पड़ेगा और bank किसके नाम से plus करेंगे क्योंकि हम cash जमा करने जा रहे हैं bank में क्या करने जा रहे हैं हम नहां पर normally cash जमा करने जा रहे हैं तो bank में cash जमा करने जा रहे हैं तो 2 cash और 3000 रुपए समझे बात को ये contra entry same date रहेगा 29-10 जी चिंता करने की कोई बात नहीं अब दूसरा cash को minus करिए तो buy side से minus हो जाएगा bank और bank के नाम से cash minus होगा ना सीखा था ना भूल गए ना like contra entry date के आएगा 29-10 यही date तो देखिए पहले तो सारा पैसा receive कर लिया cash में उसके बात इसी में से 3000 जमा कर दिये simple सी बात है ठीक है कोई दिक्कत कोई परिशानी नहीं हमने पहले 5000 रुपे receive किया अब 5000 आ गए अब भूल जाओ और थोड़ी दिर अलग entry अब 3000 मैंने इसी 5000 में से जमा किये अब इसमें से किये या किसमें से किये जमात हो रहा है हमारे पास से तो cash गया होगा तो cash minus कर दिया bank plus हुआ तो bank plus कर दिया और ऐसे situation को क्या बोलते है contra entry बस जी बस खतम बड़ा ही छोटा सा question था ये अब बस हम totaling कर देते हैं इसका फटा फट से और फटा फट हम इसके राइटिंग में total लेकता हम पच्छेस हजार पच्छेस सो पिछथ्तर सो चार हजार ग्यारा हजार और पांच हजार ये आगे फिफ्टी फाइव हंट्रेट चलिए अगले पॉइंट पे पिछथ्तर हजार उननेस हजार और तीन हजार 97000 अब 55000 माइनस 5000 माइनस 150 माइनस 3000 माइनस 3000 तो ये आगे हमारा 43,850 बाइ साइड में बाइ बैलेंस CD क्या जागे 43,850 तारिक क्या है यहाँ पे 39 के बाद हमारा दसवा मेहना है तो 31,10 रहेगा अब ऐसे ही माइनस कर देते हैं यहाँ टोटल तो लिखेंग है देखो 55 और 97 है ना दोनों साइड टोटल सेम रहेगा 15,000, 5000, 4000 और 4000 और 3000 ये लो जी इसका टोटल हमारा क्या आगे है दूसरे का टोटल दूसरे का 70,000 एक तम करेक्ट कोई टोटलिंग मिस्टेक नहीं है ना तो आप येकीन मानिए अगर आप साथ के साथ करोगे न तो मैं इस बात की गरेंटी लेता हूँ मैं बोलता हूँ कि आपको चैप्टर में दिक्कत नहीं आएगा कैश बुक का देखा आपने और फटा फट कर दिया लॉजिक समझो लॉजिक रटे पर नहीं जाना यहाँ पर लिखेंगे बैलेंस बैलेंस बीडी ओहो बैलेंस बीडी में क्या आएगा हमारा एक का आएगा 43, 850 और एक का 70,000 चलिए जी note करिए done note करिए sir आपने बोलते हो वो चीज़ आपने तो लिखा नहीं आपने लिखा नहीं okay लिख देता हूं point number one note in case full amount bedded then no entry done in cash book in cash book कोई आएगा second in case in case any person bankrupt any person आपके इसमें bankrupt then part payment receive part payment जो receive किया है will be enter in cash book logi दो note लिख दिया हमें ठीक है आप जल्दी जल्दी एकदम फटा फट से note करके दिखाईए आप इसके बाद हम अगले question पर चेलेंगे जल्दी जल्दी note करिए है ना जी sir note करेंगे और अच्छे से पढ़ाई करना है अपने ऐसा नहीं के time pass नहीं करना हमने इस बात का ध्यान रखिए comment मैं आप सभी के देखूँगा पहले मैं अपना काम कर लूँ अपना काम कर लूँ note करिए जल्दी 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 note करिए चलिए अगले concept पर question इसके बाद हम करेंगे एक और बड़ा question मैं सरिफ इसलिए question कर रहा हूँ यहाँ पर ताकि आपके नब practice हो जाए अच्छे से एक और question करेंगे चलिए जी चलिए यह लीजिए यह वाला question थोड़ा बड़ा question है कई वार न हम LF को JF बे लिख देते हैं जर्नल पोलियो चलिए जी डन question करता है एक और question है साथ में display तो मैं करता हूँ तो एक और question देखते हैं ठीक है इसमें चंदरिका ने अपना business commence किया यह भी बहुत important होता है कि business कून कर रहा है नहीं कर रहा है उसका नाम पढ़ें ताकि हमें पता चलेगा कहीं पर लिखा हो चंदरिका paid तो हमें पता चलेगा कि भाई चंदरिका ही हम ही है और हमने paid किया है चलिए एक जन्वरी को commence किया business 2020 और जैन 1st जब इसने business को commence किया है तो cash में और एक लाख रुपे लगा है बहुत बढ़िया उंदा बहुत बढ़िया business start case ने उसको क्या लिखेंगे 2 balance bd नहीं लिखना क्योंकि business start हुआ है बूल गए न 2 capital account लिखेंगे और एक लाख रुपे कुछ नहीं बोला तो मान के चल रहे हैं बोला है बिल्कुल बोला है cash में एक लाख रुपे 3rd gen को see open a current account with saving check 3rd gen को तो देखो question examiner कितना चलाख है कहा के चंदरीका ने अपना bank account open किया ठीक है bank account जब open करेगा तो ultimately आप खुछ सोचो आप कैसे bank account open करोगे अपने घर से पैसे ले जाओगे तभी तो open होगा आपका account ऐसे इसने किया इसने bank account open किया जब bank account open किया होगा तो इसके cash पे फरक पड़ा होगा क्योंकि अपने घर से cash ले गिया होगा तो minus और bank account open करने का मतलब bank के अंदर पैसे plus हो गए होगे तो ओहो कितने रुपे से open कर दिया इसने bank को तो plus करी दे account open हो गया और यही अपने घर से check लेके आती न ओहो बिल्कुल exactly ठीक है मैंने पूरा नहीं पढ़ा था bank open होगा तो अभी जो मैंने बताया था ध्यान देना by mistake मैंने पूरा ध्यान से नहीं पढ़ा मैं फिर से पढ़ता हूँ she open a bank current account with her saving account यानि यह business से पैसे नहीं निकाले अपने घर से लेके आई यह और घर से लेके आई है तो घर से जब भी पैसे बिजनस में लगेंगे तो हमेशा याद रखना चाहे सुरू में लगे चाहे कभी भी लगे उसको capital से introduce करेंगा और अब ठीक है यह बहुत पैसा लेके आई है यह बहुत पैसे वाली लड़की है चार जैन को कहता है कि इसमें receive check from कीर्थी and company as advance 60,000 तो receive किया इसने चार जैन को चेक receive किया अब हमें यह देखना है कि इस चेक को जमा करवाया नहीं करवाया आगे कहता है कि उसने जो चार तारिक को check receive किया ध्यान से देखो तो चार तारिक को जो check receive किया साथ तारिक को उसने bank में जमा करवाया तो चार तारिक को अब मैं entry करवा check in hand के नाम से check in hand clear और 60,000 रुपे bank में आ गया और साथ तारिक की कोई entry नहीं करेंगे इसकी हम journal भी करके दिखा देते हैं ठीक है इसकी हम journal भी करके दिखा देते हैं entry इतना भी नहीं है हो जाएगा journal क्या होगा हमारे check in hand check in hand account debit to किस से मिल है भाई कीरती and company और 60,000 रुपे being being check receive from कीरती and company यह लिखना general entry करना है आपने check in hand अगर question में आता है तो उसका general entry you must आपको करके दिखाना पड़ेगा इसके बाद see advance उसने advance return buy check तो अब इसने कहता है कि इसने 35,000 रुपे का इसने advance return and company को buy check अब question में देखो यह mention नहीं है कि इसने check को advance receive किया यह दिया है तो यहाँ पे है उसने advance दिया होगा क्योंकि वो return and company को receive वर्ड नहीं है तो मान लेते हैं यहाँ पे दिया है 10 जैन को 10 जैन को तो see advanced किसको दिया इसने return and company को तो return and company buy return and company को क्या दिया इसने bracket में लिख देता हूँ advance और check से पैसे दिये कितने रुपे दिये भाई कितने दिये 35,000 रुपे तो यह आगया 35,000 कोई doubt नहीं सर 10 तारिक के बाद 12 तारिक तिरपाठी and company pay into bank account तिरपाठी and company pay into bank account अब किसके bank में हमारे bank में जमा करा दिये 47,500 बारा तारिक को अब अपने bank की बाद थोड़ी करेगा तिरपाठी हमारे bank की बाद करता है तिरपाठी and company तिरपाठी जी ने हमारे बैंक में जमा करवा दिया ओके तरपाथी जी 47,500 ये लो जी इसके बाद कहता है पंदरा में शी रिसीब चेक फ्रॉम वारसी एंड अलाउड हिम डिसकाउंट 3500 रुपए अब उसने चेक रिसीब किया वारसी से और उसको डिसकाउंट लिये तो अब रिसीब हो गया चेक और आगे और देखे बैंक में जमा तो अभी कराने की बात करी नहीं है तो आगे चेक करते हैं कि बैंक में जमा हुआ ही निhy पंदरा तरिक के बादचलते हैं 20 तरिक को No, no, no कोई भी cash रिसीब हुआ कुछ भी नहीं हुआ पाशी पे इंक्लूडिंग चेक 15 और 20 अब ध्यान से देखे 25 तारिक को 25 तारिक को इसने कहा कि जो चेक रिसीव किया है उस चेक को और 20 तारिक को जो भी कैश रिसीव किया है कुछ मिला उला के एकलाख जमा करें तो 15 और 25 तीनों आपस में connected है ये questions पढ़ना पड़ेगा इस बात को समझ लीजिए आप तो 15 तारिक को इसने चेक रिसीव किया है तो जमा तो हुआ नहीं तो 15 तारिक को मैं क्या इंट्री करूँआ 15 तारिक को 15 जमा नहीं हुआ तो 2 जब रिसीव हुआ चेक इन हैंड हैंड चेक इन हैंड 47,500 ठीक है अब धिहान रखिएगा इसका जो चेक था ये कौन सा चेक था भाई डेट नहीं लिखा यहां तक समझ मैं इसकी एंट्री एक और करनी है मैंने देखा नहीं देखा नहीं एंट्री थी और ये चार की और एक और साथ तारिक की एंट्री हम करेंगे क्या एंट्री करेंगे सर साथ तारिक की जब चेक को जमा करवाया तो बैंक में पैसा आएगा बैंक अकाउंट डेबिट टू चेक इन हैंड तो आप हमेशा धिहान रखिएगा और सेम अमाउंट मैं क्या समझाने की कोशिस कर रहा हूँ कि जब कभी भी हम check को receive करते हैं और जमा उसके अगले दिन करवाते हैं तो जिस दिन receive होता है उस दिन तो entry करते है check in hand से बोलो समझ मैं आय की नहीं है उसकी journal entry भी कर देते हैं लेकिन जिस दिन bank में जमा करवाया जाता है उस दिन हम इसमें तो entry नहीं करेंगे लेकिन एक general entry जरूर करके दिखा देंगे ठीक है तो यहाँ पर लिख देंगे हम being क्या लिखेंगे बोलो being dated for jan check deposit चार जनवरी वाले check को deposit कर दिया तो दो entry है जब आपका check receive होगा तो यहाँ भी entry करेंगे और यह भी general entry लेकिन जब check जमा कराएंगे तो यहाँ entry नहीं होगा कहां होगा स्रिफ general entry में examiner को करके दिखाना है समझ में आई ना बात जी अत्रपाथी की बात करते हैं उससे 47500 का check मिल गया see receive check from वार्सी से भी हो गया हमारा see receive cash 7500 रुपीज अलग अलग है तो मैं पहले cash receive कर लो धीरे धीरे confused हो जाता हूँ मैं किस से receive क्या भाई check कल्यान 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 से check मिला 7500 ओ cash पहले cash की बात ज्यादा confuse मत करो मुझे मैं confuse हो जाऊँ आँ तो cash ठीक है यानि इसको तोड़ दिया मैंने इसकी entry कर लिए इसके बाद आगे और check भी मिला इसे 10,000 इसे check भी मिला है 10,000 रुपे का ठीक है तो check भी 10,000 का है तो इस check को भी लिख देते हैं to check in hand ध्यान से देखिएगा मैं पूरा समझाऊँगा इसको explain करूँगा 10,000 का अब 25 को कहता C pay into bank including check receive 15 और 20 इसने 15 और 20 का check का receive कर दिया और 1,000,000 रुपे ध्यान से देखिए अब इधर देखिए मैं आपके सामने इधर आ रहा हूँ हुआ क्या सबसे पहले 15 तारिक को 15 दस को मुझे एक check मिलता है और check मिलता है मुझे total कितने रुपे का 15 तारिक को 47,500 का लेकिन इसे bank में नहीं लेके जाते, bank में लेके नहीं जाये जाता तो ये हमारा check in hand में चले गया था फिर से 20 तारिक को एक tragedy होता है हमारे साथ, एक person से हमें payment मिलता है, एक check और मिलता है और वो check होता है हमारा 10,000 का, इसे भी bank में नहीं ले जाये जाता, bank में नहीं ले जाता तो इसकी again entry कर देते हैं check in hand और same date में मुझे cash में मिलता है, और cash कितने का मिलता है 10,000, पहले बोलो ये समझ में आया की नहीं आया है, तीन entry था सबसे पहले 15 तारिक को check मिला, मैंने लिखा जी 15 तारिक को देखो check in hand, 20 तारिक को एक और check मिला check in hand, और 20 तारिक को ही cash मिला तो cash लिख दिया, cash 75,000 है 75,000 हमारा cash है, ठीक है, दुबारा देखिए, 15 तारिक को check मिला तो check in hand के नाम से, 20 तारिक को cash मिला तो cash के नाम से और check in hand लेखिन, 25 तारिक को एक नहीं कहानी बताई इसने, कि भाई मैंने bank में जमा किये हैं, मैंने bank में जमा किये हैं, total एक लाख रुपे भाई कहां से जमा कियें, तो इसने कहा कि जो 15 और 20 तारिक वाले check थे, वो, तो इसका मतलब 15 और 20 तारिक वाले अगर check को मिला दिया जाए, तो 57,500 रपे जमा किये होंगे इसने 15 और 20, कैसे 15 तारिक का था, 4700, अगर दोनों को मिला दे, तो 47,500 और प्लस 10,000, तो भाई, तुम तो दोनों check को अगर मिला दो, तब भी तुमारा total कितना बनता है, 57,500 ही तो जमा करवा सकते हो, तुम bank में question में देखे कैसे गुमाया है, कहता है, she pay into bank including check receive 15 and 20 January, और amount दिया कि भाई, मैंने जमा एक लाग कराए, तो भाई, ऐसे कैसे पैसे जमा होगे, जब 57,500 तोटल बनता है, इसका मतलब है, balance उसने अपनी cash जमा करवाया हुआ, देखा, balance cash, तो cash का amount अगर मैं निकालू यहाँ प amount, 57,500, 42,500 रुपे इसने cash deposit कराया, तो जो 25 तारिक की entry है, इस check की entry कर चुके है, या नहीं कर चुके है, जी कर चुके है, ठीक है, इसके बाद इस check की entry कर चुके है, नहीं कर चुके है, जी कर चुके है, देखिए, मैं यहाँ पर अलग मारकर से red कर देता हूँ, लाल कर देत ये लाल, ये देखे, हो चुका है, क्या मैं इस चेक को जब जमा करवाने जा रहा हूं, तो दुबारा एंट्री करूँगा, आंसर इस नो, अब फिर से बात आती है, सर, इसकी तो जर्नल करनी पड़ेगी, बिल्कुल, जर्नल करनी पड़ेगी, आप जर्नल एंट्री करोगे, इसकी भी जर्नल एंट्री, जैसे मैंने ये करा इसी के तरीके से, और रजिस्टर में करके भेजना है मुझे, मैं चेक करूँ आपका, इसकी जर्नल एंट्री, दन, और एक इसकी जर्नल एंट्री, और जब डिपोजिट करवा है, तो 25 तारिक की एक ही एंट्री करोगे आप लेकिन 25 तारीक को आप इखटे दिखा दे न 57-500 अब मुद्दे की बात एक लाख रुपे में से 57-500 का हिसाब डन हो चुका है तो अब हमें इसकी एंट्री के बारे में चिंता है तो cash deposit हुआ हमारा क्योंकि अगर एक लाख रुपे आपने total bank में दिया है चेक जोड़ करके तो चेक कर पैसा अगर हमें पता है तो बाकी पैसे कहां से cash जमा करें होंगे तो इसका मतलब 42-500 cash deposit हुआ है इट मेंस ये क्या होगा 25 तारीक को Contra entry cash जमा किया है तो भाई cash जमा किया है तो मेरा bank balance बढ़ जाएगा bank balance कितने से बढ़ जाएगा 42-500 तो total में चेक कर ये गई है लाल वाली entry तो देखिए इन सब को जोड़ ये bank में जमा हो गई कितने जमा हो गई एक लाख और buy side में buy side में buy side में अगर हम देखें तो हमारा bank से और मेरा cash कम हो जाएगा 42-500 है ना 42-500 ध्यान दीजिएगा इसको मैंने थोड़ी देर के लिए यहां से आपका slide जरूर हटा दिया है जो questions था मुझे proper यहां समझाना था इसलिए अब मैं दुबारा यहां पर slide लगा देता हूँ पहले आप इससे समझ ये समझ में आया है सर एक बार और हो जाए एक बार और बता दो देखो 15-10 को मुझे चेक मिला मैं बिल्कुल सांथ था भाई आराम से सो रहा था कोई दिक्कत नहीं पंदरा 10 को चेक मिला फिर मैंने देखा भाई इस चेक को तो जमाई नहीं कराया अभी इसको 25 को जमाई कराया गया तो मैंने बोला चेक इन हैंड के नाम से बाई एंट्री करदो ये लो जी एंट्री कर दिया 20 तारिक को थोड़ा और इस कोशन में अंदर ट्विस्ट आया बोला 20 तारिक को भाई मुझे मिला है चेक और कैस दो चीजे मैंने बोला बाई चेक मिला है तो बंक में लिख दूँगा और cash मिला है तो cash kolum में लिख दूँगा ओके जी cash मिला है cash kolum में लिख दूँगा हो गया डन लेकिन जब 25 को पहुंचे तो कुछ और बात बोल रहा है 25 तारीक को बोलता है कि मैंने bank पे जमा करा है एक लाक मैंने बोला क्या बात बैंक में जमाईंग लिख दूंगा लेकिन बोलता ऐसे नहीं जो चेक 15 और 20 को रिसीव किये थे वो दोनों मिला कर हैं 1.000.00, मैंने कहां 47.500 और 10.000 दोनों मिला के तो यही अमाउंट होता है दोनों मिलाके एक लाग तो होता ही नहीं है तो कैसे जमा कर दिये जी आपने एक लाग तो दिमाग निकला Balancing Figure यानि जो difference होगा वो 42,500 का किसमें जमा हुआ होगा बिलकुल cash में तो उस cash के लिए मैंने Contra Entry कर दी ये लो, red ये 15,20 जितने भी मैंने ये red, red नीचे लगा है तो 15, 20 और 25 तीनों आपस में connected है चलिए जी आपके सामने computer जी side में display करें question को ठीक है आगे देखते है C pay check for purchase 27,500 कोई बात नहीं by purchase 27,500 रोपे 27 तारिक को 28 को check receive वारसी was dishonored Oh my God जो वारसी से check मिला था ये वारसी वाला है कौन सा है भाई ये कौन सा check है बताओ भाई बताओ जल्दी बताओ यानि यहाँ पे included है वारसी वाला check कौन सा है भाई ये वाला है बोला ये वाला check dishonored हो गया dishonored हो गया तो dishonored की case में याद करो note लिखवा है था जब format लिखवा है था dishonored की case में सर्फ by side में entry कर देंगे हम 2 में तो होई चुका है by side में W वारसी तारिक 28 और check dishonored हो बेंक कम हो जाएगा कितने से 47,500 समझ में आई बात आपको तो check देखो पहले receive किया तो यहाँ हो गया dishonored हुआ तो वाई में बड़ाई simple यार क्या इसके अंदर आप इतना ज़्यादा सोचो को हो कितना इससे आसान question तो दिखा ही नहीं मैंने बस she paid उसने क्या करा pays sundry expense in cash 30-10 buy sundry expense 30 रुपए बड़ा छोटा amount paid किया है 50 रुपए 50 रुपए 30 तारिको she paid johns and company उसने pay किया है johns and company को or in cash is allowed discount 35 रुपए अब 30 तारिकों फिर से pay किया है by john john and company कहती है c pay john and company pay कर रही है in cash and allowed discount 35 रुपए तो इसका मतलब अब यहाँ पर थोड़ा confusion है इसके लिए note देंगे इसने बोला कि take कर रही है अब कर दिया या नहीं करा कुछ confirm तो है नी जी बिल्कुल करा या नहीं करा ऐसा तो कोई confirm है नी तो हमें एक काम करते है हम माल लेते हैं इसमें से discount minus नहीं है discount minus करके करेंगे इसके लिए note लिखोंगा सुन्दर सुन्दर writing में तो 37,500 में से अगर मैं 35,000 minus कर दूँ 37,500 में से 37,500 में से minus 35,000 तो 34,000 पेड़ किया होगा ये मेरा assumption है और cash में पेड़ किया है कैसे पेड़ किया है लोग पीछे देखते है बताया ही नहीं cash बोला होगा है तो 34,000 ठीक है 34,000 note दे देंगे ठीक है note इस पर star भी बना देते है star के note लिखना है के जो discount है वो minus हमने कर के किया है already minus नहीं है मान लिया है 31 तारिक को 31 इसने rent paid किया है office का 20,000 का तो buy rent 20,000 इसके बाद draw check for office use अब देखे 31 तारिक को इसने फिर check से पैसा निकाला है अपने office use का तो contra हो गया न क्योंकि draw चेक किया है तो मेरे office में पैसा आएगा और bank कम हो जाएगा तो office में पैसा आएगा तो office में पैसा कहां से आएगा office में पैसा आएगा bank से कितने का payment आएगा 40,000 और dated है 31 तारिक 31,10 और ये है हमारा contra contra और same 31,10 को मेरे cash के नाम से bank से निकल जाएगा कितने रुपे 40,000 ओके done sir फिर 31 को इसने staff को salary दिया है buy check तो 31,10 को ही salary दिया है तो buy salary और buy check कितने रुपे का दिया भाई 30,000 रुपे का दिया ये तो simple है लेने देने वाली ये कुछ entry थे complicated आगे देखते हैं paid cash for stationary पच्चिस सो रुपे same 31,10 को stationary के लिए payment किया तो buy stationary और amount है 25,00 cash में बोल ही दिया नहीं बोलता तो cash मान लेते purchase goods for cash 12,500 31,00 को बहुत काम किया महनती लड़की है 31,00 को बहुत काम किया purchase goods खरीदा है कितने का 12,500 नगद में ही खरीदा है C पे commission by check जगपाल को commission paid किया है अब कुछ बच्चे जगपाल के नाम से entry करतेंगा नहीं commission paid किया है हमने commission और कितने 30,000 रुपे receive check from commission from रगुबीर and company and deposit into the same day okay check receive किया है तो किस बात का receive किया है commission के नाम का रगुबीर से मतलब नहीं है commission कितने रुपे का check 50,000 का bank में बड़ा पैसा इसके cash में sales किया है 45,000 same date पे 31,000 को two sales sales 45,000 अब इसकी general entry जो red red marker लगा है इसकी general entry करना है dishonored की भी general entry करना है जो मैंने करा नहीं है भी मैं करके दिखा दुआ question सारा कर लिया अब totaling करते हैं आप question को भी ध्यान से tally करिए साथ में display मैंने कर रखा है जैसे ही मेरा total done होगा मैं question हटा दुआ है एक लाख 7,500 192 इदर कहां चलेगे भाई साव 500 आप noting करते रही है करते रही है करते हैं आप करते हैं सा इत्य है झाल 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 एक छोटा सा मिस्टेक है इसमें जल्द वाजी में मैंने ये जो मिला था ने ये 45,000 मिला था तो थोड़ा चेंजिस हो जाएगा इस बात का ध्यान रखिएगा ठीक है और जब ये 45 मिला था तो इसको जब हम टोटल करेंगे तो ये भी 45 होगा और 55,000 और इधर आ जाएगा 45,000 ठीक है ना पांटर एंट्री मैंने 42,500 किया इसको कर देते हैं 45,000 और इधर भी 42,500 ये इसको पांटर देते हैं एक और पॉइंट इसमें डालना है मुझे ओ-ओ-ओ 45,000 पचास रुपे 34,000 एक और पॉइंट किया डालना है मुझे यहाँ पे एक और पॉइंट ध्यान से देखिए कि जो ये वाला था ना जॉणसन वाला इसके लिए नोट लिखना है जॉणसन वाले चेक को एक पर देख लेते हैं आप नोट करते जाईए जॉणसन वाले में क्योंकि यहाँ पे क्लियर्टी नहीं है जॉणसन वाला जो चेक था यहाँ पे इसने बोला पेज इसने पेज किया है तो यहाँ पेज की जगे पे बुक में पेज लिखना चाहिए तो कोई मुझे लग रहा है कि इसमें कुछ में पोईट मिस्टिक हो सकता है तो मैं एक काम करता हूँ इसको मान लेता हूँ कि इसमें से इसकोंट मानम हो चुका है तो 37,500 इ Awas तुका है इस बात का ध्यान रखिएगा आप थोड़ा सा चेंज इस किया है तो घबराने की कोई ज़ुरत नहीं है मैं भी एक पर और एक्स्प्लेइन कर दूँगा पचास, सैंतिस, पान सो और पच्छिस सो और बारा हजार पान सो ये आ गया बाइ बैलेंस आप नोट करते रहिए सीडी चुरानवे नो सो पचास और एकतिस दस को ठीक है अब बैंक का बहुत पैसा है बैंक में ओ माइ खाट ठीक है बारा सक्तावन पान सो एक बारा लाग सक्तावन हजार पान सो कुछ पच्छ बोल रहे हैं सर इंग्लिश मैं बोलिए तो लो बोल देते हैं 12,57,500 पाथिश हजार यह आगिया हूँ एक वारसी का चेक जो था एक यहां भी कडबर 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 ठीक है तो देखा एक जगा थोड़ा मैंने ध्यान नहीं दिया कितने मिस्टेक्स होगे और एक ग्यारव को टू बैलेंस BD 94,950,103 यह एलो लाइन ठीक है मैं एक वार दुबार एक्स्प्रेंट करता हूँ हुआ क्या था कुश्चन आपने देख लिया असाइन्मेंट में भी है आप मैं हर किसी को बोलूँ आप प्रिंट आउट निकाल के फिर करा करें तो कुश्चन में क्या था कुश्चन में यह था कि मैंने जो चेक के सबसे पहले मैं बात करता हूँ स्टार्टिंग से 15 तारिक को एक चेक मिला था 45,000 का मिला था जमा नहीं हुआ था ठीक है न 15 तारिक को चेक मिला था 45,000 का जमा नहीं हुआ तो जब मुझे 15 तारिक को check मिला 45 का तो ये देखो 15 तारिक को मैंने check in hand के नाम से कर दिया इसकी general entry भी करेंगे ठीक है तो इसकी general entry कर देंगे भी उसके बाद 20 तारिक को फिर check मिला 10,000 का तो देखो 20 तारिक को check और 7 के साथ cash भी मिला तो देखो 20 तारिक कोई cash तो ये तीन entry देखिए इन दोनों entry के लिए मुझे check in hand के नाम से entry करना पड़ेगा तो check in hand के नाम से entry कब होगा एक 15 तारिक एक 20 तारिक तो 15 तारिक को same करेंगे check in hand मैं यहाँ पर कॉमा कर देता हूँ same check in hand amount rubbing और same 20 तारिक को भी ऐसे होगा check in hand और ये 15 तारिक के बाद 25 तारिक को हुआ क्या मैंने 1,00,000 रुपे जमा किये जिसमें 45,000 रुपे का ये check था इस date वाला और 10,000 का इस date वाला तो इस date पे हम 25 तारिक को entry करेंगे और दोनों मिला के कर देंगे amount यानि हमारा 55,000 रुपे इस date पे जमा हो गया question कहता है लेकिन इस 25 तारिक वाले दिन में मैंने 55,000 नहीं जमा किये हमने 1,00,000 किये हैं तो इसका मतलब मैंने निकाला कि 45,000 क्या हुआ हमारा cash और जब cash में हम bank में जमा करेंगे तो वो contra entry का part होगा तो cash घटेगा और bank बढ़ जाएगा तो देखो मैंने bank बढ़ा दिया और cash मैंने घटा दिया कहां घटा ये रहा ठीक है आगे जैसे जैसे गए तो पता चला कि वारसी का check dishonor हो गया तो वारसी से check कितना मिला था ये वारसी है मैं W लिख देता हूँ ये check dishonor हुआ तो ये लो मैंने वारसी का check dishonor कर गया ठीक है और कोई mistake नहीं था ये बस amount मैंने 47,500 लिया जिसकी वज़े से यहां पर ये भी गलत आ गया था और जिसकी वज़े से सारा थोड़ा mistake हो गया था टूटल में बागी question 900 question जो है 100% ठीक है जी sir बिल्कुल ठीक है अब note करिए फटाफट इस question को फिर हम अगले question की तरफ चलेंगे फटाफट से note करिए question 11 करा भी हमने 10, 11 क्या है 11 ये तो बहुत छोटा सा question है note करिए ऍटारत से अप्राफट 90 George से बंढने भी है 90 इस बंढने टाफ़ा बहुत आूच को झाल झाल डन कर लिया नोट चलिए इसे मिटा देते हैं अब कुछ questions है जो की इसके अंदर जो main-main question थे मैंने कर दिये है एक class और लूँआ मैं इसका जिसके अंदर मैं questions करके दिखाऊंगा आपको GST का और retain वाला जो था ना हमारा concept वो वो करके दिखाऊंगा चलिए कुछ एक question जो मेरे पास next assignment पर है देख लेते हैं कौन से point नहीं हो पाएंगे वो मैं यहाँ पर बता देता हूँ bank account saving से यह तो हमने कर लिया है questions और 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 एक है receive check from national insurance company against claim laws तो हमने national insurance company से check receive किया है against claim कोई claim होगा हमारा तो national insurance company से check मिला है तो वो bank में two side में आ जाएगा इसके बाद एक entry है इसमें जो कि मुझे थोड़ा सा सुमन का check return dishonored हो गया equal amount यह तो पता है आपको अगले assignment का जो questions है 11 उसमें कोई है नहीं ऐसा बारवे में देखते हैं 12 में देखते हैं question number 12 में sold goods this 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 and receive check from Amit check 20 goods 10,000 destroyed goods of rupees 10,000 destroyed during मैं 12 question की बात कर रहा हूँ assignment में जो है assignment है होना चाहिए आपके पास तो 10,000 were destroyed during the आपका transportation company claim admit in full company ने during transport company admitted the full claim अब यहाँ पे company ने full claim receive किया है और पैसा मिला नहीं है अभी सिर्फ claim करा है तो यह 20 तारिक की entry करेंगे नहीं और note देंगे 20 तारिक में की company ने अभी claim करा है पैसे की कोई बात नहीं है receive check from transport and company अब अगले बार जो check receive किया है इसकी entry करेंगे और आगे कुछ नहीं है चलिए 13 question में question 13 में last question तो ऐसा कुछ नहीं है तो पूरे के पूरे आपको 13 question तक करने है एक और class लोगा cash book का concept हो जाएगा खतम ठीक है इलिस्टेशन नमर 9 में कहता है prepare two column cash book तरुन and कपूर तरुन कपूर है कोई from the following transaction कानपूर है सरी तरुन कानपूर से है उसका following transaction है तो प्रिपेर करना हमें दो कॉलम का cash book और तरुन कानपूर से है उसका prepare सबसे पहले point number one में कहता है cash in hand एक अप्रिल का है 2019 का और balance overdraft तो एक चार को 2019 के detail है एक चार एक चार को जो cash का balance है उसके लिए मैं word use करूँगा to balance BD और जो bank का balance है overdraft बोल दिया तो मैं लिखूँगा buy balance BD cash के balance क्या amount है और bank का 15,000 first entry complete अच्छा हाँ bank में जाएगा चली है अब इसके बाद देखते है कहता है capital introduced to 20,000 rupees out of which 16,000 check deposit into the bank same कहता है के 20,000 रुपे अलग से मैंने introduce करा out of which 16,000 is buy check and deposit into bank और इस 20,000 को मैंने क्या करा देखो total 20,000 मिला जिसमें से मेरे पास 16,000 रुपे तो क्या हो? चेक का 16 है तो कैश का कितना होगा? चार, simple तो date क्या है? two capital कहता है के 16,000 तो check से लिए तो check से लिए तो बैंक में जाएगा तो बागी का पैसा 4,000 कैश में simple यहाँ पे question में थोड़ा सा मुझे confusion है buy check and deposit into bank बैंक में क्या? 4,000 भी जमा करवा दिये यहाँ पे clarity नहीं है तो exam में कई वार आपको हो सकता है कि bank के अंदर क्योंकि इसने बोला 20,000 लिए जिसमें से 16,000 चेक है and deposit into bank तो 16,000 का check जमा करवाया यह 4 भी जमा करवा दिया यहाँ पे question mark है तो यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है के 4 यहाँ पे है और 16 यहाँ पे है जिस बच्चे ने 20,000 करा उसका भी answer ठीक माना जागा note देना पड़ेगा हमें यहाँ पे इसके बाद कहता है पर्चेस गुड्स फ्रॉम श्याम ट्रेडर लखनो तीन हजार रुपे का और GST, CGST, SGST 6% और दे अलाव डिसकाउं टू हंडेड दा पेड बाई चेक ट्रेड डिसकाउं ट्रेड दिसकाउं टू हंडेड का और दा पेमेंट वाई चेक है तो पर्चेस किया है, डेट किया है हमारा चार-चार तो उसके लिए बाई पर्चेस और बाई साइड में क्या आएगा, इन्पुट CGST, कल्कुलेशन अभी देखेंगे और बाई साइड में इन्पुट SGST और डेटिड है हमारा, चार-चार और चार-चार, कहता है समान कितने का पर्चेस किया तीन हजार सबसे पहले माइनस ट्रेट डिसकाउंट कर दो बचा दो हजार आठ सो, इसके उपर GST लगाओ 16 अब लिख देते हैं, चेक से पेमेंट है विकॉस आफ तो 2800 168 168, कैसे आया 168, 2800 पे 6% यह आया है GST के पैसा, ठेक है GST के पैसा लगा दे, पहले ट्रेट डिसकाउंट माइनस होगा, उसके बाद GST लगेगा इसके बाद आगे कहता है, कुस्चन में चार तारीक के बाद फिर से पर्चेस किया है, गुर्स हमने कैस चार हजार रुपे का और उसपे GST है, सिंपल कैस में खरीदा है बाद पर्चेस चार हजार और बाद इन्पुट C GST और बाई इन्पुट S GST, 6% है तो 240 and 240, डेटेड चार चार कोई है इसके बाद कहता है, सोल्ड गुड्स तु मोहन on credit, मोहन को क्रेडिट पे बेचा है तो इसकी एंट्री नहीं करेंगे, क्रेडिट वाले को तो नहीं करते assumption लिखेंगे, last में मैं सबका assumption लिख दूँगा, ठेक है न, जितने भी एक तो मैंने वो वाला 20,000 वाला भी मान लिया assumption मेरे mind में है, और एक इसकी भी assumption लिख लेंगे इसके अच्छे तारिकों कहता है, receive check from rakesh, 2450, after allowing discount 50, तो rakesh से मैंने check receive कहा, लेकिन जमा करवाया क्या, इस दिन नहीं करवाया, अगले दिन करवाया 10 तारिक को, तो मैंने जब 10 तारिक को करवाया जमा, तो मैं entry कब करूँगा, 10 तारिक को तो 10 तारिक को मैं entry करूँगा टू चेक in hand चेक इन हैंड कितने रुपए का चेक था 2450 ये चेक रिसीव किया हमने इसके बाद अगली एंट्री को देखें तो आगे कहता है कोशन में 10 के बाद 11 सेटल दा अकाउंट आफ तेज प्रिंटर 750 बाइप पेइंग इन कैस 680 मैंने सेटल किया अकाउंट तेज प्रिंटर का बाइप पेइंग मैंने उसको दे दिये 680 रुपए किसको दिये मैंने तेज प्रिंटर को तो बाइप साइड में तेज प्रिंटर तेज प्रिंटर को मैंने पेमिंट जो किया है वो 680 रुपए अब कैस में किया है ये डेट है हमारा 12 11 11 के बाद 12 तारिक को कहता है कि cash receive from Mohan 4750 settlement of his account 5000 तो Mohan से पैसा receive किया 2 Mohan 12 तारिक को और 4750 अब एक बात याद रखना जिस जिस पर discount है उसकी general entry भी अभी देखेंगे उसकी हमें general entry करना पड़ता है जिसके उपर क्या हो discount उसका general entry अलग से शो करना पड़ता है तब जाके हमारा answer complete माना जाएगा 12 के बाद 16 तारिक को receive 1000 रुपे पवन स्वारी परम परम से मैंने 1000 रुपे रिसीव किया पहले 2000 रुपे से लेने थे जो मैं मान चुका है डूब गया लेकिन वह 2000 तो नहीं दिया उसने कितने दे दिये तो यहां पे हम परम नहीं लिखेंगे बैड डेट्स रिकावर लिखेंगे एंट्री में भी यही सिख है अपने और अगर चेक लिया है या बैंक जनरली बैड डेट्स रिकावर हम कैश में करते हैं क्योंकि चेक में तो फिर से दोका दे के चले जाएगा हो इसके बाद यह एंट्री है हमारा सोला सोला के बाद सत्रा थार एक रिसीव रॉम मुर्ली ऑन बिहाफ ऑफ मनोहर मुर्ली से पैसा रिसीव किया है लेकिन मुर्ली ने अपने पैसे नहीं दिये वो मनोहर के नाम के पैसे देखे गया है तो मेरे कैश बुक में तू मनोहर आएगा और dated क्या है और amount चेक receive क्या cash cash में receive किया 19 का receive अच्छेक 800 रुपए from case which was endorsed to nothing और इसको endorse कर दिया गया इसके लिए endorsement की entry करेंगे क्या नहीं हमने class में सीखा था कि endorsement की entry नहीं करते तो इसके लिए मैं क्या करूँगा नोट दूँगा ठीक है sold old furniture 700 plus GST 6% payment receive in cash ठीक है furniture बेचा है तो पैसा तो आएगा old furniture लिख दो या furniture लिख दो कितने का बेच है 700 cash में इसके उपर जो GST लगेगा output और two output 42 एंड 42 डेटेड है ये ठीक है इसके बाद 25 तारी को withdrawn from bank बताओ कुन सी एंट्री है contra entry withdrawn from bank सबसे पहले cash के बारे में सोचते हैं तो cash तो plus हो रहा होगा two bank और contra entry और cash में प्लस हो जाएगा कितने विड्रोन करें इसने 3000 रुपे निकाल लिये हैं और dated है हमारा 25 तारी और दूसरी entry by side में चला जाएगा by cash और bank से निकल गए 3000 और ये contra entry और ये date है 25 चलिए आगे देखते हैं आगे कहता है 25 के बाद again 25 due from bank household expense 1000 रुपे and income tax 500 तो मैंने क्लास में बताया था household और income tax दोनों क्या होता ड्रॉइंग और दोनों इसने कहां से निकाले बैंक से तो by मैं कर दूँँगा एक साथ ही by drawing 1500 रुपे किस से बैंक से और date 25 25 के अधर 28 तारीक और सुरंद्रा who owned 400 become bankrupt and 60 पैसा receive in रुपी एक परसं था जिसको 400 रुपे दिये थे मैंने वह bankrupt हो गया वह पैसे नहीं दे रहा लेकिन वह 60 परसंट दे गया कौन था वह सुरंद्रा तो मैं लिखूंगा टू सुरंद्रा और सिर्फ वह देखे जाएगा 240 क्योंकि bankrupt का मतलब वह सारे पैसे नहीं दे सकता बैंक करप्त का मतलब insolvent होता है दूसरे वर्ड में इसके बाद आगी question कहता है receive payment a loan advance from from Ram 3000 and deposit 2500 into bank तो मैंने receive करा है loan and advance किस से करा है मैंने receive repayment करा है जो Ram को पैसा दिया तो repayment receive किया है तो to repayment of loan किस से receive किया है मैंने Ram से करा है तो loan का पैसा है loan और bracket में Ram कर दो कितने receive किये तीन हजार cash में लिखो पहले date क्या है 28 28 है ना और सुरेंद्रा वाला date कौन सा है यह भी 28 अब तीन हजार receive कर लिए अब इसमें से पच्चिस सो bank में जमा करवाएंगे जब मैं इसमें से पच्चिस सो bank में जमा करवाँगा तो एक entry और generate हो गया deposit into bank जो की question में नहीं बोला लेकिन है यहां पर अब मैं इसमें से पच्चिस सो जमा करवाँगा तो मेरा cash क्या हो जाएगा कम किसके नाम से bank से और bank में आगए यह लो हमारा पच्चिस सो cash कम लेकिन पैसा bank में भी लिख दो और two cash के नाम से यह लो bank में आगए कितने तो यह वाली entry हो गया contra entry 28 चार का इसको देखो कि सबसे पहले पैसे receive किये और उस receive payment को मैंने क्या करा bank में जमा करवा दिया तो जो bank में जमा हुआ है वो तो अलग part हो गया और receive वाला अलग part हो गया तो इसको मैंने receive वाले को cash receive तो लिख लिया out of which 200 deposit तो वो जो deposit करवा है मैंने bank में उसकी contra entry करनी पड़ेगी आपको कि कहता है interest debited by bank तो जब हम bank reconciliation करेंगे तो उसमें अच्छे से सिखेंगे debited by bank a bank अ mag a a Luck कि अपने हिसाब से बता रहा यह हमें अपने साफ से न programs निए बता रहा रहा बैंक ने इंटरस को डैबिट कर दिया तो interest bank के लिए क्या है इंटरस अगर मुझे payment होगा अगर मुझे पैसा मिलेगा है ठीक है तो मुझे अगर पैसा मिलता है तो मिरे लिए income है अगर मैं पैसे देता हूं तो क्या खरचा है तो कहता है bank ने interest कितने का debit कर दिया हमारा 300 पचाता तो जब कभी भी हमारे पैसे होते हैं na bank से निकलने bank के लिए बताओ क्या है यह income है bank के लिए और हमारे लिए क्या है यह interest जो हमें मिलना था तो हमारे passbook के अंदर जब bank debit करेगा तो इसका मतलब पैसे निकाल रहा है और credit करेगा तो इसका मतलब पैसे जमा रहा है क्यों अगर मैं bank में पैसे जमा करवाता हूं तो bank बोलेगा करजा आ गया यार और करजा कहा जाता है liability, liability में, जाता है liability में, तो वो credit करता है हमारे account ले, छूँ because credit करता है, क्योंकि bank का liability बढ़ता जा रहा है, bank passbook हमारा नहीं है, क्या हम अपनी मर्जी से उस diplomate भर के, बोल सकते हैं भाई पैसा देतरो? pathbook होता क्या है, रहता हमारे पास से हैं, लेकिन होता किसका है? बैंक वालों का entry गोन करता है बैंक, तो बैंक क्रेडिट का मतलब क्या, बैंक बोल रहा है यार liability आ गया और पैसे जमा कर रहा है liability, लेकिन आप जैसे ही पैसे निकालोगे, तो बैंक का liability क्या हो रहा है, कम तो उसे क्या करेगा debit तो passbook घर पे जाके चेक करोगे न तो credit जहां लिखा होगा तो पैसे जमा हो रहे होंगे और debit जहां लिखा होगा वहाँ पैसे निकल रहा होगा तो वो bank के point of view से है सेम ऐसे interest debit bank वाले debit कर रहे हैं तो क्या आप सोच रहे हैं वो करजा मेरा क्या हो रहा है या फिर मेरा खतम हो रहा है यह point है उसका assets बन रहा है एक तरीके से दिखा जाए या फिर तो bank वालों के लिए benefit है debit और हमारे लिए debit क्या है नुकसान पैसे कम हो रहा है तो यहाँ पर interest debit by bank का मतलब मेरे bank का balance क्या हो रहा होगा कम हो रहा होगा अगर तो buy side में लिखेंगे तो किस नाम से buy और यही बोलता credit तो two side में लिखते हैं आप यह मत समझना debit बोला है तो credit में क्यों लिख रहा है सर इसको debit bank वालों के लिए हमारे लिए तो नुकसान ही है भई पैसा काट रहा है हमारा interest कितने रुपे का 200 375 अगले point पे चलते हैं जो last entry है कहता है deposit with the bank balance after retaining 2008 office हमने first class के अंदर काफी discuss किया था question number 5 में retaining in the bank अगर retain की मैं बात करता हूँ या फिर access over मैंने इस तरीके से बात किया था और retain का मतलब किया इतने पैसे बचा लो कहां बचा लो office में तो office में बचा लो तो यानि office का हमें बता है क्या balance जो पैसे बचाते हैं उसको क्या बोलते हैं balance cd मैंने बोला क्योंकि cd का मतलब भी बचाना हुआ मैंने बोला 2000 बचा लो तो इसका मतलब balance CD बता रहा हूँ मैं बोलू 6000 आप बचा लो, retain कर लो तो इसका मतलब balance CD है तो balance CD कितना है और बोलता बाकी bank में जमा कर दो तो बाकी कितना हमें calculate करना पड़ेगा यानि इधर की side जो भी balancing figure निकलेगा उसको bank के नाम से हम cash में से कम कर देंगा balancing figure ये निकलेगा इधर से तो last entry था हमारा ये हम क्या करेंगे simply total करेंगे सबसे पहले किसका cash का बताओ इस side का total क्या आएगा 18 और इधर का भी total 18000 अब हमें ये सब आप मुझे आप इसमें total में से आप मुझे total पता इनका बताओ पच्चिस सो प्लस 480 प्लस 680 और प्लस अगेन पच्चिस सो नहीं 4000 मैं और प्लस 2000 इन सब का total बता दो क्या आता है तो 6000 8500 और इसका बता दो 9,160 यहीं आ रहा है total देखो एक बार दस अजार चार और दो 6 दो 8 85 तो यहीं हो गया आपके और इनका total कितना हो गया ग्यारा सो बीज ग्यारा सो साट नहीं बारा सो साट हो गया हाँ 10,000 आएगा 10,100 ठीक है यानि इस साइड का total कितना था 18,174 18,174 में से सब माइनेस कर दो 10,160 तो क्या बचा 18,174 में से 10,160 माइनेस करो बताओ क्या आ रहा है तो यह 8,514 रुपे बैंक में जमा करो इसका मतलब जब हम कैश्बुक का बैलिंसिंग निकाल रहे होंगे तो हमारा 10,000 गलत तो बैलिंसिंग निकाला अपने सही है यानि जो बैलिंसिंग फिगर निकलना चाहिए था वो 10,000 हमारा 514 होना चाहिए सिर्फ 14 है यानि 10,000 14 हमारा कैस में पड़ा होगा लेकिन कॉश्चन बोलता है बुक में इसका देख लो एक बार टूटलिंग कर लो सही से किसकी ये क्या आएगा बताओ चे चाहर दस हाँ नहीं 660 आएगा सही से देखो मेरे साब साब इतना से टूटल कर लो ना फटाफट से 660 आएगा ये लो इसे जोड़ दो और काम असान कर दियो ने तो सिंपल है ना 8001,9165,660 9,000 फूर नीज,660 माइनस करो अब इसमें से माइनस कर दो माइनस करो अब सही से करना माइनस तो क्या आ रहा था हमारा Dank आथ हजार पानसो इसको एक्चुल क्लकुलेट करोते तो ये यह हैगा उपर वाला केलकुल में 500 घटक है ना वो 514 जो आ रहे थे तो यह वाला बैलेंस जो बैलेंस CD है ना यह एक्जामनर देगा और यही कोश्चन आपके एक्जाम में आएगा ध्यान रखना इसका तारीख होगा हमारा 34 और इसका डेट बताना तो याद रखना आपको अगर इसका मैं अगर टेस्ट में कोश्चन बनाता हूं मैं यह आपका टेस्ट रखता हूं तो मैं बोल सकता हूं कि 2000 रिटेन इंटू दा बैंक और बैलेंस विड्रॉन तो क्या करोगे मैंने बोला 2000 रुपीज लीव इन दा बैंक या 2000 रुपीज रिटेन इन दा बैंक और बैलेंस विड्रॉन तो क्या करोगे बताओ बैंक में पहले आप टोटल किसका करना है बैंक यहाँ पे 2000 रा जाएगा बाकी बैलेंस इंग फिगर किसने मैच कर देंगे कैस से और वो कैस में क्या होगा भाकी मैंने निकाल लिए और इसको कहां जम्हां कर दें बैंक में और किस नाम से two cash के नाम से Contra Entry और bank में जमा हो जाएगा हमारा और ये देखो Contra Entry हो गया ये आप इसका total करेंगे bank का और bank का क्या निकालेंगे balance CD clear हो गया तो इस question में हमने bankrupt भी देख लिया इस question में endorsement भी देख लिया note किसका देना है endorsement का देना है note किसका देना है आपको जो credit पर परचेज हुआ है उसका भी आपको note यहाँ पर देना पड़ेगा question clear है ये इसका total करके बस आपको निकालना है Good evening प्यारे student कैसे हैं आप सभी सब बढ़िया में तो आज एक छोटा सा concept cash book तो हमने खतम कर लिया था cash book को खतम करने के GST वाली भी entry हमने देखी थी उसको खतम करने के बाद एक छोटा सा concept बोला जाता है स्लेवर्स में से cut गया या नहीं cut आप उसको छोड़ते हैं एक petty cash book है आपके cash book का ही part है इसके बाद हम continue में करेंगे bank reconciliation statement ठीक है ना तो petty cash book की हम बात करते हैं तो सबसे पहले petty cash book होता क्या है किस तरीके से use होता है business में एक बार वो समझते हैं देखिए petty cash book के बारे में और इसको अच्छे से जानते हैं और इसको समझने के बाद हम इसके अंदर देखेंगे कि petty cash book में एक simple है एक analytical दोनों के एक question solve करेंगे और concept clear हो जाएगा जैसे suppose करो एक यह organization है है न यह एक organization है company है जिसको बोल लेता है यह organization यह company अब इस company को अगर आप ध्यान से देखो तो इस company का जो main चाफ सफाई और जो सबसे पहले company को खोलता होगा वो कोई न कोई तो person होगा ही न इस company को रख रखाओ करने के लिए maintain करने के लिए एक person होगा इसको cn बोलते है ठीक है color को बोलते है color तो उससे अपर होता पियून तो माल लेते हैं Mr.P है यह तो बड़ा simple सा है एक company है और company का color है company का पियून है चपडासी है Mr.P और इस company का honor की हम बात करें तो honor है और जरूरी नहीं honor हो manager भी हो सकता है जो इस पूरी company को देख रहा है support करो आपने कई बार observe किया होगा honor थोड़े नीचे बना लेते हैं यह हमारे पास table है यह table बना क्या बना ऐसे बनेगा है यह table है यह honor है यह honor लिख दे और यह table है मानलो इसके पास कोई client आता है suppose करो कोई customer आता है तो generally आपने देखा होगा कि जो customer आता है तो इसके पास एक bell type का होता है ring वो टिंग टिंग बजाता है यह दोड़ा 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 आया है और यह honor से पुछ रहा जी sir अपने मुझे बुलाया honor बोलता है एक काम करो सर आये हुए हमारे बहुत अच्छे customer है इनके लिए जाओ आप cold drink लेके आओ फिर यहां से यह गया और दुकान पे गया और दुकान पे जाने के बाद यह cold drink लेता है और फिर लाके देता है इसके आगे भी yellow देखो cold drink और इसके आगे भी cold drink can है ना बोतल वाली नहीं है ठीक है तो एक इसके आगे cold drink दोनों पी रहे हैं करते करते काफी time बीट गया बात किस करते करते time निकलता गया जो भी meeting में discussion हो रही थी फिर इसमें bell बजाया यह टिंग टिंग यह दुबारा आया बोला यार सर बैठे हुए हैं आज थोड़ा लेट हो गया आप lunch भी लगवाओ दोनों के लिए और बढ़िया lunch लेके आना तो भाई तो यह घर पर ही खर्च कर देता है इसके भी बच्चे हैं इसके भी tuition के फीज से 5 ज़र खत्म हो गए यह तो विचारा अपनी बीबी से 10 रुपे मांग करके आता है बस के किराये के लिए पैसे है कहां अब माली ने बूल दिया जाओ हल्दी राम से खाना लेके आओ बीका नेर से खाना लेके आओ अब भाई प्यून करे क्या पैसे तो है नहीं बीका नेर वाला उधार तो देगा नहीं प्यून ने खा कि सर वो पैसे तो नहीं है जब P.u. ने यह बात बोला, मालिक नेयो कोई बात नहीं, इसनों पर्स निकाला अपना, और एक 500 का नूट दिया, एक 500 का नोट देता है P.u. को, P.u. बोलता है सर 500 का आ जाएगा, बोला कोई बात नहीं हो तर 500 रुपे 123 करिवे दो, किस्टमर ने बोला सर रहने दो मत मंगवाओ छोड़ो जाई रहा हो बस यह क्योंकि जनरली अब्जर्वेशन देखो होता क्या है अगर हमारे सामने खाना आ जाए तो हम खा लेते हैं लेकिन अगर आपको बोला जाए जाएगा लेने पैसे खर्च होंगे तो आपका माइंड क कैसी कमपनी है यह कियों बात बात पर आता है मालिक बात बात पर अपने पैसे निकाल के देता है कोई मैंनेजमेंट का तरीका है या नहीं इस कमपनी का मैं इस कमपनी से सो करोड की डील करने जा रहा हूं कुछ तरीका वरीका है या नहीं है यह सोचने लग जाए अगले द तो बिसनस का नुक्सान हो या नहीं हो गया ना है नुक्सान का सो करोड का क्लाइंट गया थोड़े ते पैसे कि काणर डरे माल एक आईडीओं म 나가 यह जी सिक्स वाला एडिया ए एक आईडिया और बोला प्यों नहीं दरा तू तू तूने तेरी हिम्मत कैसे ही इस ते पैसे मांगा तेरे वेशे सो करोर का नुक्सान हो गया पता है तिरको अब भाई प्यों क्या बोले मिस्टर पी बोले सर हमारे पास पैसे ही नहीं हम क्या बताएं बाबुजी हमारे पास तो फांक जार दे और इस दो हजार को अपने पास रखना जब मैं घंटी बजाओ ना तिन तिन तो आना ओडर लेना और ले के आना पैसे मत मांग लेना जहां तुमने पैसे मांगे उसी टाइम ध्यान रखना मेरे कस्कुमर चला जाएगा अब ये ऐसे करने लग जिया दो हजार रुपए दिये और ये अपना एक छोटी सी रजिस्टर मिंटेन करने लग जिया दो हजार रुपए मालिक ने मंगाया चाय मंगाया चौमिन मंगाया बिस्कुट मंगाया कस्तमर के लिए ये वो फलना डिकना सब मंगा लिया उसके बाद इसने बोले ओनर को जाके सर खतम, पैसे दो हजार खतम, बोला रहे कहां खतम कर दिये तुमने, बोला सर मैं बुलाता हूँ ना एक तारिक को इससे खर्चा, दो तारिक को इससे खर्चा, तीन तारिक को इससे खर्चा, चार तारिक को इससे खर्चा, खर्च होगे तो ये आज मैं इसे 2000 रुपे दे रहा हूं और खर्चा कब कर दिया इसमें बाद में आज घी करतेंगा क्या 2000 आप सोचों बाद में धीरे धीरे करेगा तो ये 2000 पेटी केस है इस 2000 को पेटी केस बोलते हैं अकांटिंग पैटिकेश का मतलब है कि खर्चा पेमिंट होने से पहले हम अपने ओफिस में एडवांस में देते हैं छोटे मोटे खर्चे के लिए उसको पैटिकेश बोलते हैं लेकिन इसमें भी न दिक्कत है इस चेन में भी फिर दोहजार खतम आएंगे कोई क्लाइंट अब कहां से लाओं पैसे तो ऐसे सिचुएशन में यह लूफोल्स है तो यह इसको समझाता है देख दिमाग से काम ले जब तेरे पास 500 रुपे बचे मेरे पास दुबारा आजा मैं दुबारा पैसे दे दूँगा अपने पास कुछ पैसे रिजर्व तो रख तो यानि हमने का के सिर्व जोड लेगा फिर से 500 पिर जोड लिगा तो इस 500 रुपका जो मिनीमाम बैलेंस बोलाना अपने पास रखियो रि Corps में इसे बोलता है in fresh effect is impressed इंप्रेस का मतलब इतना बैलेंस बचाना है फीक है impressed to प्रेकरा ग है अभी हमने देखा प्रेंげ किया हुटा है इसनल में थोड़ा सा आपको चुwhat केंगारनेक पर ससम्झाने पर एक इसको मुंट करना है आप नोट करिए फटा फट से फिर सिंपल पर चलेंगे जी कर लिया शॉ तो प्रिकर स्टे किया होता है मेरे सामने अधूरा पीचर के प्रिक देऊ होटा है तो अब। मैं एक काम करता हूँ आपके लिए पहले में format simple और analytical में क्या फ़रक है ये बताते है simple में हम normally इतना पैसा आया और इतना समान पे खर्च हुआ that's it यहाँ analytical में क्या होगा कि किस दिन किस समान पे कितना खर्चा हुआ जा कब खर्चा हुआ उस समान पे कितना खर्चा हुआ डिटेल में तो उसे analytical बोलते हैं और simple वाले में कितना खर्चा पूरे महिने में हुआ कि समान पे ये थोड़ ढूंड़ना मुस्किल है ढूंड़ा तो यहाँ भी जा सकते हैं इसका simple सा एक format है cash book से बिलकुल अलग लेकिन team वही रहेगा सबसे पहले amount receive जो पैसे मिला है में इसके बाद अलफ सर इसमें date पहले नहीं आएगा नहीं नहीं यह थोड़ा सा अलग format है concept वही रहेगा payment receive और paid का cash book folio cash book folio आएगा कुछ नहीं basically बनाना है बस जैसे LF बनाते हैं laser folio जेएफ भी बोल देते हैं अब इसके बाद date date के बाद तो पता ही है particular particular के बाद LF फिर से इस साइड का laser folio फिर voucher number और amount paid फिर अमांट paid फिर अमांट paid फिर अमांट paid समझते हैं पहले इक पर इसको तो देखिए amount receive में जैसे की आपको याद होगा फियोन मालिक उसको पैसे दे रहा था फियोन तो receive कर रहा था जैसे दो हजार दिये थे तो यहां पर two लिखेंगे अगर पुराना balance है तो balance word का इस्तमाल करेंगे अगर नया मिला है cash में दिया है तो cash और bank में मिला है तो bank और पुराना balance opening है तो balance bd ठीक है तो यहां पर bank में cash में जो भी मिला हो balance bd रहेगा clear अब आगे देखा जाए 2000 के बाद date किस date पर मिला मान लेते हैं 20 20 LF में कुछ नहीं आएगा voucher number जो voucher में करा था ना आपने voucher number उपर लिखा होता है अब वो लिखना होगा वैसे question में given है तो लिखेंगे नहीं तो कोई लिखत में amount paid मान लेते हैं 50 रुपर paid हुआ अब खर्चा जब होगा तो खर्चा किदर दिखाते हैं cash look में सबस्किया ठीक है ना एक practical question करते हैं ज्यादा मजाएगा हमें आपके सामने screen page तो होगा practical problem question में कहता है from the following particular prepare the petty cash book for the month April 2020 dated given है एक April को draw for petty cash draw for petty cash का मतलब petty cash के लिए पैसा मिला है 5000 रुपर तो इसने 5000 से start किया तो 5000 इतर लिखते हैं और एक April है तो एक चार लिखते हैं यह लोगी चार बनेगे ठीक है इसके बाद आगे कहता है paid for postage postage के लिए तीन अपरेल को paid किया तो तीन तारिक को तीन चार को और पेड कितना किया amount amount paid किया इसने 300 रुपे सोटे मोटे खर्चे होंगे तेलीफोन का bill paid किया है कब पेड किया इसने 5000 तारिक को पांच चार बाइ टेलीफोन एसेट्स लेसेट्स नहीं खरी देगा खर्चे होंगे यहाँ टेलीफोन बिल इसके बाद paid for cottage अब काटेज के लिए आठ सारिक को पेमिंट किया है किराया काटेज क्या होता है हमारा किराया और काटेज के लिए क्या पेड किया है भाई 140 पोस्टेज के लिए नौ तारिक को फिर पेड कर दिया, बाय पोस्टेज, और कितने रुपए, 200 रुपए, तो बस सिंपल है न, बड़ा देखो, एक बार पैसे ले लिया, खर्चा, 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 किसी से रिसीव नहीं होगा, बीच माली को और देजे तो इज़र लिख खर्चे है, तंडरीज, और तारिक है, 12 तारिक है, और अमांट है 100 रुप, है न, इसके बाद 27 को पेड फोर स्टेशनरी, कितनी स्टेशनरी खरी देगा ये, और ये वो खर्चे होता है, जिससे के पियोन का हमें से याद एकना, पॉकिट खर्चा भी चलता है, जहां बड़ा घबला करते हैं, पता होता है हमें, लेकिन, फोड़ो, अब है, 12-20 रुपए तो करेगा ही, फोरी ये है, लास्ट में कुशन है, बोकता है, if the impressed amount 5000, so the amount petty cashier would be estimated to draw beginning of the next month, कहता है, अगर हमें 5000 impressed रखना हो, तो beginning में कितना हमें रखना पड़ेगा, तो very simple, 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 अब total कर लिए यहां का, इसको column बन कर लेता है, पहले हम इसका total कर लेता है, पेले हम इसका total कर लेता है, पेले हमें, आप यहां पर amount receive या simple amount लिख दोगे तो इसका लेगा 5 ही जाए, और यही total यहां आ जाएगा, cash book ही है, अब यहां बैलेंस निकल जाएगा कब, मन्त के end में, 34 को, buy balance, CD, अब माइनस करके हैं, फठा, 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 300, 400, 140, 200, माइनस पात दिया, 35 तो साथ, त्रीक है, 35 साथ, कि अब यह बैलेंस बीडी बन जाएगा ठीक है कब बनेगा बैलेंस बीडी इसके नीचे लिख देते हैं देख सब्सक्र M sport और भी दी अब कहता है इंप्रेस्ग सिस्टम अधाल किरेंगा के दिख सबसें बया बनाना है इंप्रेस्ग स्थम ने बीडी है और कितने पैसे इसमें जोड दिया जाए कि पांच HASार हो गाए तो एक तारिक को ही मैं एक पांच को बाई कैश में यह बैंक में मैं कितना और दे दू यहां पर बाई ने टू सुरी तू में आएगा ना और बैलेंसी दी तो बाई नहीं आएगा थूमें कितना 1440 रुप है डिफ्रेंच 1440 तो अब total आप करोगे तो देखोगे मेरे पास कितने पैसे पड़े हुए है 5000 ठीक है clear बस यहीं पे छोड़ दो यानि very very simple कहने का मतलब यह है कि आपके पास जैसे ही 5000 से कम बैलेंस होगे मालिक के पास जाओगे और 5000 से कम बैलेंस होगे और मुझे दो तो इसको impress बोलता है अगर impress नहीं बोलता ना question में तो हमारा answer यहीं खतम हो जाता 35-6 तर देखिए यहीं खतम हो जाता ठीक है तो हमारा क्या है normally देखा जाए तो हमारे question के अंदर सबसे पहले दिक्कत की हम बात बताए तो दिक्कत कुछ भी नहीं है दिक्कत यह है कि बच्चे इसको practice नहीं करते और इसलिए समझ मनी आता नहीं तो very simple है amount हो गया, lf हो गया cash book और date column particular यह सब लिखा और इसके बाद सरिफ यहाँ पैसा receive करेंगे और two लिखेंगे और by payment, payment, payment और फिर balancing तो लो जी यह था petty cash book कौन सा यह live class है आपकी तो आप लापरवाई ना करें और मैं query के जवाब नहीं देता बिल्कुल भी petty cash book simple अरे आप तो गुस्ता होगे query के जवाब बिल्कुल भी मतलब मैं comment वगरा नहीं देखता जल्दी से पढ़ाते टाएं पर पढ़ाने के बाद एक एक comment पढ़ूँगा और आपको अच्छे से reply करूँगा ठीक है चलिए आप इसको फटा फट से फूर्ती के साथ नोट करें फिर हम चलेंगे अगले concept पे जल्दी जल्दी नोट करें जल्दी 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 नोट प्रवादाब। कर लिया नोट जी सर नोट कर लिया एनिलेटिकल में क्या होगा तो देखो यहां पे हर किसी का कॉलम नहीं मना अन्रकोय IP करिशा नहीं अन्रकाल के П crown वी असे है और बियोग안 जिए न फि़ासे है की प्थोड़िए गा कर आपिए एनलिटिकल में ऐसा नहीं है, एक पोस्टिज का अलग कॉलम ही बना देंगे, टेलीफोन बिल का अलग ही कॉलम बना देंगे, ताके हमें फटा फट फट जवाब देदें, ठीक है न, इसको मिटा दिया नहीं, अब फॉर्मेट देखी है, थोड़ा इस पेज ज्यादा है, इस पहले क्या लिखा था बता, अमांट रिशी, अमांट रिशी आपने पूरा लिखना है, आप नहीं करोगे, और उसके बाद, अब यहाँ पर ने डेट यहाँ आजाएगा, डेट के बाद आ जाएगा आपका वाउस्टर नंबर जिसको मैं बी नंबर बोल दें तो अगर दे रखाएगो पिछले कुर्शन में भी नहीं है और एक्जाम में भी कुर्शन बहुत रियर है लेकिन आपको आना चाहिए ना कि फुटर में तो पड़ेगा जोड़त आपको एक और कॉलम सीख लो टोटल पेमिंट देख रहां यानि अमाउंट रिसीव डेट वाउचर नंबर पर्टिकुलर टोटल पेमिंट ये कॉलम कैसे कैसे होगा एक एक्जामपल फिर मैं एक बुक का एक्जामपल देखेंगे नोट का अमाउंट रिसीव हुआ तो हम क्या लि कैश में होगा या बैंक से होगा जो भी देखेंगे यहां लिख देगा उसके अब किस डेट पे डेट यहां जाएगा वाउचर नंबर का कॉलम तो वैसे भी यूज नहीं होता जजनली अगर ते रखा हो तो लिख देना नहीं तो छोड़ देना इसके बाद खर्चा फिर आया हमारा स्टी इसनरी का कॉलम करण स्बका एक एक कॉलम पूरा पूरा बनता जाए गा इससे क्या फाइदा है सर बनाने से इससे अनिलेंटिकल में वेफादा dulu ही है के आपके जेतने एक्सपंसे से उसके डीटेल जादा अच्छे से मिलेगा हमें हमने और को कि कुछ पर देखें और को बड़े शिक्षिक करते हैं जब मैं अपने टाइम पर आर्टिकल करता था तो वो बोलता था अरे कहां खर्च करते दस्रूप है अभी तो लिए थे आकल तुने दस्रूप है तो ऐसे कुछ और होते हैं तो उसके लिए यह बना के देते हैं वह दो देख ले सब्सक्राइब करते हैं जैसे मैंने बोला कंवें यह क्राटेज केरेज भोल रहा हूं मैं इसका एक ही कॉलम बना लो अगर उसी से मिलता जूलता है तो कोई दिख्कत नहीं है कोशन में एक जनवरी को रिफीट पैटी कैस्ट किया है और टू कैस्ट एक जनवरी एक तारिक से एक एक दोजार बीच एक केस जैसे भी माल लो तो गलत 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 और टोटल पेमेंट रिसी क्या है दस हजार कोश्चन कोश्चन तो डिस्पले मैं कट रहा हूं और यह थोड़ा हटा दूआ कि मुझे सब्सक्राइब होगा बस कोश्चन देखिए बाकि मैं आसाइं आट शॉड़ा सौट लिखनेगा कि चलेगा तो मेट्रो का किराया दिया है तो बाय साइट से पेमेंट हुआए जी किस तारिक को दो तारिक को है ना बाय मेट्रो मेट्रो अब से चलने लगी मेट्रो पचास रुपए बिल्कुल शीच अभी टोटल नहीं टोटल सबसे लास्क नहीं जब देख लेगे भाई यह टोटल आएगा फूरे खर्ची का टोटल ऐसे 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 कि इस तारिक पे इतना खर्च है अभी देखते जो कितना मजा आने वा कि दो को तो करें लिया फिर से दो तारिक हो और हो आर्गा दो तारिक कrial चाहिए दो तारिक को इसने खर्च किया ह err काटेज क गावाज क कि शुक्तने रुपेश कहःए शोरोंग अलशे काट इसमें थोड़ी है 20 मालों तीन तारिख को बोलता है फिर कंवेस्सिक ना जाएगा चार तारिख को काटेज इसी कॉलम में आ जाएगा नया कॉलम नहीं बनाना होगा नहीं ठीक है कि इन जनवरी को पोटेज़ पेमिंट किया है 500 का एक और कॉलम, पोस्टेज, साइद आपको थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाए, that's why I am for simplicity, आपके लिए मैं यहां पर लाइन कीच देता हूं, ठीक है, ताकि आपको देखने में परिशानी ना हो, सामने पता चलेगा, तीन तारिक को पोस्टेज, तो बाए प पोस्टेज, बताए किस कॉलम में आएगा, जल्दी जल्दी जवाब दीजिए आप, जल्दी जल्दी जवाब दीजिए किस कॉलम में आएगा, सार एक पोस्टेज का कॉलम, बाप रे बाप, कितने कॉलम, बस, उतने ही कॉलम बनेंगे, कितने खर्चे हैंगे कितने खर्च कर दिये बाबु जी पांग सुर्पें तो फोस्टेज में पांग सुर्पें तीन के बाद फिर से तीन तारिक को क्या पेमेंट किया वेजिस कैजुवल लेवर को वेजिस कितने रुपे का खर्चा था जी खर्चा था वेजिस हम तो बना लेता है कि और टोटल में बाद में जाएंगे शर्चा था भी जिसका थे तो उसके बाद फिर बोलता यह था जाइं चाहरत को बंड़ कर देखा से चाहरतार लाइस हार कर देख्या के लिए कि पेमिंट किया गया तो जब हैं आपने स्टेच्जादी के लिए पेमिंट चाहर रुपए क्या है क्या सहले से लिए का कॉलम नहीं बाई स्टेश्मरी तो जितने खर्चे उतने कॉलम बताएं अभी मैंने यह लाइन बड़ा टेड़ा मेड़ा हो रहा है यह चाहँ पेड ऑटो चार्ज ऑटो चार्ज कब है फिर चार्ज बड़े खर्चे कर रहा है भाई यह को ओटो से जा रहे देख रहे हैं तो ओटो चार्ज तो भाई कन्वेंस में ही आएगा किराया ही तो है दोस्तो न्यू कॉलम नहीं बनाना तेड रिपेर ऑफ चेयर इसके लिए रिपेर का एक कॉलम बना लेता है रिपेर ऑफ चेयर बाई बाई रिपेर एक कॉलम रिपेर का एक कॉलम रिपेर का एक कितने रुपे पेड के ओहो लुटवा दिया इसने 15 रुपे खरश्च कर दिया इसने दस अगार बराबर करके यह मालने अलगता है पेड बस फेयर कब पांस तारिक को यह पांस तारिक को पिर से एक पांस तारिक के एंक्री आई है हमारे पांस और जो पांस तारीक की एंट्री आई वो किस लिए आई बस का फेर पेड़ी के है पांस इसको पांस पेड़ी बस बस बाइब बस और बस का सौर हो जाए तो मैं इसमें टोटल नडाल जाए तो कंवेंस वाला ही चलता रहेगा बस फियर रिक्षा फियर ओटो फियर मेट्रो फियर कंवेंसमें सब आ जाएगा बचे पेड काटेज पांस तारीक को पांस पेड़ को पेड़ काटेज तो बाई काटेज है ना और कितना पेमेंट है चार को रुपए तो काटेज का कॉलम बनाया है चार को रुपए खे तारीक को फिर पोस्टेज क्या आप सभी को वीज्वल है जी सर यहां तक तो लास्ट वीज्वल है मैनेज करने लाइख है पेड़ पोस्टेज तो बाई पोस्टेज का कॉलम पोस्टेज का कॉलम पोस्टेज यह रहा है कितना रुपए पेड़ गे भाई पैवन हंट तो अब आपको दिखना पंद हो जाएगा थोड़ा मैं थोड़ा और जूम इन कर लेता है करते हैं जहां तक मैनेज होता है वस्तीन एंट्री और बचे हैं कन्वेंस चार्ज शेता रिखों से कंव जार। स्थेजर्ज छोटे चोटे लिसमें कन्वेंस चार्ज by convention सब्सक्राइब तो इसलिए में आ जाएगा सब्सक्राइब फिर कार्टेज और टेलीफॉन बिल शे शे तारिक के पिर इसको तो बंद करें यह खतम अब फिर से एक शे तारिक की एंट्री आई और फिर से हमने पेड किया कार्टेज और कार्टेज का जो अमाउंट है वो तीन चो रुपए है तो कार्टेज का कॉलम बना रखता है वो तीन चो रुपए हो जया है अब कार्टेज के बाद देखा जाए टेलीफॉन बिल शे तारिक को ही दो सो का तो शे तारिक को ही इसको बंद कर दें शे को ही टेलीफॉन बिल और टेलीफोन बिल का एक कॉलम बना देते हैं, ठीक है, यह लोगी है, लास्ट एंट्री था, और लास्ट पॉइंट था, कितने रुपे थे, 200 रुपे, ठीक है, यहां तक कर लिया, यह है हमारा अनलेटिकल स्कैच मुट, आपको पूरा वीज्वल है न, लास्ट तक और थोड़ा इस पेस्ट नहीं होगा मुझे निशे, तो डोंट वरी, ठीक है, अब दिख जाएगा शायद आपको जितना एक से चाहिए, तो कैमरा मैंने ठीक कर दिया, कैमरा, चलिए, अब हमें क्या करना है, इस टोटल में, इसका टोटल क्या है, इसका 250, इस डेट पे दो खर्चे अगर होते न, तो होता हमारा टोटल जाएगा, यानि एक तारिकों पचास सर्चा इस डेट पे 500, इस डेट पे 600, अब ऐसा भी दो सकता था, उसी दिन पोस्टेज हो, उसी दिन वेजिस हो, तो जुड जाता यह, चार सो, जो सिंपल है चार सो, साथ सो, तीन सो, तीन सो, ठीक है, यह टोटल, टोटल खर्चा करते हैं, कितना है हमारा, प्रिपन सो रुट है, यहां तक लेके टोटल, अब पहले इधर का टोटल दिखने, यह भी हमारा, यह मर्भूद है, यह भी है, हम क्या करेंगे, अब एक बार इसका टोटल दिखेंगे, जो क्या आएगा, 10,000, सेम टोटल यहां आजएगा, 10,000, और यहां पर निकल जाएगा, बैलेंस, यह टोटल है, यहां निकल जाएगा, बैलेंस, यह निकल गया हमारा बैलेंस 4700 दोपी इसका टोटल गलत कर दिया मैंने आप बोल रहे हैं आप कह रहे हैं और गलत कर दिया क्या गलत कर दिया है पचास दाइसो पांचो फिर्षेसो चारसो दोसो कन्वेंज एक एंट्री फूट गई तो है ने बताया नहीं यार आपने पांच तारिक की हैं कन्वेंज दोसो रुब है लिखतो दिया दोसो कन्वेंज एक बंट रुकते हैं 12 इंटे एक रहा एक है तरह सी जो पांच है सबसे लास्ट वाल जो है नहीं है तरह से लास्ट में जो टेलीफोन का कर्चा है वह दोस्तोर रुपें हम नहीं लिया यह टोटली लेना रह जा आ है यह बोल रहे था आप चाहें था नग्या है ओके प्रस दो सो तो पैंट तालिक दो गए खतम जी अब मेरे से पहले दुबारा देखें अच्छे से समझते हैं इसको फिर से हम तो था क्या जनली कुर्शन में कि अनलेटिकल में क्या था सबसे पहले यहां तक के कॉलम तो फिक्स रहेंगे यह वाले यहां से यहां तक के दूड़ते जाएंगे सपोस करो सेम डेट पे दो खर्शे हो गए तो हम अलग डेट नहीं लिखेंगे सेम डेट के लिए हम कॉलम बना देगे अलग मैंने अलग लिख दिया जबकि यहां पर देखो तीन तारिक को ही अगर मैं दो खर्शे कर रहा हूं तो नो नीट तू कॉलम फिक्स रहेंगे आपके नीचे तर्ट इसके बाद हर एक खर्शे का अपना अलग कॉलम बनाना है अगर आपकी इच्छा करता है कि चोटे से छोटे खर्शे के लिए अलग कॉलम बनाना है तो बनाईए नहीं तो उतको संट्री एक्सिंस में भी डाल सकते हैं जो लग फाइदा हुआ अलग कोलम बनाने का फाइदा यह हुआ मालिक फूछेगा भई पूरे साल में आपने खिराये पर कितना है गप कितना खर्च करा मैं बता दूआ धाइस सो साड़े रिपेए जी 15100 है टेलिफोन का बिल भर दिया जी 200 भर दिया तो यह डि टेल भी आ गई हमारे पास है ना यह सारी की आ गई हमारे पास डीटेल भी आ गई आपको नीचे का विज्वर शायद नहीं हो रहा है बच्चों का कमेंट आ रहे हैं तो केमरामेन थोड़ा नीचे दिखाईए नीचे दिखाईए ऊपर नहीं ऊपर नहीं जी सर दन देख रहा है अब आपको मैं आपको दिखानी शायद मैंने क्या करा इसको सबसे पहले तो इसका टोटल किया 10,000 और इस टोटल को मैंने इधर लिखा 10,000 उसम करने से मैंने सबको माइनस कर लिया एक एक करके क्या क्या माइनस किया यह माइनस किया यह यह माइनस करने के बाद जो डिफरेंस आए वो 55 रुपे पैटी कैस बचिया बैलेंस अगर इंप्रेस्ट होता तो इंप्रेस्ट में क्या करते बताओ इंप्रेस्ट होता तो simply हम पत तो आज तक मैंने देखा नहीं के question paper में आया है लेकिन हाँ theory जरूर पूछा गया है कि what do you mean by the impressed petty cashbook और difference आ सकता है simple cashbook और analytical cashbook जो हमने देखा है हर column के इसाथ तो यह बड़ा simple topic था difference देख लेता हूँ मैंने assignment में डाला है हाला कि difference एक पर पढ़ भी देता हूँ मैं आपको समझ आ जाए देख लीजिए आप आपको visualize कराए जाता है difference देखिए simple petty cashbook analytical petty cashbook separate record of each kind of petty expense is not maintained तो अलग-अलग column नहीं बनाए न अब आप ध्यान दीजिए वहाँ पे अलग-अलग column बनाए थे सारे मैंने the analytical column use the each column according to expense सारे column के अकोडिए एक it's written in the same manner of cashbook written उसी तरीके से बाई में तू में the pages are not divided down center major space provide expense side have separate column of expense वही बता दिया at the end of period total expense under different head cannot be determined लेकिन यहाँ पर determine किया जा सकता very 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 simple तो यह भी आपको याद करना है हुआ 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 है हुआ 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 ह